ए, वहाँ हैंकी होगी जरा दे दो मेरे पैंट में, जरा जल्दी हैंकी निकाल दो, पैंट में होगा। साथियों नमस्कार, मैं VINAY MISHRA आप सब लोगों का अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत और वेलकम करता हूं। और आज बड़ा ही इंपॉर्टेंट सेशन है और आज का जो सेशन है वो ये है कि आज हम सब लोग अपनी ज़िंदगी में डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को लेकर बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सामने आते हैं और उसको हमें फेस करना पड़ता है और उस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट नहीं कर पाते हैं। तो आज आपके दिमाग में जो सवाल और क्वेश्चंस हैं आप सब लोग टाइप करिए और उस जो भी टाइप करेंगे आपके सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स के आज सारे प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट किया जाएगा। तो मेरा आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि आप लोग चैट करें और चैट पर आप लिखें कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, आपको डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में क्या सबसे बड़ी समस्याएं आ रही हैं, आप किन चीज़ों को फेस कर रहे हैं, क्या-क्या दिक्कतें आपको आ रही हैं, और हम आपके सारी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करेंगे। और आप लोगों से बस एक बात कहना चाहता हूं कि आप सभी लोगों को, जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर आपके इस बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, उन सबको आप लिंक भेजिए और आप उनसे बोलिए कि उनको जो भी प्रॉब्लम है आज वो आके इस लाइव चैट पर अपना प्रॉब्लम लिखें और 100% आज आप सबके प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहाँ पर मिलेगा। ये प्रॉब्लम चाहे आपके व्यापार से हो, चाहे आपकी व्यक्तिगत जिंदगी से हो, चाहे आपकी फैमिली प्रॉब्लम की हो, आज चाहे आपकी पर्सनल लाइफ की हो, चाहे आपकी पर्सनालिटी की हो, जो भी प्रॉब्लम आज आप टाइप करेंगे आज सवाल और जवाब ही होगा। आज इसका कोई एजुकेशन नहीं है, आज इसका कोई ट्रेनिंग नहीं है, आज इसका ऐसा कोई डिसीजन नहीं है। आज जो होगा हमारे आपके जीवन की जो समस्याएं हैं, हम सबको जो फेस करना पड़ रहा है, हमारे आपकी जिंदगी में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जिसके वजह से हम टूट जाते हैं, हम हताश हो जाते हैं, हम निराश हो जाते हैं, कहीं ना कहीं पे हम अपनी जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं बट हम कर नहीं पाते हैं। तो आज जो मैं आपके सामने प्रेजेंटेशन देने वाला हूं, ओनली एक ही प्रॉब्लम है, एक ही प्रेजेंटेशन है, वो है समस्या का समाधान। क्योंकि आप अक्सर जानते हैं कि आज इस दुनिया में बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी में दुविधाग्रस्त हैं और दुविधाग्रस्त होकर अपनी लाइफ जी रहे हैं, लेकिन उनकी लाइफ का सोल्यूशन तभी मिलता है जब उनके पास उनको सही नॉलेज, सही आंसर, सही टाइम पे दिया जाता है। तो मैं आज आपके सामने लाइव आया हूं और आज आप सबके लोगों की जिंदगी की जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम पे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप इस बिजनेस में आकर कैसे मुकाम कैसे आप समृद्धि हासिल कर सकते हैं, कैसे आप अपने को सफल कर सकते हैं, कैसे आप लोगों को सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो जित, जितने भी लोग हैं, और नहीं संकोच आज आपको टाइप करना है, जरूरी नहीं कि आप अपना नाम लिखें, आपको सिर्फ अपने क्वेश्चंस लिखने की जरूरत है कि आपकी जिंदगी की प्रॉब्लम क्या है, आपको इस बिजनेस को करने में क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं, और आप एकदम ओपन माइंड से बात करिए। क्योंकि देखिए जिंदगी में अगर आप अपने ब्रेन को बंद करके कुछ भी बात करेंगे तो लाइफ में आपकी प्रॉब्लम जीवन भर आपका पीछा नहीं छोड़ने वाली है। अगर आप अपने दिमाग को ओपन माइंड रखेंगे, खुला दिमाग रखेंगे, और आप मतलब इसे बोलते हैं फ्रैंक बनना, आप अपनी जिंदगी में बिल्कुल आप हेजिटेशन मत रखें, आप बिल्कुल हिचकिचाहट ना रखें, आप बिल्कुल फ्रैंकली आप अपनी बातें रखें, अपनी पूरी ओपिनियन रखें। आपकी जिंदगी में जो भी समस्याएं हैं, आपकी टीम में जो भी प्रॉब्लम है, आपके आपको टीम टेकल करने में जो भी प्रॉब्लम है, आप लोग टाइप करिए। आपके हर प्रॉब्लम का, हर समस्या का आज हम सोल्यूशन देने के लिए आए हैं, और आज के जो डिस्कशन होगा ओनली सवाल और जवाब पर होगा। तो इसीलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, मैंने टाइप करके भी भेजा है कि आप सब लोग इस पर डायरेक्ट चैट करें, आप अपनी प्रॉब्लम को टाइप करें। और आज का जो सवाल जवाब भी होगा वो टोटल हम आपके सामने जो बात करने वाले हैं दो घंटे करेंगे। दो घंटे के अंदर इसमें कितने क्वेश्चन आते हैं, हो सकता है कि क्वेश्चन हम पे हम डिस्कशन कर पाए, हो सकता है दो क्वेश्चन पे कर पाए, हो सकता है सारे क्वेश्चन के सॉल्व आपका जो प्रॉब्लम है उसको हम दे पाए। तो मैं आप सब लोगों से कहूंगा कि आप सब लोग बारी बारी से अपने अपने प्रॉब्लम्स, अपने अपने क्वेश्चंस को यहाँ नोट करिए, टाइप करिए, और मैं आपके हर सवाल का जवाब जरूर दूंगा। ये मेरा आपसे कमिटमेंट है, क्योंकि my dear friends आज मैं जानता हूँ कि नेटवर्क इंडस्ट्री में बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी में एक बड़ा मुकाम हासिल करना चाहते हैं, एक बड़ा अचीवमेंट लेना चाहते हैं, लेकिन वो स्ट्रगल करते हैं लाइफ में, वो चीज़ें नहीं पाते जो वो पाना चाहते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आखिर लाइफ को हम कैसे इस इंडस्ट्री में अपने आप को सर्वाइव करें, कैसे हम अपने आप को ग्रोथ करें, कैसे हम आपके साथ एक बड़ा बिजनेस खड़ा करें। तो अभी एक क्वेश्चन आया है कि बिजनेस बताने से पहले लोगों से क्या बात करें कि उनसे आपसी मेल जोल बन जाए। बड़ा अच्छा अहम क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर एक साहब ने लिखा है कि बिजनेस बताने से पहले लोगों से क्या बात करें कि उनसे आपसी मेल जोल बन जाए। आपसी मेल जोल का मतलब है हमारे उनके बीच में तालमेल बन जाए। ऐसे हमें क्या बात करनी चाहिए। देखिए जहां पर आ, मेरा ख्याल है कि यहाँ पर मिस्टर विकास जौहरी जी ने ये टाइप किया है, तो मैं आज आपको एक बात कहना चाहूंगा कि mister Vikas ji and all team, जितने भी लोगों के दिमाग में सवाल होगा कि आखिर हम लोगों से कैसे बात करें, तो सबसे बेहतर तरीका होता है वो होता है प्रशंसा, तारीफ करना। और तारीफ कैसी करना, सच्ची तारीफ करना। कुछ लोग होते हैं झूठी तारीफ करते हैं, चापलूसियां करते हैं। तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप जब भी किसी से कुछ भी बात करें, सबसे पहला काम है आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैं उनसे वाकई ही बात करना चाहता हूं। दूसरी चीज ये है कि आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ उनकी पूरी पर्सनालिटी के अंदर आप देखिए कि उनके अंदर सबसे खूबसूरत चीज क्या है। और तीसरा अहम बात है कि बात करने से पहले, आंखों में आंखें डालने के पहले आपके होंठों पर स्माइल होना चाहिए।
आपके आंखों में, आपके होठों पर, आपके चेहरे पर एक अच्छी सी अद्भुत शाइनिंग और चमक होनी चाहिए, ऐसी जो एक दूसरे को आकर्षित करे, यानी एक ऐसा खिंचाव लेके आए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट और ये बड़ा महत्वपूर्ण है। ज्यादातर लोग हताश और निराश होते हैं या बड़े उदास चेहरे के साथ बात करते हैं तो उसमें ज़्यादा ज़्यादा मजा नहीं आता। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहता हूं और यह मैं ज़रूर आपसे कहूंगा कि इस इंडस्ट्री का सबसे बड़ा सीक्रेट ऑफ सक्सेस यही है कि अगर आप लोगों के साथ मेल मिलाप बनाना चाहते हैं, लोगों के साथ आप अच्छा रिलेशन बिल्ड करना चाहते हैं, तो बेस्ट तरीका है कि आप जब उनसे मिलिए तो आपका बातचीत करने की शैली बिल्कुल कॉमन मैन वाली नहीं होनी चाहिए। उदाहरण के तौर पे भी जैसे आ, मैं एग्जांपल देता हूँ कि एक रवि जी थे और रवि जी स्टेशन पर खड़े हैं और सपोज दैट मैं जाता हूँ और मैं उनसे बुझे चेहरे से या दबे आवाज में या डर से मैं बात करता हूँ कि भाई साहब आपका नाम क्या है, राइट, या भाई साहब आपसे बात करना कुछ चाहता हूँ। ऐसी अगर आप बातें करेंगे तो सामने वाला आप में रुचि नहीं लेगा। लेकिन अगर आप अच्छे कपड़े पहने हैं, अच्छा पोशाक पहने, जिसे कहते हैं first impression is last impression, कि अगर आपकी पर्सनालिटी, आपका अच्छा कपड़ा, आपका चेहरा, आपका सब कुछ अगर बढ़िया है तो सामने वाला भी ये चाहता है कि मैं आपसे बात करूं। क्योंकि आपका व्यक्तित्व, आपकी पर्सनालिटी और मेरा विश्वास है जितने लोग हमारे साथ लाइव कनेक्टेड हैं उनको भी ये लगता है कि जब उनके सामने कोई एक यूनिक पर्सनालिटी दिखती है, यानी भीड़ से अलग दिखती है, तो उनकी भी इच्छा होती है कि मैं इस आदमी से बात करूं। लेकिन वो हिचकिचाहट बस या हेजिटेशन बस या उनकी आदत नहीं होती है, इसलिए वो नर्वस होते हैं और जाके उनके सामने फेस टू फेस बात नहीं कर पाते, ऐसा मेरा मानना है। तो मैं आज आपको एक बात कहना चाहता हूं कि आप अपने मन की दुविधा को खत्म करके एक अच्छी कपड़े के साथ, अच्छे पहनावे के साथ अपने प्रोफेशन के प्रति लॉयल बने। क्योंकि मैं अब आज आपको बता दूं, इस प्रोफेशन में बहुत सारे लोग जब आते हैं तो सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, एक अच्छा ड्रेस नहीं मेंटेन कर पाते वो। जैसे वो अपने पैरों में जूता पहनते नहीं अच्छा, या पहनते हैं तो दो दो महीने तीन तीन महीने पॉलिश नहीं होती, ब्लैक से वो व्हाइट के रूप में बदल जाता है, आगे के लेदर फट जाते हैं, उसके बाद वो शूज पहन के चलते हैं। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि एक अच्छा सा जूता हो, अच्छा साफ सुथरा शर्ट पैंट हो, और उस पैंट में अगर कहीं भी कुछ फटा उटा है और आपने उस पर रफू भी करा रखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन कपड़ा नेट एंड क्लीन यानी साफ सुथरा होना चाहिए। साफ सुथरा जब कपड़ा रहेगा तो आपसे हर आदमी आकर्षित होगा, आपके अंदर एक अलग सा आकर्षण पैदा होगा जो सामने वाला आपसे बात करना चाहेगा। तो ये बात आपको बड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। जो भी पैरों में चीजें पहनी है वो साफ सुथरी चीजें पहनी है, और आप सामने वाले से जब बात करें तो इस्माइल इस्माइल के साथ बात करें, मुस्कुरा कर आप बात करें। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब बातें आप करें तो प्रशंसा से शुरुआत करें, तारीफ से शुरुआत करें। क्योंकि देखिए दुनिया में अगर कोई भी आदमी, एक एग्जाम्पल आप देखिए, इसके लिए कोई जादुई चीज मैं नहीं बता रहा हूँ। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आज आपसे कहता हूँ या कोई भी दोस्त आपसे कहता है अरे वाह यार विकास जी आज का तो आपका पर्सनालिटी बिल्कुल अलग रख रहा है यार, गजब का ड्रेस निकाला, तो ये सुनकर विकास जी को अच्छा महसूस होता है। इसका ये मतलब ये हुआ कि अगर जब मेरी कोई तारीफ करता है, जब मेरी कोई प्रशंसा करता है, तो हमें फील गुड होता है, राइट, हम अच्छा महसूस करते हैं। इसी तरीके से जब हम किसी दूसरे की तारीफ करते हैं तो उसे भी अच्छा महसूस होता है और अपनी प्रशंसा किसे अच्छी नहीं लगती। तो सबसे पहले ये देखना है कि उस व्यक्ति के अंदर सबसे अच्छी चीज क्या है। पता चला कि उसके पास कुछ भी अच्छा नहीं, लेकिन उसके साथ एक प्यारा सा बच्चा है, तो आप जरूर कह सकते हैं बहुत ही प्यारा बच्चा है। अगर आप बुरा ना माने तो मैं इस बच्चे से कुछ बात कर सकता हूँ। हाँ, क्यों नहीं, आदमी सामने वाला बोलेगा। आप उसे एक चॉकलेट उसके पापा के सामने जाके दुकान से लाके खरीद के दे सकते हैं, उसे बिस्किट दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं, उसे गोद में ले सकते हैं, उसे खिला सकते हैं। इससे आपका रिलेशन बहुत तेज बिल्ड हो जाता है। सामने वाले के पास हंड्रेड परसेंट कुछ न कुछ खूबियां हैं, जैसे उसकी आंखें बड़ी खूबसूरत हैं। अब आप सोचेंगे साहब आंखें, हाँ मैं बताना चाहूंगा, मेरी टीम में एक बहुत ही अच्छे डायनेमिक पर्सन थे और मैं मेरे मार्केट में ही सैंसो पड़ता है हनुमानगंज रोड पर, तो एक साहब हैं, तो उनकी आंखें बड़ी ही खूबसूरत भगवान ने बनाई है। तो जब मैं उनसे मिला, मेरी पहली मुलाकात थी, तो मुझसे नहीं रह गया और मैंने उनसे कहा कि मिस्टर जेपी आपकी आंखें बड़ी खूबसूरत है। ये मैंने बोल ही दिया, मतलब मुझे इसका कोई भी हेजिटेशन हिचकिचाहट नहीं थी। तो बड़ी जोर से हंसे, बोले सर जो मिलता है वो मेरी आंखों की ही तारीफ करता है। इसका मतलब मेरी वो तारीफ सच्ची तारीफ थी। वाकई ही उनकी पूरी पर्सनालिटी की जो आंखें थी वो बड़ी ही खूबसूरत थी, जिसकी मैंने उनकी सच्चे मन से प्रशंसा की और ये बात उन्हें अच्छा लगा, क्योंकि लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने उनकी ये तारीफ की थी। तो जब आप कभी भी किसी को बिजनेस में आप बताना, बताने से पहले लोगों को क्या करना चाहते हैं, बात करने के लिए उनसे आपसी मेल जोल बनाना चाहते हैं, तो सबसे पहला काम है कि उनके साथ तारीफ करें, कुछ ऐसी पॉजिटिविटी बात करें जिससे वो सामने वाला आपको ना ना बोले, हाँ बोले। यानी आपको अपनी ऐसी कोई भी बात गलती से भी नहीं रखना है जहां से वो आपके अगेंस्ट में खड़ा हो जाए। आपके अगेंस्ट में खड़ा होने का मतलब है कि कुछ भी आप बोले वो आपके अगेंस्ट में खड़ा हो। जैसे आपने कह दिया कि भाई साहब घड़ी तो आपने बड़ी खूबसूरत खरीदी है और ऐसी घड़ी मैं भी खरीदना चाहता हूँ, लेकिन अब देखिए ईश्वर कब चाहता है, लेकिन वाकई आपकी कलाई में बहुत अच्छी लग रही है, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि घड़ी आपने कहाँ से परचेज की? तो वहां पर वो आदमी आपकी ही बात मानेगा और जो आपने पूछा वो आपको सही जवाब दे रहा है। आप उससे बात कर सकते हैं कि भाई साहब वैसे आप प्रॉपर रहने वाले कहाँ के हैं, आपने बात की, आप उससे पूछ सकते हैं कि भाई साहब क्या आप बता सकते हैं कि उस गांव में आपके क्षेत्र का सबसे अच्छा व्यक्ति कौन है। आप चर्चा कर सकते हैं और आप ये पूछ सकते हैं कि जो आज अच्छा है वो पहले अच्छा नहीं था, अभी अच्छा क्यों बना, या उसका नेचर ऑफ वर्क क्या है। जब आप इस तरीके की बात करेंगे तो आप ये देखेंगे कि वो आपसे घुलना मिलना शुरू कर दिया है। आप उससे पर्सनल लाइफ के बारे में बात कर सकते हैं, लेकिन ऐसी बात करें ताकि उसे ये ना लगे कि आप उसका कोई इंटरव्यू ले रहे हैं या उसके पीछे कोई मकसद है। आप जैसे बात कर सकते हैं कि भाई साहब उसकी, जैसे मैंने बताया कपड़े से, आपने उसकी मोबाइल के बारे में बात की, आपने उसके बच्चे के बारे में बात की, राइट, या आपने उसके प्रोफेशन के बारे में बात की। यानी आपको ऐसी कोई भी बात नहीं करनी है जो उसके दिल को लगे। और मुझे लगता है कि लोगों से फ्रेंडशिप करना, रिलेशन बिल्ड करना, ये बहुत सरल और बहुत आसान काम है। लेकिन सच्चे मन से आप किसी की सेवा करिए, सच्चे मन से किसी की तारीफ करिए। लोगों से व्यापार बढ़ाना आज की डेट में बहुत अच्छा है, लेकिन बस इतना है कि लोगों की मदद की भावना होनी चाहिए। आप जब भी किसी के साथ बात करें, जब भी आप बिजनेस ग्रोथ करने की बात करें, बिजनेस बढ़ाने की बात करें, तो पहला फोकस आपका होना चाहिए कि ये आदमी क्या समस्या में है, क्या इस आदमी को अपने जीवन में कोई प्रॉब्लम है, क्या ये किसी उलझन में फंसा हुआ है, क्या मैं इसकी कोई मदद कर सकता हूं इसकी उलझन को सुलझाने के लिए, जिसमें ये अटका हुआ है, निकलना चाहता है, नहीं निकल पाता। देखिए, इस बिजनेस से आज आप जानते हैं कि हम दौलत भी लोगों का शॉर्ट आउट करते हैं, लोगों का मान सम्मान अगर चाहिए तो उसका भी शॉर्ट आउट करते हैं, हम लोगों को टाइम फ्रीडम भी देते हैं, लोगों को भविष्य सुरक्षित भी करते हैं। तो आप इस बिजनेस को जब करने जाते हैं, स्टार्टअप करते हैं, तो पहले आपको ये जानना है कि यह व्यक्ति चाहता है, ये बिजनेस में या इसकी जिंदगी का उद्देश्य क्या है, इसका पर्पज क्या है। जब आप तारीफ से बातें शुरू करेंगे, आप देखेंगे पांच मिनट के अंदर वो आपसे घुल मिल जाएगा। चार से पांच मिनट ही लगता है, लेकिन ये एक आर्ट है। इसकी प्रस्तुति के लिए आपके अंदर उत्साह का होना बहुत जरूरी है। यानी अगर आप मरी हुई आवाज में बात करेंगे, बुझी हुई आवाज में बात करेंगे, हताश और निराश चेहरे बात करेंगे, दाढ़ी बहुत ज्यादा बढ़ाए हो रहेंगे, सेविंग आपका नहीं कंप्लीट होगा, बाल आपके बिखरे होंगे, कपड़े आपके मैले कुचैले गंदे दिख रहे होंगे, जूते आपके साफ नहीं होंगे, तो यकीन मानना आपका कोई भी फार्मूला उस टेबलेट का काम करने वाला नहीं है। तो सबसे पहले आपको यूनिक पर्सनालिटी दिखनी चाहिए, और जब कोई भी आदमी यूनिक दिखता है और सामने वाले कुछ बोलता है तो हर यूनिक व्यक्ति की बातें एक सामान्य आदमी सुनता है और उस बात को समझता है। तो सबसे पहली प्रायोरिटी आपको ये समझना है कि ये आपको करना है, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। यदि आप ये करते हैं तो 100% आपका तालमेल बहुत अच्छा हो जाएगा, आपका रिलेशन बिल्डिंग बहुत अच्छी हो जाएगी, लोगों में आपकी फ्रेंडशिप बहुत अच्छी हो जाएगी और 100% आपको लोगों से फ्रेंडशिप करने में बहुत मजा आएगा। और मैं आपको तो एक सजेशन भी दूंगा कि आपके पास एक बहुत अच्छी बुक्स है या नहीं है तो आप लोग मार्केट से खरीद लीजिए। मिस्टर डेल कार्नेगी ने बहुत अच्छी एक बुक लिखी है, लोक व्यवहार, हिंदी में इसका नाम है लोक व्यवहार। बहुत अच्छी बुक है। इस बुक को हर कोई पढ़े और हर कोई आदमी इम्प्लीमेंट करे। ये जरूरी नहीं कि आप मार्केटिंग में हो, ये जरूरी नहीं कि आप किसी जॉब में हो, मतलब आप समाज में अगर आप अच्छी फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, लोगों से आप अपना तालमेल बढ़िया बनाना चाहते हैं, लोगों से अच्छा रिलेशन बिल्डिंग करना चाहते हैं, तो इस बुक को हर व्यक्ति को पर डे कम से कम दो घंटा पढ़ना चाहिए, कम से कम दो घंटा। और आप देखेंगे कि अगर आपने ये काम नब्बे दिन कर दिया, तीन महीना कर दिया, तो आप कितनी बड़ी फ्रेंडशिप की सर्किल बन जाएगी, इतना बड़ा आपका एरिया तैयार हो जाएगा कि आप देखकर आश्चर्यचकित हो जाएंगे। लेकिन वो किताब थ्योरिकल नहीं है, प्रैक्टिकल है। जब आप उसको पढ़िए तो आप वैसे ही इम्प्लीमेंट करिए, तब जाके आपके अंदर ये हुनर और आपके अंदर ये क्वालिटी आ पाएगी। तो सबसे बड़ी बात यह है। दूसरी चीज मैं आप लोगों को एक बात जरूर आप लोगों से कहना चाहूंगा।
कुछ एक साहब ने लिखा है, अतुल रॉयल जी पंडित जी ने लिखा है, अतुल रॉयल पंडित जी ने कि सर लोग ज्वाइन तो हो जाते हैं पर काम नहीं कर, करते हैं। देखिए पंडित जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरी आवाज आप तक जा रही होगी अतुल जी, और ये प्रॉब्लम आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम मार्केट में 99% नेटवर्क मार्केटिंग के लीडरों के साथ प्रॉब्लम है। और ये प्रॉब्लम क्यों है मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि ज्यादातर लोग अपने रिलेशन में, अपने रिलेशन में लोगों को इन्वॉल्व करते हैं और वो रिलेशन के दम से, अपने वर्षों के रिश्तों के दम से या उसके आधार पर वो बिजनेस उठा लेते हैं या सेल उठा लेते हैं। क्या तुम्हें मेरे ऊपर भरोसा नहीं है? क्या तुम पर मुझे यकीन नहीं है? क्या तुम्हें लगता है कि मैं कोई गलत काम करूंगा? अर्थात वो व्यापार को प्रमोट नहीं करते, वो प्रोडक्ट को प्रमोट नहीं करते, वो सिस्टम को नहीं बताते, वो अपने आप को प्रमोट करते हैं, अपने रिलेशन को प्रमोट करते हैं। सबसे बड़ी गलती हम ये करते हैं। दूसरी चीज, हम लोगों को जब बात करते हैं तो लोगों को हम प्रॉब्लम नहीं बताते। प्रॉब्लम बोले तो इस बिजनेस में आने के बाद जो उनको समस्याएं आएंगी, इस बिजनेस में आने के बाद जो जो दिक्कतें उनको आएंगी, जो जो उनको समस्याएं आएंगी। जैसे आप जब स्कूल में जाते हो और आपको आपके पेरेंट्स पढ़ाते हैं कि बेटा ए लिखो, बेटा बी लिखो, और आप नहीं लिख पाते हो और आप टीचर के पास लेके जाते हो, विद्यालय में आप देते हो, तो आप आंख मूंद कर अपने बच्चे को उस विद्यालय में एडमिशन करा देते हो और ये भी नहीं कहते हो कि साहब पहले हमारे बच्चे को लिखना तो सिखा दो, फिर मैं एडमिशन कराऊंगा, क्योंकि मैं तो इसके साथ एक साल से मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन मेरा लड़का ए टू से लेके जेड तक नहीं लिख पा रहा है या क से लेके ज्ञान तक नहीं लिख पा रहा है, राइट। तो आप ये बताते हैं, लेकिन आपको पूरा अटूट विश्वास उस विद्यालय पर होता है, क्योंकि दुनिया भर के बच्चे वहां जाते हैं और एक दिन पढ़ने लगते हैं और एक दिन वो अपने प्रोफेशन के मास्टर होते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर बन के निकलते हैं। तो ये सब चीजें देकर आप उस विद्यालय, उस कॉलेज में आप बच्चों को डालते हैं और डालने के बाद उस, उस गुरु पर अटूट विश्वास करते हैं और गुरु पूरी ईमानदारी, पूरी लॉयल्टी से वो क्या करता है अतुल जी, आप वो अपने बच्चों को ट्रीटमेंट करता है। आपका गुरु उस तरीके से उसको पढ़ाता है, अगर उसको लिखना नहीं आता तो उसका हाथ पकड़कर वो लिखाता है और एक दिन वो बच्चा बहुत ही फर्राटेदार इंग्लिश बात करता है, फर्राटेदार हिंदी बात करता है, बुक्स रीडिंग करता है और पेरेंट्स को देखकर आश्चर्य नहीं होता, चूंकि उनको मालूम था कि मेरे बेटे के साथ यही होने वाला है जब मैं इसके पीछे कीमत चुकाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि नेटवर्क मार्केटिंग में जितने ज्यादातर लोग आते हैं इस बिजनेस में, सबसे बड़ी गलती करते हैं कि इस बिजनेस में लीडरशिप नहीं करते। अब आप कहेंगे लीडरशिप क्या है, ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। तो लीडरशिप ना करने का मतलब ज्यादातर लोग चापलूसी वाला काम करते हैं, कहीं ये नाराज ना हो जाए, मतलब उनको सही शिक्षा दीक्षा नहीं देते। वो जानते हैं कि जो कर रहा है ये गलत है, वो ये जानते हैं कि जो कर रहा है गलत है, लेकिन उसको रोकते नहीं है। क्यों रोकते नहीं? कहीं इसको बुरा ना मिल जाए, लग जाए, या उनको लगता है कि बिजनेस अच्छा दे रहा है, कैसे भी दे रहा है, देने दो, लेने दो बिजनेस। देखिए, नेटवर्क मार्केटिंग एक सिद्धांत पर काम करता है। यहाँ पर एक प्रणाली है, एक पद्धति है और एक सिद्धांत है जिसपे सबको चलना जरूरी है। यदि आप चलते हैं तो यह बिजनेस 100% कारगर है और आपको ये बिजनेस बहुत कुछ देगा जो आप अपने जीवन में चाहते होंगे, आप अपने जो लाइफ में चाहते होंगे। तो आपने जो बोला कि इस बिजनेस में ज्यादातर लोग स्टार्टअप करते हैं, देखिए पहली चीज तो आप ही ऐसे समझिए, आपने एक सेंटेंस लिखा है ज्वाइन, पहले आपको ये समझना है अतुल जी कि ज्वाइन शब्द क्या है। ज्वाइन का मतलब होता है कि हम किसी भी चीज में जाके ज्वाइन करते हैं। तो मेरा जो मानना है, मैंने तो 16 साल इस इंडस्ट्री को दिया अपना कैरियर, और मार्केटिंग को मैंने टोटल मेरा 25 ईयर का एक्सपीरियंस हो चुका है, ट्रेडिशनल टू डायरेक्ट सेलिंग। तो मैं आपको पहले बताना चाहूंगा कि मैं जहां तक जानता हूं कि बिजनेस करना यानी मार्केटिंग करना या व्यापार स्टार्टअप करना, वो कभी ज्वाइनिंग नहीं होती। तो पहले आप इस सेंटेंस को छोड़ने का निर्णय लीजिए और आप एक कसम खाइए कि मैं आज के बाद इसको बोलूंगा नहीं, क्योंकि ज्वाइन शब्द सुनते ही पहले तो लोग 99% लोग निगेटिव होते हैं। स्टार्टअप, बिजनेस स्टार्टअप करने की बात करेंगे तो लोग इंटरेस्टेड होते हैं, लोग जिज्ञासु होते हैं कि कौन सा बिजनेस है जो स्टार्टअप करने की बात अतुल जी कर रहे हैं। अतुल जी ऐसा कौन सा व्यापार आप बता रहे थे जो आप कह रहे थे कि बिजनेस स्टार्टअप करना है और ये बिजनेस इतना बड़ा है, क्योंकि आप बिजनेस स्टार्टअप की बात कर रहे हैं और एक बिजनेस ज्वाइन करना है तो वो आदमी 10 कंपनियों के नाम के साथ कहता है वैसे ही होगा। तो पहली प्रॉब्लम यह है। अच्छा, जब आप ये ज्वाइनिंग आप बोलते हैं तो ये बिजनेस डुप्लीकेशन का है, क्योंकि आपने मुझसे पूछा गलती कहाँ हो रही है, यही एक गलती आप अपने शब्दों को पढ़िए। सबसे बड़ी गलती क्या है कि बिजनेस जो मेरा अपना तजुर्बा है, मेरा अपना जो अनुभव है 16 सालों का, वो पहला तजुर्बा ये है कि ये बिजनेस कॉपीराइट का बिजनेस है। कॉपीराइट का बिजनेस का मतलब ये होता है कि हम जो बोलते हैं, हमारी टीमें हमारे जैसी हमारी बातों को, हमारे विचारों को, हमारे तरीकों को कॉपी करते हैं और वो वही चीज सेम जाके नीचे बात करते हैं। तो पहले तो आज के बाद हर लीडर को, हर मार्केटिंग करने वाले, नेटवर्क मार्केटिंग डायरेक्ट सेलिंग वाले को ज्वाइनिंग जैसी चीजों से एलर्जी हो जाए, यानी आपको उससे नफरत होनी चाहिए कि मुझे ज्वाइनिंग नहीं बोलना है। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम किसी को ज्वाइनिंग नहीं कराते, हम बिजनेस स्टार्टअप कराते हैं, हम किसी को जॉब नहीं देते, क्योंकि जॉब में जाके लोगों को ज्वाइन करना पड़ता है, राइट। अपने यहाँ कोई ज्वाइनिंग का सिस्टम नहीं, अपने यहाँ स्टार्टअप का सिस्टम है। हमारे यहाँ फ्रेंचाइजी मॉडल पे काम होता है, हम लोगों को प्राइवेट फ्रेंचाइजियां देते हैं, हम लोगों से रिटर्न एग्रीमेंट ब्लू फॉर्म भरवाते हैं, राइट, और उसके बाद उनको हम अपना 10 कोड जनरेट करके देते हैं। तो हमारे साथ वो ज्वाइन नहीं होते, हमारे साथ बिजनेस एसोसिएट बनते हैं, हमारे वो डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं और हमारे साथ वो स्टार्टअप करते हैं। हमारे यहाँ बिजनेस रेफरल पे काम करता है, हम लोग जुड़ने जुड़ाने पर बिलीव नहीं करते, हम लोग डायरेक्ट रेफरल कॉन्सेप्ट पे वर्क करते हैं। तो ये समझना बड़ा जरूरी है। दूसरी चीज ये समझना है, जैसे मैंने आपको बताया कि रिलेशन, रिलेशन को यहाँ पे ज्यादा तवज्जो नहीं देना है। तीसरी चीज समझना है, छोड़कर जाना, ये आपने बड़ी बात कही है, इसको समझना है क्यों लोग छोड़ के जाते हैं। आपने एक बात सुनी होगी, हमारे देश के एक बहुत बड़े विद्वान थे आचार्य चाणक्य। आचार्य चाणक्य ने एक बहुत बड़े राक्षस, बहुत बड़े अत्याचारी राजा को मिटाने का संकल्प ले लिया था और इसीलिए उन्होंने अपनी चोटी को खोल दिया था और उन्होंने निर्णय लिया था। और उस राजा का नाम था धनानंद। उन्होंने कहा था, धनानंद जब तक मैं तेरा सर्वनाश नहीं कर दूंगा, ये चाणक्य जो है अपनी चोटी की कसम लेता है मैं जिंदगी में इसको बांधूंगा नहीं। और आप जानते हैं कि उन्होंने पूरे अपने लाइफ में ये जो संकल्प लिया वो पूरा किया। और वो किसको पात्र चुने थे? उन्होंने कहा था कि मुझे लीडर कैसा होना चाहिए।
लीडर कैसा होना चाहिए और कौन, किस लीडर की मुझे तलाश है। आप देखिए, उन्होंने वो पांच बातें बताई थी, जिस लीडर के अंदर वो पांच चीजें होंगी, उन पांचों के आधार पर उन्होंने चयन किया और उसको चयन किया जो गुलाम था, जो किसी अपने आप को बेच चुका था और वो गुलाम बन चुका था। और आचार्य चाणक्य ने एक गुलाम को चुना और उन पांच सिद्धांतों पर उस लड़के को परखा और वो लड़का वहां पर फुलफिल हो गया और उन्होंने कहा ये बनेगा देश का भावी सम्राट। जब वो गुलाम था तब उस गुरु ने कहा था ये बनेगा देश का भावी सम्राट, और आज दुनिया जानती है चंद्रगुप्त कौन था, चंद्रगुप्त मौर्य कौन था, मौर्य धर्म की स्थापना किसने की, पूरा विश्व जानता है। तो ये समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपको एक सिद्धांत और एक फार्मूले को समझना है। इसी तरह से नेटवर्क मार्केटिंग में एक सिद्धांत और एक फार्मूला होता है जिस पर आपको चलना होता है। तो पहले आप जब इस बिजनेस में किसी को भी लेके आइए, पहला चीज आप उसको बताइए कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है। पहला काम, पहले उसको बैठा के ये समझाइए कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है। और मैं आज आपको बताऊं, अतुल जी माइंड मत करना, आज आप अपनी टीम के साथ बैठो या कॉन्फ्रेंसिंग ले लो और उससे पूछो कि लॉयल्टी कैसे आती है, तो जो छह महीने का या दो साल का डिस्ट्रीब्यूटर है ना, मैक्सिमम लोग आपको बता ही नहीं पाएंगे। लोगों से पूछना परफॉर्मेंस बोनस के लिए तुम्हारे लिए क्या क्राइटेरिया है, तो मैक्सिमम लोग बता ही नहीं पाएंगे। लोगों से पूछना अगर मुझे लैपटॉप जीतना है या मोटरसाइकिल जीतना है, कितना बिजनेस देना चाहिए और इसके लिए कितना समय दिया जाता है, तो उसे मालूम ही नहीं होगा। तो आप सोच के देखिए, जो आदमी आपका व्यापार समझा ही नहीं है वह व्यापार कैसे खड़ा कर सकता है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर उसे बिजनेस नहीं समझ में आया तो बिजनेस करे कैसे? तो जब वो एक महीना दो महीना बस ताली बजाता है, क्राउड में जाता है, क्लैपिंग देखता है या लीडर की मोटिवेशन की बातें सुनता है, तो वो चार्ज होता है। लेकिन जब वो मोटिवेशन ज्यादा दिन तक उसकी, देखिए इस दुनिया का सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है पैसा। जब उसके जेब में पैसा नहीं आएगा तो ज्यादा दिन वो मोटिवेशन काम नहीं करेगा, ज्यादा देर तक वो मोटिवेशन टिकेगा नहीं और एक दिन ये होगा कि बिजनेस को छोड़कर चला जाएगा। तो सबसे पहले उसको समझाइए कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है। दूसरा उसे समझाइए कि नेटवर्क मार्केटिंग का जन्म क्यों किया, क्यों हुआ, क्या वजह थी। आखिर ट्रेडिशनल तो चल ही रहा था, सामान तो सब कुछ मिल ही रहा था, आखिर नेटवर्क मार्केटिंग आया क्यों भारत में या पूरे विश्व में क्यों आया, ये पद्धति क्यों आई। एक तो परंपरागत मार्केट रहा डायरेक्ट सेलिंग, जिसे हम लोग सदियों से जानते हैं। फिर अचानक एक ट्रेडिशनल मार्केटिंग चल पड़ी, डायरेक्ट सेलिंग चल पड़ी, जिसमें आज पूरा गवर्नमेंट या पूरा वर्ल्ड आज इसको प्रमोट करने पर लगा है। आज हर पढ़ा लिखा एजुकेटेड पर्सन आज इस प्रोफेशन को चुन रहा है। अब तो यूनिवर्सिटी में सिलेबस भी आ चुका है। आखिर क्यों सिलेबस आया, इससे देश का कितना बड़ा हित है, समाज का कितना बड़ा हित है, आपका कितना बड़ा हित है, और आइए ये बिजनेस आपके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन ला सकता है, यह व्यापार आपके जीवन में कितना कारगर होगा और आने वाले दो सालों में इस बिजनेस से आप क्या हासिल कर पाएंगे। अतुल जी अगर आप ये दिखाने में कामयाब हो जाते हैं तो आदमी मर, मरते दम तक ये व्यापार नहीं छोड़ेगा।
उसके पीछे मैं वजह बता दूं, मैं दुनिया भर की बातें नहीं बताऊंगा, मैं अपनी बात बताता हूं। जब मैंने इस बिजनेस की शुरुआत की तो मेरे सीनियर ने मुझसे पूछा था कि विनय जी आप अपनी जिंदगी में क्या चाहते हैं? तो मैंने उनसे एक ही बात कही थी, मेरी जिंदगी का बस अब एक ही सपना है, मेरे ऊपर सत्रह लाख कर्जा है और मैं किसी का भी कर्जीदार बनकर मरना नहीं चाहता। मैं ये नहीं चाहता कि मेरी माँ से कोई कहे कि तुम्हारा बेटा इतना कर्जा लेके मर गया। मैं ये नहीं चाहता मेरी पत्नी को कोई बोले कि तुम्हारा पति इतना कर्जा लेके मर गया। मैं नहीं चाहता मेरे बच्चों को लोग ताने दें कि तुम्हारा बाप हमारा इतना कर्जा लेके मर गया, राइट। हम सिर्फ सर ये चाहते हैं कि मेरी जिंदगी में जो सत्रह लाख का कर्जा है, सिर्फ इस कर्ज से मुक्ति चाहता हूं। तो उन्होंने पूछा था कि तुम कितने दिनों में ये कर्ज उतार पाओगे? तो मैंने उनको पलट के जवाब दिया था कि मैं आपको बताना चाहता हूं, बिल्कुल क्लियर बताना चाहता हूं, बाप और बेटे मिलके कमाएंगे तब भी मैं पूरे जीवन में कर्ज नहीं उतार सकता। तो उन्होंने मुझसे पूछा था तुम कर्ज क्यों नहीं उतार सकते? मैंने उनसे कहा था सत्रह लाख पर बैंक का जो ब्याज लगता है उस ब्याज को जितना मेरे पापा कमाते हैं अगर उससे ज्यादा भी मैं कमाऊंगा तो बाप और बेटे की सैलरी मिला के दूंगा तब भी सत्रह लाख का इंटरेस्ट नहीं हो पाएगा, अर्थात मैं ब्याज नहीं दे पाऊंगा। तो जब ब्याज ही नहीं भर पाऊंगा तो मूलधन तो ज्यों का त्यों बना रहेगा। क्योंकि हमारी जो तुलना थी, हमारी जो गणना थी वो जॉब से लेकर के थी। तो मेरे स्पॉन्सर ने कहा कि मेरे पास एक ऐसा फार्मूला है, मेरे पास एक ऐसा तरीका है जिससे तुम्हारे जीवन का कर्ज महज दो सालों में उतर सकता है। तो मैंने उनसे पूछा था कैसे? तो उन्होंने कहा मेरे पास एक ऐसा आइडिया है, मेरे पास एक ऐसा व्यापार है, मेरे पास एक ऐसा प्लान है, लेकिन इस प्लान को देखने के लिए तुम्हें कलकत्ता चलना पड़ेगा। आप लोग कहते हो कि मैं जिनको बुलाता हूं लोग बीस किलोमीटर नहीं आते, पच्चीस किलोमीटर नहीं आते, पचास किलोमीटर नहीं आते, और उन्होंने मुझे आठ सौ किलोमीटर दूर बुलाया अपने घर से, आठ सौ किलोमीटर दूर। उन्होंने कहा कि आप कलकत्ता आओ, आपके सवाल का जवाब कलकत्ता मिलेगा। हम कहे अरे आप यहीं बता दो। बोले नहीं यहाँ नहीं, अगर आप चाहते हो सत्रह लाख का कर्ज उतरेगा, निकलना चाहते हो आप इस दलदल से और महज दो सालों में, तो आपको इसके लिए कलकत्ता आना ही पड़ेगा। मेरे पास कोई और विकल्प नहीं था, सचमुच मैं उस प्रॉब्लम से बाहर निकलना चाहता था और मैं ट्रेन पकड़कर राजधानी एक्सप्रेस रात को सोलह सौ रुपए टिकट देकर कलकत्ता गया और वहां दो दिन में रुके, होटल में रुके, बिजनेस को समझा और समझकर बिजनेस की शुरुआत की। और जो उन्होंने कहा था दो साल में, मैंने मानसिक रूप से मान लिया था और ये विश्वास मुझे हो गया था कि जिस तरीके से फार्मूला बताया जा रहा है, ये बिजनेस और सिद्धांत जिस तरीके से समझाया जा रहा है, यदि मैं इस पे चल लिया तो हंड्रेड परसेंट मैं लाइबिलिटी से मुक्त हो जाऊंगा, मेरा कर्ज उतर जाएगा। और अपने आप को यह सांत्वना दिया था कि ये दो साल हमको समझा रहे हैं, हम कहते हैं नहीं दो साल में निकलेगा तो पांच साल में तो निकलेगा। और मैंने इस बिजनेस की सोच के साथ पांच साल लग के शुरुआत की। तो आप गौर से देखना अतुल जी कि उन्होंने मुझे क्या समझाया। पहले उन्होंने मेरी प्रॉब्लम को समझा, मेरी प्रॉब्लम को सुनने के बाद उन्होंने पूछा तुम इस प्रॉब्लम से कैसे लड़ सकते हो। मैंने बोला मैं पूरे जीवन नहीं लड़ सकता हूं, नहीं निकल पाऊंगा, बाप बेटे मिल कमाएंगे तो भी सैलरी देंगे तब भी ब्याज नहीं दे सकते। फिर उन्होंने पूछा तुम्हारे पास निकलने का विकल्प क्या? हमने कहा कोई विकल्प नहीं दिख रहा है सिवा सुसाइड के। तो उन्होंने कहा मेरे पास एक विकल्प है लेकिन इसका आंसर तुम्हें कलकत्ता मिलेगा, क्या तुम आ सकते हो?
अगर तुम इस प्रॉब्लम से निकलना चाहते हो तो मैं सौ परसेंट आपको विश्वास दिलाता हूँ। और मैं कलकत्ता गया और कलकत्ता जब जाकर मैंने बिज़नेस को देखा, समझा और विश्वास किया, उन्होंने दो साल समझाया मुझे, मैंने अपने आप को पाँच साल समझाया था। कमाल की बात मैं आपको बताना चाहूँगा, तीन साल में मेरी पूरी लाइबिलिटी उतर गई। उन्होंने दो साल कहा, मैंने पाँच साल सोचा। तो ना मेरे पाँच साल पे कर्जा उतरा, ना उनके दो साल पे, वो तीन साल लगा मुझे पूरा सत्रह लाख की लाइबिलिटी उतारने में। फिर भी मैं अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा जीत मानता हूँ। फिर भी मैं अपनी लाइफ का बहुत बड़ा अचीवमेंट मानता हूँ। यानी आप जिस व्यक्ति को इस बिज़नेस में लाते हो, पहले मैं आपसे अतुल जी पूछता हूँ कि आप क्यों लाते हो उसको? क्या ज़रूरत है उसको माई लाइफ की? आखिर वो जॉब तो कर ही रहा है ना। आखिर वो दुकान तो चला ही रहा है ना। आखिर वो आवारागर्दी तो कर ही रहा है ना। वो मस्त है अपने में। क्या आवश्यकता है आपको उसको बिज़नेस में लाने की? तो आप उसको ग्लैमर दिखा के बिज़नेस में मत लाइए, आप इस बिज़नेस की रियलिटी दिखाइए। आप उसको इस बिज़नेस को गहराई से समझाइए कि बिज़नेस कैसे काम करता है और ये बिज़नेस तुम्हारे जीवन में कितना इफ़ेक्टिव होगा और ये कितना इफ़ेक्ट करेगा और इससे तुम्हारा और इस देश का, इस राज्य का, इस परिवार का, इस समाज का कैसे भला हो सकता है। और आने वाले टाइम में तुम्हारे भी सात लोग ऐसे स्टेज पर बैठेंगे और तालियाँ बजाएँगे। एक दिन तुम भी अपनी कमाई की लग्जरी गाड़ी से घूमोगे, तुम्हारे भी घर में गाड़ी, घोड़ा, बंगला, नाम, पैसा, इज़्ज़त आएगा और कैसे आएगा उसका एक सूत्र है, उसका एक फार्मूला है। हम लोग ज़्यादातर लोगों को नेटवर्क मार्केटिंग में क्या समझाते हैं? सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पंडित जी, हम लोगों को ये समझाते हैं कि बस आ जाओ, तीन महीने में ज़िंदगी सेट हो जाएगी, छह महीने में ज़िंदगी सेट हो जाएगी। भाई मेरे, इस बिज़नेस में जब कोई आता है, आज मुझे बताओ, दुनिया का कोई भी प्रोफेशन पकड़ लो। एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, बड़ा क्लियर कहना चाहता हूँ, एक कोई प्रोफेशन पकड़ लो, हर प्रोफेशन में एक समय लगता है। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो कितने साल देना पड़ेगा? मिनिमम आपको चार से पाँच साल देना पड़ेगा। आपको इंजीनियर बनना है तो कितने साल देना पड़ेगा? आप जानते हैं तीन से चार साल आपका जाएगा। अगर आप बीएड करते हैं तो कितना जाएगा? यानी टीचर बनते हैं तो कितना जाएगा? यानी किसी भी प्रोफेशन को जब आप चुनते हो, आप पीएचडी करोगे तो कितने साल जाएगा? यानी अपने नाम के सामने डॉक्टर लगाना चाहते हो कितना साल जाएगा? मिनिमम आपका पाँच वर्ष जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब आपका समय जाना ही जाना है, हर प्रोफेशन में समय जाता है। तो और उसकी आप पढ़ाई करते हो, दिन रात मेहनत करते हो, तब जाके उस प्रोफेशन का आपको तमगा मिलता है। और ये ज़रूरी नहीं कि जिस प्रोफेशन को आपने हासिल किया वो मुकाम आपको मिल ही जाए जो आप चाहते हो। लेकिन मैं आज आपको लाइफ के ज़रिए ये ओपन चैलेंज के साथ एक कमिटमेंट करता हूँ। यदि आप इसे अपना प्रोफेशन चुन लें, आज आप अपना कमिटमेंट कर दें और आप ये डिसीज़न ले लें कि मुझे नेटवर्क मार्केटिंग में ही अपना करियर बनाना है और मेरा ये प्रोफेशन है। मैं जो भी सपने देखूँगा, जो भी ज़िंदगी की महत्वाकांक्षाएँ पूरी करूँगा, जो भी अपने बीवी बच्चों की खुशियाँ दूँगा, वो नेटवर्क मार्केटिंग से दूँगा। और आप पूरा नेटवर्क मार्केटिंग पर अपनी पूरी एनर्जी लगाकर नेटवर्क मार्केटिंग पर पढ़ाई करना शुरू कर दो। नेटवर्क मार्केटिंग की गहराई से जानना शुरू कर दो, किस तरह के इंडिया भर में या वर्ल्ड लेवल के लीडर हैं, कितने दिनों में लोगों ने क्या हासिल किया है, किस किस तरीके के लोगों ने प्रॉब्लम को फेस किया है और उस फेस, उस प्रॉब्लम को आने के बाद उन्होंने उसका आंसर कैसे ढूंढा है, उन्होंने कैसे अपने आप को मजबूती के साथ टिका के रखा है। फिर आपको जब ये सब चीजें पता चल जाएंगी तो आप अपनी टीम को भी एस्टेब्लिश करेंगे और आप लोगों की भी मदद करेंगे, यानी क्रॉस टीमों की भी आप मदद करने लगेंगे। तो टीमों का टूटने का सबसे बड़ा कारण आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि जिसको भी आपने प्लान दिया ना, आपने उसकी जिंदगी का पर्पज नहीं पूछा, उसके जीवन का कोई मकसद नहीं पूछा कि वो अपने जीवन में क्या चाहता है। या मैं आपसे पूछता हूं कि आप लोगों को माई लाइफ में क्यों लेके आए, तो मुझे विश्वास है कि आपको भी नहीं मालूम होगा कि वो माई लाइफ में क्यों आया। बस वो आप कह दोगे पैसा कमाने आया है। अरे कितना पैसा कमाने आया है और क्या जरूरत है उसको पैसा कमाने की? तो उसके पीछे का उद्देश्य जानना बहुत जरूरी है, उसके पीछे एक मकसद है, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा मकसद है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये हर किसी लीडर के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। मैं अकेले ये बात नहीं कि मिस्टर अतुल पंडित जी ने बोल दिया कि ये चीजें हैं, ये मैक्सिमम नेटवर्क मार्केटिंग के लीडरों के साथ प्रॉब्लम आ रही है और ये प्रॉब्लम तब तक आती रहेगी, आज की बात नहीं है, ये अनंत काल तक प्रॉब्लम आएगी जब तक लोग सही तरीके से इस बिजनेस को बिजनेस की तरह नहीं प्रमोट करेंगे। ज्यादातर लोग इसको स्कीम की तरह प्रमोट कर रहे हैं, ज्यादातर लोग इसको जो है अमीर बनने का एक एटीएम बताते हैं, एनी टाइम मनी जब चाहो निकाल लो। माय डियर फ्रेंड, ये एनी टाइम मनी तब बनेगा जब आप इस बिजनेस का पूरा नॉलेज रखेंगे। उदाहरण के तौर पे आज इस प्रोफेशन को मुझे करते हुए 16 साल हो गया, इस मैनेजमेंट के साथ मेरा रिश्ता, माई लाइफ को चलते करते हुए 8 साल कंप्लीट हो चुका है। 8 सालों में आज बहुत सारे चैलेंजेज आए, बहुत सारी बातें आई। अभी आपको विश्वास नहीं होगा, जब मैं यूट्यूब पर आता हूं, कोई भी बात करता हूं, तो ऐसे बहुत सारे लोग आते हैं जो ये लिख देते हैं कि ये जो बात बोल रहे हैं फेक है, ये फर्जी है, ये सच्चाई नहीं है। जबकि उनको ये कहना चाहिए कि अगर आपकी बात में सच्चाई है तो आप प्रमाणित करो, अगर आपके बात में दम है तो आप इनकम टैक्स बताओ या अपना आईटीआर लोड कर दो या अपना इनकम टैक्स बता दो, क्योंकि उसी से तो पता चलेगा कि मैं फ्रॉड हूं या सच हूं। लेकिन लोग ये बात नहीं करते, सीधे वो अपना कमेंट करके चले जाते हैं, क्योंकि ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन में कुछ हासिल नहीं किया, ये वो लोग हैं जीवन में जिनको कभी विश्वास ही नहीं रहा, किसी भी चीज पे विश्वास नहीं रहा। और एक बात बता दूं, समाज में हर तरह के लोग आपको मिलेंगे। इस संसार में जब कोई साइंटिस्ट ने कोई नया आविष्कार किया तो दुनिया ने कहा ये सब फेक है, लेकिन क्या हुआ, दुनिया कहां से कहां पहुंच गई। लोगों ने कहा मैं एक दिन इंसान को हवा में उड़ाऊंगा, लोगों ने क्या किया, उसको छोड़ा क्या। लोगों ने कहा मैं एक तार के जरिए एक देश से दूसरे देश में बात कराऊंगा, लोगों ने विश्वास किया क्या। आज तो तार की भी जरूरत नहीं, लोग हवा में बात कर रहे हैं। जब किसी ने ये अनाउंस किया कि अब तो तार की भी जरूरत नहीं, मैं हवा में बात कराऊंगा, तब लोगों ने कहा ये तो पूरी तरह से पागल हो चुका है। तार की बात तो चलो एक बार समझ में आ गया, लेकिन अब हवा में वो बात कराएगा, ये बात बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है। आज हम सबके पास मोबाइल फोन है, हम लोग हवा में बात कर रहे हैं। तो प्यारे साथियों, इन चीजों को आपको समझने की जरूरत है, ये बात जानने की जरूरत है कि हर जगह एक सिद्धांत काम करता है, हर जगह एक सिस्टम काम करता है। अगर आपकी टीम नहीं चल रही है, अगर आपकी टीम का ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो 100% आपको ये प्रॉब्लम आएगी। और ये प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता रहा हूं, वो चार मानसिक शत्रु हैं जिसकी आपको अपनी टीम को ट्रेनिंग देनी है फर्स्ट डे।
देखिए, जैसे कंप्यूटर हम खरीदते हैं ना, लैपटॉप खरीदते हैं, लैपटॉप लेने के बाद हम लोग क्या करते हैं, लैपटॉप लेने के बाद उसमें हम सॉफ्टवेयर अपलोड करते हैं, राइट। सॉफ्टवेयर लोड करने के बाद उसमें एक चीज डलवाना नहीं भूलते हैं, वो क्या है, एंटीवायरस। क्यों डालते हैं हम एंटीवायरस? ताकि इसके अंदर कोई भी वायरस आए तो वो एंटीवायरस उसको कंप्यूटर को, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को डैमेज ना होने दे, वो उसको पकड़ ले, राइट। इसी तरह से मार्केटिंग में जब आप बिजनेस स्टार्टअप करिए तो आप किसी भी लीडर, किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर को यह बताइए कि जब तुम इस बिजनेस को स्टार्ट करोगे तो तुम्हें चार तरीके से प्रॉब्लम आएगी इस बिजनेस में। अगर तुमने ये चारों प्रॉब्लम को देख लिया, संभाल लिया और ये चारों प्रॉब्लम को संभल गई तो हंड्रेड परसेंट ये बिजनेस में आपको डायमंड बनना है, आपको दौलतमंद बनना है, आपके सपने पूरे होंगे, आप सब कुछ पूछो करोगे। तो क्या वो जानना नहीं चाहेगा वो चार चीजें क्या है? जानना चाहेगा ना। तो जब वो जानना चाहेगा तो पहला आप बता दो, पहला चीज है कि इस बिजनेस को जब आप नहीं सीखे रहोगे, सही से नहीं समझे रहोगे और लोगों से जाके बात करोगे, और आपको मैं बता दूं इस बिजनेस में जब मैंने शुरुआत की तो मेरे सीनियर ने मुझे पहला सजेशन दिया था कि तुम गलती से इस बिजनेस को किसी को नहीं बताओगे और किसी से बात नहीं करोगे, सिर्फ तुम लिस्ट बनाओ VINAY MISHRA, सिर्फ लिस्ट, और उस लिस्ट के लोगों को हमसे मिलाना। लेकिन मैं इतना एक्साइटेड हो गया था, इतना खुश हो गया था, इतना मोटिवेट हो गया था कि मैं खुद को रोक ही नहीं पा रहा था। और मुझे बिना बताए मेरे को भोजन ना पचे, चूंकि इतना बढ़िया फार्मूला जो मेरी गरीबी को खत्म करने वाला, जो मुझे गाड़ी बंगला दिलाने वाला है। मैंने क्या किया, अपने दो चार पांच लोगों को बुलाया और पेपर पे समझाया, तो उन्होंने मुझे देखकर हंसा। उन्होंने कहा फंस गए कि नहीं फंसे? तो मैंने कहा कि इसका क्या मतलब? बोले फंसे कि नहीं फंसे? हमने कहा नहीं, मैंने तो स्टार्ट कर दिया, पैसा भी दे दिया। बोले फंस गए, अब छोड़ दो, अब किसी को फंसाना मत, अब फंसाना मत, फंस गए ना, फंसाना मत। हमने कहा फंसाना मतलब क्या सर? बोले यार तुम समझ लो मेरा पैसा डूब गया, अब कुछ नहीं होने वाला है, ऐसा ना मेरा साला किया था, ऐसा ना मेरा बहनोई किया था, ऐसा ना मैंने कभी किया था। वो दस उदाहरण देते थे, दस एग्जाम्पल। जानते हो क्यों? चूंकि मैं इस बिजनेस में कुछ नहीं जानता था। और जैसे ही जैसे ही ये सारे मैसेज उसने निगेटिव मेरे दिमाग में डाला, मैंने अपने सीनियर से बात करना बंद कर दिया, मैंने अपने सीनियर से मिलना बंद कर दिया, मैंने अपने सीनियर का फोन उठाना बंद कर दिया। अब सीनियर मुझे ढूंढते ढूंढते मेरे घर तक पहुंच गया और जब मुझसे उसने बात की तो मैंने सीधे कह दिया सर मुझसे नहीं होगा। तो उन्होंने पूछा क्यों नहीं होगा? तो मैंने उनको बताया, तो उन्होंने कहा मैंने आपको मना किया था ना, आपने लोगों को क्यों समझाने की कोशिश की? मैंने तो कहा था सिर्फ लिस्ट बनाओ और उस लिस्ट से मुझे मिलाओ, तो आपने ऐसी गलती क्यों की? हमने कहा सर मैं इतना एक्साइटेड, मैं इतना उत्साहित था। उन्होंने कहा क्या बच्चे को स्कूल में दाखिला कराने के बाद क्या विनय जी कभी आप अपने बच्चों को कह सकते हो कि अब तुम बच्चों को पढ़ाओ? हमने कहा नहीं। बोले तो आपने तो भी दाखिला लिया था, स्कूल भी अटेंड नहीं किया, कोई ट्रेनिंग मीटिंग नहीं ली, तो आप समझाने कैसे ले गए लोगों को? ये बात उनकी समझ में आ गई। बोले देखो शारीरिक रूप से आप फिट हो, बड़े हो, लेकिन मानसिक रूप से इस बिजनेस में आज जन्म लिए हो, तो आप इस बिजनेस के बारे में कुछ नहीं जानते। एक वकील अगर आएगा तो वो my life के बारे में कुछ नहीं जानता, और my life वाला बंदा अगर वकील के पास जाएगा तो वकील वाली चीज my life वाला बंदा नहीं जानता हो, चाहे डायमंड हो चाहे क्राउन एम्बेसडर हो।
ये बात समझ में आ गई कि बात तो सौ परसेंट सही कर रहा है। तो पहला आपको ये समझाना है कि अगर आप इस बिज़नेस में सफल होना चाहते हो तो इसमें चार ऐसे सूत्र हैं, चार ऐसे रास्ते हैं, चार ऐसे बाधक हैं, चार ऐसे रोड़े हैं जिनसे आपको फाइट करके आगे बढ़ना है। और ये चार ऐसी बाधाएँ हैं जो आपको आएँगी ही आएँगी। मतलब यहाँ डायमंड, क्राउन डायमंड या टीम कोऑर्डिनेटर कुछ भी बनना है ना, तो ये चार का सामना आपको लाइफ टाइम करना पड़ेगा। वो चार में क्या है? पहला है लोग आपके सामने अस्वीकृति का प्रस्ताव रखेंगे, यानी लोगों को जब भी आप अप्रोच करोगे, कांटेक्ट करोगे, ले आओगे, लोग आपको अस्वीकार कर देंगे, लोग आपको रिजेक्ट कर देंगे। आप हताश मत होइए, आप निराश मत होइए, क्योंकि आपने भी इस बिज़नेस को समझा नहीं है, आपने भी सिर्फ़ शुरुआत की है। तो आपको इस बिज़नेस में ऐसा लोग बोले तो आपको टूटना नहीं है। ये आपको एंटीवायरस डालना है उस डिस्ट्रीब्यूटर के दिमाग में जिसको आप अपना डिस्ट्रीब्यूटर बना रहे हैं, ये ध्यान रखना है। और ये 24 से 48 घंटे के अंदर जब वो बंदा स्टार्टअप कर दे तो ये आपको चारों सॉफ्टवेयर उसके अंदर एंटीवायरस डालने हैं। पहला अस्वीकृति, जिनसे तुम अपनी बात करोगे, जैसे वो बीस लिस्ट बना लिया, आप कहो जाओ विश्वास नहीं आता ना, ये कौन लोग हैं, वो कहेगा अरे ये लोग मेरे ऊपर जो मैं बोलूँगा वो कर डालेंगे। तो आप कह दो आप जाओ इनसे बात करो, और आप देखना ये आपके साथ इस बिज़नेस की शुरुआत नहीं करेंगे, आप पहले ही बता देना। अब वो कहेगा ऐसे कैसे हो सकता है, ये तो मेरे साथ मरने मिटने के लिए तैयार रहते हैं, तो कहते हैं जा बोलो जो कहो वो कर डालूं, ब्लास्ट कर डालूँगा। लेकिन नतीजा यह होगा कि जो आपने कहा वही हुआ। तो उसको भरोसा आपके ऊपर ज्यादा होगा, क्योंकि परिणाम उसको बाद में आया, लेकिन नतीजा आपने पहले बता दिया था, इसका आंसर ये है। तो यहाँ से उसका ट्रस्ट जगेगा, पहली चीज अस्वीकृति। दूसरी चीज, अब उसको बताना कि इस बिज़नेस में जब तुम काम करोगे तो कुछ लोग तुम्हारे साथ व्यापार शुरू करेंगे, तो कहेगा हाँ मेरे साथ तो लोगों ने बिज़नेस शुरू कर दिया। तब आपको बोलना है देखो आपके साथ जो लोग बिज़नेस स्टार्टअप किए हैं ना, जो भी लोग बिज़नेस स्टार्टअप किएँगे, अब इसमें कुछ लोग आपके साथ दो चीजें करेंगे। इस मीटिंग में जब आप लोगों को इनवाइट करोगे, लोगों को बुलाओगे, तो कुछ आएँगे और कुछ नहीं आएँगे। जैसे हमने कह दिया कि यार रवि आना है, यार दिनेश आना है, दिनेश कहेगा हाँ हाँ जरूर आऊँगा, लेकिन नहीं आएँगे। अर्थात एक तो अस्वीकृति किया, दूसरे ने स्वीकार किया कि मैं आऊँगा, लेकिन उसने आपको धोखा दे दिया। क्या दे दिया आपको? धोखा दे दिया, यानी अस्वीकृति कर दिया आपके साथ। अस्वीकृति के बाद उसने धोखा दे दिया, तो आपका दिल टूटेगा ना, आपका दिल टूटेगा ना, कहीं ना कहीं आप हताश होंगे, निराश होंगे, आप दुखी हो जाएँगे। आप कहेंगे यार ये तो कमाल की बात है, ये तो बंदा अच्छा खासा इस तरह से मेरे से भी बोला, इसने दुखी कर दिया मेरे को। कदापि नहीं, उसको बताओ इस बिज़नेस में ये होता है और इस बिज़नेस में नहीं होता, दुनिया के हर व्यापार में होता है। अब आप कहेंगे कैसे?
ये समझने वाली बात है। कैसे? तो ये समझना बहुत जरूरी है। देखिए, हम लोग कपड़ा खरीदने जाते हैं, साड़ी खरीदने जाते हैं, शर्ट खरीदने जाते हैं, कार खरीदने जाते हैं, बाइक खरीदने जाते हैं, लेकिन जो भी खरीदने जाते हैं इसका ये मतलब तो नहीं कि वो जो दिखाता है वही हम ले लेते हैं। या हम फल लेने जाते हैं तो जरूरी थोड़ी होता है हम वही खरीद लेते हैं, या हम सब्जी लेने जाते हैं तो जरूरी थोड़ी तक हम वही ले लेते हैं। हम दस दुकान पे टहलते हैं, हम किसी को कहेंगे कि ये आपका सब्जी ठीक नहीं है, किसी से कहेंगे तुम्हारा कपड़ा ठीक नहीं है, किसी से कहेंगे ये कलर फेंक देगा, किसी से कह देंगे बड़ा मोटा है, किसी से कह देंगे नहीं इसमें बड़ी गर्मी आएगी, राइट। हम तरह तरह की ऑब्जेक्शन बताते हैं, लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी कि उसने दुकान बंद कर दिया। ये सॉफ्टवेयर उसको समझाना है, डालना है, चार चीजें हैं समझना है, एक अस्वीकृति, दूसरा धोखा। यहाँ पर ऐसे ही होगा तो आप हताश निराश नहीं होंगे। बहुत सारे शोरूम, बहुत सारी गाड़ियों को हम लोग लेते हैं, टेस्ट ड्राइव करते हैं, लेकिन नहीं खरीदते हैं, चाय कॉफी भी पीते हैं, नहीं खरीदते हैं। इसका ये मतलब थोड़ी को शोरूम वाला बंद कर देता है। तो ये दो चीजें समझनी है। जैसे आपने उसको समझाया कि लोग मीटिंग में बुला कहेंगे आएंगे, या तुम्हारे घर पर मीटिंग होगी कहोगे आएंगे, लेकिन लोग नहीं आएंगे, तो निराश और हताश मत होना, क्योंकि ये प्रोसेस है। अगर ये हो रहा है तो आप फेल के रास्ते पे नहीं हो, सबको बता रहा हूं। अगर ये आपके साथ हो रहा है तो आप फेल के रास्ते पे नहीं हो, बल्कि आप सही डायरेक्शन में हो, क्योंकि सफलता का रास्ता यहीं से शुरू होता है और यहीं से हर कामयाब और सफल इंसान चलकर, जब मैं ये बिजनेस में ऐसे किया और लोगों ने मीटिंग में नहीं आए तो मेरे सीनियर ने मुझे सीने से लगाया और मेरा कंधा ठोका, शाबाश विनय, शाबाश, इस बिजनेस में तुम बहुत आगे जाओगे। तो मैं हक्का बक्का रह गया कि यार मेरा सीनियर कह रहा है मैं बहुत आगे जाऊंगा, ये कैसे हो सकता है। अरे लोगों ने मीटिंग में कहा, लोग मीटिंग में नहीं आए और मैं कह रहे हैं मुझे बहुत आगे जाना है। तब उन्होंने मुझे कंधे पे हाथ रख किनारे ले जाके कहा, विनय आपको मैंने कहा था मीटिंग में बुलाना, आपने बुलाया? बोले हाँ। उन्होंने कहा इसमें अस्सी टका ऐसे लोग हाल के अंदर हैं जिनको भी कहा था तुम्हारी तरह उनको बुलाना, लेकिन वो उन अस्सी लोगों ने नहीं बुलाया। जानते हो भी नहीं क्यों? हमने कहा क्यों? बोले इनको डर था कि वो लोग नहीं आएंगे। बोले ये सब फेल ओवर लोग हैं, ये अस्सी टका लोग सब फेल ओवर लोग हैं, क्योंकि ये पहले मान लिए हैं कि लोग नहीं आएंगे इसलिए इन्होंने किसी को नहीं बुलाया, आपने बुलाया। इसका मतलब आप इस बिजनेस के सिद्धांत को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। इसका मतलब यह भी नहीं कि इस बिजनेस के जो सिद्धांत, जो पैरामीटर हैं, आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं और उस पर आप चल रहे हैं, अर्थात आप सही डायरेक्शन में हैं। तो मैं आपका पीठ ठोकता हूं, क्योंकि विनय ये बिजनेस में some will do some will want, कुछ आएंगे कुछ नहीं आएंगे, लेकिन आपका काम है show the plan, show the plan, show the plan, show the plan. कभी भी आपको टूटना नहीं है विनय, और कभी भी आप इसको मत मानना कि कोई धोखा तुम्हें दे रहा है, क्या कि धोखा दे रहा है कि मीटिंग में नहीं आया। ये होगा, ये होता था, ये होता है और ये होता रहेगा, इसे कभी रोका नहीं जा सकता। और ये नहीं डायरेक्ट सेलिंग में, ये नहीं कि नेटवर्क मार्केटिंग में, आप यकीन मानिए आप ट्रेडिशनल वालों से भी जाके मिलोगे तो उनके सामने भी यही रेशियो आपको मिलेगा, उनके साथ भी यही ट्रेजेडी होगी। तब मेरे दिमाग में समझ में आया, ओ my God ऐसा होता है क्या? तो उन्होंने कहा जी हाँ, आप परेशान ना हो, माइंड मेकअप कर लिया, चलो ठीक है। एक तो दो चीज समझ में आ गई। हमने बोला सर तीसरी चीज, बोले देखो जब तुम्हारे साथ ये दो होगा ना विनय, तो तुम्हारे जीवन में एक चीज याद रखना, तीसरी चीज जरूर आएगी। हमने कहा वो क्या? बोले उदासीनता। हमने कहा उदासीनता इसका क्या मतलब? बोले यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा हरासमेंट होगा, आपको मन टूटेगा, आप दुखी हो जाओगे, आपका दिल टूटेगा, आपका मन करेगा यार क्या करने का मतलब, ऐसा बिजनेस करने से कोई फायदा नहीं है। आपके अंदर ना ऐसा कॉलनेस आएगा, ऐसी आपके अंदर थिंकिंग थॉट आएगा। तो मैंने कहा यार ऐसा होगा? बोले हाँ। जब मैंने कुछ दिन बिजनेस शुरू किया, काफी लोगों ने मीटिंग में कह के नहीं आए, काफी लोगों ने कहा विनय कल आना पैसा देना, और मैं जब पैसा लेने गया तो लोगों ने पैसा नहीं दिया। तो मैं वाकई उदास हुआ, हताश हुआ, निराश भी हुआ। और एक चमत्कारिक बात बता दूं, मैं ये प्रॉब्लम को लेके अपने सीनियर के पास चला गया। जब मेरा दिल टूटता है ना, चूंकि मैं देखिए जाके कहाँ से चार्ज होता हूँ, अपने अपलाइन से, अपने लीडर से, अपने मार्गदर्शक से। तो जब मेरे जीवन में कोई प्रॉब्लम आती थी तो एक समझदारी ईश्वर की बड़ी कृपा है कि भगवान सदा ऐसे हम पर कृपा दृष्टि बनाए रखे, इतनी सद्बुद्धि दे, इतनी समझ दे कि हम जब भी हताश और निराश होते थे तो हम अपने सीनियर से दूर नहीं होते थे, सीनियर के नजदीक जाते थे। नजदीक जाकर अपनी हताशा, अपनी परेशानी, अपनी प्रॉब्लम, अपनी समस्या उनके सामने बिल्कुल पूरे समर्पित भाव से रख देते थे। और मैं कहता था सर ये हमारी प्रॉब्लम है और मेरे दिमाग में इस तरह की निगेटिविटी चल रही है, आप बताइए मैं क्या करूं। मेरा सीनियर मुझे आधे एक घंटे सुनता था और वो पूछते थे ठीक है विनय, तुम्हारे साथ ये सब चीजें हुई, अब तुम बताओ इसके बाद क्या, तुम्हारे पास क्या विकल्प है? तो फिर बात वही आती थी, सर कोई विकल्प नहीं। बोले इसके बेहतर है कि इसको तुम बर्दाश्त करो और इसकी तैयारी करो। देखो उदासीनता, हताश होना, निराश होना, ये घटना किसके साथ घटी विनय? हमने कहा मेरे साथ। बोले ये बात आपको पता है या आपकी टीम को पता है? हमने कहा सर मेरे प्रोस्पेक्ट थे, नहीं आए तो मुझे पता है, मेरी टीम को कैसे पता होगा, हमने तो टीम को बताया नहीं। बोले लोगों ने कहा था कि मैं आपको पेमेंट दूंगा, ये आपको कमिटमेंट किया था कि आपकी टीम को कमिटमेंट किया था? हमने कहा था नहीं, मुझे कमिटमेंट किया था। बोले अगर उन्होंने आपको कमिटमेंट किया था और वो आपको पेमेंट नहीं दिए तो ये बात आपको पता है कि टीम को पता है? हमने कहा नहीं मुझे पता है। तो बोले पेमेंट देने और ना देने से हताशा और निराशा किसके ऊपर आई? हमने कहा मेरे ऊपर आई। बोले लेकिन इसका असर किसके ऊपर जा रहा है? पूरा तुम्हारे लाइफ पर जा रहा है, पूरे कैरियर पर जा रहा है। क्योंकि अब आप जिससे भी मिलोगे, अगर आप हताश और निराश हो गए तो आपका चेहरा हताश और उदास है, तो आप कभी किसी से उत्साह के साथ बात नहीं कर पाओगे, कॉन्फिडेंस के साथ बात नहीं कर पाओगे, मुस्कुराकर आप बातें नहीं कर पाओगे, क्योंकि अंदर से आप दुखी हो। ये कॉन्सेप्ट दिमाग में समझ में आया। बोले आपको तीसरी बात याद रखनी है कि जिंदगी में, लाइफ में, अपनी टीम में जब भी काम करने जाओगे, किसी भी हालात, किसी भी परिस्थिति के सामने हताश और निराश नहीं दिखो। ये फार्मूला आज आपको वचन देना है विनय। आप एक्साइटेड रहोगे, लगेगा कि दुनिया की पूरी दौलत तुमने जीत ली है। ऐसा लगना चाहिए दुनिया को कि पूरी टीम, पूरा नेटवर्क आपके सुर में सुर मिला रहा है। कभी आपके चेहरे पर शिकन नहीं आनी चाहिए विनय जी। आज ये वादा करो मेरे साथ, आज के बाद आप हताश नहीं होंगे, निराश नहीं होंगे और आप उत्साह और जोश के साथ आगे बढ़ेंगे।
ये एक फार्मूला है, ये एक सूत्र है विनय, ये करना पड़ेगा। और 99% लोग हताश और निराश होते हैं और उनको सही दिशा, सही डायरेक्शन ना मिलने की वजह से वो नेटवर्क इंडस्ट्री में टूट जाते हैं और सही डायरेक्शन में नहीं चल पाते हैं। अतुल जी, आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये मैंने कसम खाया उस दिन से लेके आज तक मैं किसी भी स्थिति परिस्थिति में मैं निगेटिव नहीं होता हूं, मैं हताश नहीं होता हूं, मैं निराश नहीं होता हूं, बल्कि एक नए चैलेंज का इंतजार करता हूं कि नेक्स्ट और कोई चैलेंज आए। क्योंकि अब मेरे तीन चार तीन चीजों की आदत पड़ गई थी। पहला, लोग रिजेक्ट करेंगे, मुझे पता चल गया बिजनेस करके। दूसरा, लोग कह के नहीं आएंगे, बुलाकर पैसा नहीं देंगे, धोखा देंगे, ये पता चल गया। तीसरा, ये दोनों व्यवहार अगर मेरे साथ होगा तो मेरे चेहरे पे उदासी, हताशा, निराशा आएगा, तो मुझे उसका उल्टा करना है, अर्थात एक ध्यान देना है कि मुझे हंसते और मुस्कुराते और एक्साइटेड होके रहना है, गुनगुनाते रहना है, गाना गाना है या डांस करना है। क्यों? क्योंकि आज ईश्वर ने मुझे चैलेंज दिया है, इसको मैं स्वीकार करता हूं। मेरे सामने चुनौती है, मैं इसे स्वीकार करता हूं, लेकिन मैं किसी भी हालात, किसी भी स्थिति, किसी भी परिस्थिति में मैं निगेटिव नहीं होऊंगा, मैं दुखी नहीं होऊंगा, मैं लोगों को दोष नहीं दूंगा। जरूर मुझ में कोई कमी है, मैं इस बंदे को कन्विंस नहीं कर पाया तो प्रॉब्लम उधर नहीं, प्रॉब्लम इधर है। अगर बंदे ने मना किया है तो प्रॉब्लम उधर नहीं, प्रॉब्लम इधर है। तो अपने को सुधारना है, उसको कह के कुछ भी निगेटिव नहीं बोलना है, अपने को ये सेटिस्फेक्शन नहीं देना है, अपने को दोष देना है, भाई क्या प्रॉब्लम है, उसको सही करना है। तो उदासीनता से मैं निकल के बाहर आ गया। जब तीन चीजों को देख लिया तो उन्होंने कहा आखिरी चीज है विनय, याद रखना मेरी बात को, मेरी जिंदगी में याद रखना कि जब चौथी चीज तुम टीम पर काम करोगे, लोगों के साथ काम करोगे, तो जो अतुल रॉयल पंडित जी अभी आप आपने नोट किया ना कि लोग चले जाते हैं या टीम काम नहीं करती, my dear मैं आपको बताना चाहता हूं चौथी चीज यही है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री की। कंग्रेचुलेशंस। क्या है? लोग चले जाएंगे। कैसे चले जाएंगे? उसे कहते हैं वेस्टेज, उसे कहते हैं वेस्टेज। वेस्टेज क्या है? वेस्टेज का मतलब है वो मेरे काम का नहीं है, इसे बोलते हैं क्षय। उदाहरण के तौर पे जब किसी भी बाग से फल तोड़ा जाता है या आप घर में जब कोई सब्जियां आती हैं तो आप देखते हैं उस सब्जियों में आपके घर वाले कुछ चीजों को वेस्टेज निकालते हैं, उसकी पत्ती कटी होती है, उसकी फ्लावर खराब होते हैं, उसमें कीड़े लगे होते हैं, उसमें ये होता है। आप ऐसे चावल छांटते हैं, आप ऐसे दाल निकालते हैं। आप दुनिया में जब कभी भी किसी भी चीज का निर्माण होता है तो प्रकृति ने पहले से चीज सेट कर रखा है, क्षय यानी वेस्टेज। जब आपका एक सूज बनता है, सूज बनता है तो आप कभी देखना या यूट्यूब पर डालना या गूगल पर डालना, सूज बनाने की जो मशीन होती है उसमें एक कच्चा माल लग जाता था, तो उसके नीचे की जो तलवे कटते हैं और बीच बीच के जो मटेरियल निकलते हैं वो क्या होते हैं, वो वेस्टेज होते हैं। और जो काम की चीज होती है वो फिल्टराइज होकर निकल के आगे चली जाती है, राइट। इसी तरह से हमारे फ्रूट हो, सब्जियां हो, जब हम पेटी में मैंगो कभी खरीदने जाएं, कोई भी दुकान के ठेले पे खड़े हो जाएं और जब वो मैंगो से पेटी निकालने लगे, आज मैं गया था जब मैं फ्रूट ले रहा था तो वहां पर मैंने देखा कि करीब उसने एक कार्टून से जब फ्रूट निकाला तो उसमें करीब ढाई से तीन किलो आम सड़े हुए मिले। सड़े बोले तो कोई आधा सड़ गया था, कोई आधा एकदम बेकार हो गया था, राइट, कोई पूरा ब्लैक हो गया था, एकदम मतलब फ्रूट बेकार थे। तो उसने कहा देखिए साहब मैं इतना महंगा आम लेके आया और इसमें ढाई तीन किलो मेरा आम खराब हो गया। इसका क्या मतलब हुआ? वेस्टेज गया ना वहां पे। इसका मतलब यह है कि इस इंडस्ट्री में जब आप काम करोगे तो जो व्यक्ति अपने आप को तैयार नहीं करेगा, इस फार्मूले पर नहीं चलेगा, यहाँ के एथिक्स को नहीं मानेगा, इसके सिद्धांत को नहीं करेगा, इंप्लीमेंट ही नहीं करेगा, तो सौ प्रतिशत एक दिन उसको इस सिस्टम से बाहर जाना है। और उसको लगता है कि मैं चला गया बाहर, और लोगों को लगता है कि वो चला गया बाहर, लेकिन आज मैं आपको बताना चाहूंगा सिस्टम उसको बाहर कर देता है। ये सिस्टम ही उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। कभी भी इस इंडस्ट्री में कोई भी आदमी बाहर नहीं जाता, बल्कि सिस्टम उठाकर उसको बाहर फेंक देता है, क्योंकि वो फिट नहीं है बंदा, वो अपने आप को परफेक्ट बंदा यहाँ पे सेट नहीं कर रहा है, इसलिए वो यहां से बाहर चला जाता है। तो याद रखना है अतुल जी, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस इंडस्ट्री में चार मानसिक शत्रु हैं, इन चारों की आपको तैयारी करने की जरूरत है, आपको अपनी टीमों की तैयारी करने की जरूरत है, इसका बेहतरीन वर्कशॉप लेना है कि ये कैसे चार तैयार हो। मैंने आपको जो चीजें बताई वो मैक्सिमम पंद्रह बीस मिनट के अंदर मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की, लेकिन इन चारों पर मैं कम से कम बात करता हूं, कम से कम बात करता हूं तो चार घंटे बात करता हूं, और मुझे आज के सेशन में दो ही घंटे बात करना है। तो मैंने आपको मेन टॉपिक बता दिया, फिर से एक बार दिमाग में सेट करिए। अस्वीकृति, ये आपको अपनी टीम के अंदर इंस्टॉल करना है। दूसरी चीज धोखा, उनको इंस्टॉल करना है। तीसरी चीज उदासीनता, यानी उनको हताशा और निराशा। और चौथी चीज है क्षय, यानी आपकी टीम टूटेगी, लोग आपके साथ जाएंगे और वो जाना भी चाहिए। वेस्टेज होता ही है। हम अपने टेलर को कहते हैं भैया सूट सिलना है, इतने मीटर कपड़ा मांगता है, और जब मैं देता हूं तो जो काम की चीज होती है वो सूट का पीस निकालता है, बाकी वेस्टेज कपड़े सब फेंक के बाहर कर देता है, वो अपनी जरूरत का नहीं होता। My dear, wastage और लॉस ये होता था, ये होता है और ये होता रहेगा। हर इंडस्ट्री में होता है, बड़ी बड़ी फैक्ट्री, बड़े बड़े ट्रेडिशनल बिजनेस में होता है, तो अपने साथ भी होगा। लेकिन कभी भी आपको इस पर फोकस नहीं करना है, आपको क्वालिटी पीपल पर फोकस करना है। आपके साथ जो लोग हैं उन पर फोकस करना है, जो चले गए उन पर फोकस नहीं करना है, जो टूट गए उन पर फोकस नहीं करना है, जो बने हुए हैं और जो भविष्य में आने वाले हैं आपको उस पर ध्यान देना है। ये हमेशा आपको ध्यान रखना है। और अगर आपने सिस्टम से एजुकेशन डेवलप करना शुरू कर दिया तो मेरा आपसे कमिटमेंट है कि आपकी टीम टूटना बंद हो जाएगी। आप हंड्रेड परसेंट टीमों को एजुकेट करिए, टीमों को समझाइए, हंड्रेड परसेंट हिस्ट्री खड़ी हो जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, राइट। सो my dears, मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहूंगा।
कैसे इस बिज़नेस में एक बड़ी अच्छी बात अभी विकास जी ने बड़ी अच्छी टाइप किया है, हमारे राफेल स्टार क्रिएटर साहब ने, कि आप बिज़नेस से लोगों के अंदर कैसे बिलीव दिलाएँ, राइट? कैसे बिलीव आप दिला सकते हैं, कैसे उनको आप बिलीव में ले सकते हैं, उनको विश्वास कैसे जीत सकते हैं। देखिए, विश्वास का जीतना बड़ा ही सरल और बहुत ही सहज होता है। जब आप कभी भी किसी को मदद करते हैं तो वहाँ आप विश्वास जीतते हैं। आपकी भावनात्मक जो एक भावना है, जो आपकी फीलिंग है, जब आप किसी की सच्चे मन से हेल्प करते हैं तो आप वहाँ पर विश्वास जीतते हैं। जब कहीं स्वार्थ रखकर किसी की मदद करते हैं तो वहाँ आप अविश्वास जीतते हैं। ये आप अपने अंदर देखिए, लोगों ने कहा है, आपको मैं बता दूँ कि मन ही देवता, मन ही ईश्वर, मन से बड़ा न कोई, मन उजियारा जब जब फैले जग उजियारा होए। तो आपके अंदर का जो मन है, अंतरात्मा आपकी जो मन है, उसको जरा एक बार झांक कर देखिए कि हम लोगों में विश्वास कैसे क्रिएट करें। अभी मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, विश्वास एक ऐसी चीज है जो एक दिन में नहीं बनती। बहुत बड़ी चीज आपने बोली है। पहले हम जीतते हैं लोगों का ट्रस्ट, भरोसा। विश्वास लोग शादी करने के बाद ना, शादी करने के बाद बीवी पे नहीं कर पाते, और शादी करने के बाद बीवी ना पति पे विश्वास नहीं कर पाते। सिर्फ एक भरोसा होता है और उसको शक होता है, उसके फोन को देखता है, हस्बैंड पत्नी को वॉच करता है, पत्नी हस्बैंड को वॉच करती है। अविश्वास है वहां, विश्वास नहीं है। विश्वास एक बहुत बड़ी चीज है जिसमें टाइम लगता है, ये टाइम टेकिंग पॉलिसी है। हम विश्वास को तुरंत नहीं जीत सकते, हाँ, लेकिन उसका भरोसा जीत सकते हैं। हम उसका भरोसा जीत सकते हैं। हम उसका भरोसा कैसे जीतें, उसके लिए क्या तरीका है? उसका पहला तरीका यही है कि हम उसके बारे में बात करें, उसकी जिंदगी के बारे में बात करें, उसकी प्रॉब्लम के बारे में बात करें, उसके लाइफ के बारे में बात करें, और उसकी जो प्रॉब्लम, उसकी जो लाइफ है, उससे कैसे निकल सकता है सामने वाला, कैसे उसे निकाला जा सकता है, उस पर बात करें। अगर आप कभी भी किसी भी इंसान को डूब रहा हो, एक एग्जाम्पल समझो, डूब रहा हो पानी में, और आप पानी में कूद कर आप उसकी जान बचाते हैं, तो आप पर विश्वास करेगा या नहीं करेगा? करेगा। कोई भी आदमी भटका हुआ है और उसे सही रास्ता आप दिखा देते हैं और वो उस रास्ते पर जाकर उस लक्ष्य को पा जाता है और आपका नंबर उसके पास है, तो आपको धन्यवाद देगा कि नहीं देगा? जरूर देगा। इसका क्या मतलब है, मुझे आप बताइए, इसका क्या मतलब है? आपने उसका क्या जीता? विश्वास से जीता। कब जीता? जब आपने पूरी ईमानदारी से, निस्वार्थ भाव से आपने उसे सही दिशा, सही डायरेक्शन दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये समझना आपके लिए बहुत जरूरी है कि बिलीव एक बहुत बड़ी चीज है, विश्वास बहुत बड़ी चीज है जो तुरंत नहीं बनेगी, इसमें टाइम लगेगा, लेकिन हाँ ट्रस्ट हम जीत सकते हैं। विश्वास एक बड़ी चीज, फिर मैं कह रहा हूं विश्वास बहुत बड़ी चीज है, ट्रस्ट आप जीत सकते हैं। भरोसा पहले आपको जीतना है, भरोसे को विश्वास में बदला जा सकता है।
और वो टाइम टेकिंग है, वो आपको दो बार, चार बार, दस बार आजमाता है, तमाम जगहों से आजमाता है, फिर जाके वो आप पर अटूट विश्वास करता है, आप पर आंख मूंद कर विश्वास करता है, आपके हर निर्णय पर उसको अटूट विश्वास होता है कि आपने जो निर्णय लिया वो सही है। वो कभी प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाता है, लेकिन पहले वो ट्रस्ट करेगा, बाद में बिलीव आएगा। तो ट्रस्ट और बिलीव एक बड़ी डेफिनेशन की चीज है। तो विकास जी, एक दिन में बिलीव नहीं आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज आपको एक बात और समझना है, एक साहब ने और लिखा है कि शुरुआत कैसे करें। ये हमारे मोहम्मद वजीर साहब ने लिखा कि शुरुआत कैसे करें। देखिए, शुरुआत करने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका होता है बिजनेस में भूमिका तैयार करना। हम लोग जब बिजनेस में जाते हैं ना, तो हम सीधे माई लाइफ का नाम लेते हैं। माई लाइफ का अगर आपने नाम ले लिया या कंपनी का नाम ले लिया या व्यापार का नाम ले लिया, वहां पे हम सबसे बड़ी गलती कर जाते हैं। हमें जब भी किसी से शुरुआत करनी है, सबसे पहले उसकी जिंदगी से शुरुआत करनी है, उसकी पर्सनल लाइफ से शुरुआत करनी है। इसे कहते हैं भूमिका बनाना। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर मान लीजिए वो एक कर्मचारी है, मैं मानता हूं वो एक कर्मचारी है, और वो कर्मचारी हो सकता है प्राइवेट में हो सकता है गवर्नमेंट जॉब में हो। तो मैं उससे ऐसे सवाल करता हूं, अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूं, अभी मेरी रिसेंटली एक साहब से बातचीत हो रही थी, तो मैंने उनसे खुद ही ऐसे सवाल कर दिया कि भाई साहब, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस दुनिया में पैसा कमाने के कितने रास्ते हैं? तो वो सोचने लगे, सोचकर उन्होंने ऐसा लगा कि बहुत बहुत सारे रास्ते हैं, तो उन्होंने मुझे आठ दस रास्ते, बारह रास्ते बता दिए। तो मैं ऐसे पेन पे नोट करता गया, नोट करता गया, नोट करता गया, और वो मुझे देख रहे थे। तो मैंने कहा भाई साहब ये कहाँ आता है, ये कहाँ? ओवरऑल पूरा घुमा कर अगर बात किया गया तो पता चला पैसा कमाने का मात्र तीन रास्ता है। पहला रास्ता है सरकारी नौकरी, जिसे जो ज्यादातर वरीयता देते हैं, इस देश का नागरिक वरीयता देता है, लाइक करते हैं। दूसरा है प्राइवेट नौकरी, और तीसरा है बिजनेस। पूरे समाज में पैसा कमाने का जो रास्ता है वो तीन रास्ता है, सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी और व्यापार, राइट। अब चौथा हमारे पास एक चीज हो गई है, वो क्या है? प्रोफेशन, राइट। हमारा एक प्रोफेशन भी हो गया कि हमारा एक प्रोफेशन है, हम सीए हैं, हम आर्किटेक्ट हैं, राइट। लेकिन घुमा के अगर उसको भी देखेंगे तो बिजनेस में ही कन्वर्ट हो जाता है, हम प्रोफेशन को भी बिजनेस में ही तब्दील कर देते हैं। तो तीन ही दायरे आते हैं। तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल। तो हमने उनसे कहा कि तीनों क्यों पाना चाहते हैं, क्या हासिल करना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा पैसा कमाने के लिए। तो मैंने लिख दिया वेरी गुड, दौलत के लिए। और तो उन्होंने कहा कि बस नाम के लिए। तुमने लिख दिया नाम। हम कहे और?
तो उन्होंने कहा बस यही दो चीजें तो मिलती हैं। तो उसमें मैंने चार चीजें दिखाई। एक दिखाया मैंने नाम, कि लोग नाम कमाते हैं। दूसरा मैंने दिखाया दौलत के लिए, दौलत कमाते हैं। तीसरी चीज मैंने कही कि वो ये चाहता है कि रिकॉग्निशन हो, उसका मान हो, सम्मान हो, समाज में लोग जाने, लोग उसको पहचाने। तो उसने कहा हाँ हाँ ये तो बिल्कुल लोग चाहते हैं। फिर मैंने कहा इसीलिए लोग विधायकी लड़ते हैं, सांसदी लड़ते हैं, मंत्री बनते हैं, क्योंकि उसके लोग पैसा करोड़ों अरबों रुपए खर्च करते हैं अपने नाम के लिए। और चौथी चीज होती है सुरक्षा, भविष्य की सुरक्षा, अर्थात उनका फ्यूचर सेफ हो, उनकी जनरेशन सुरक्षित हो, और वो जो जिंदगी, जो लाइफ अपने बच्चों को दे दें वो मेंटेन रहे फ्यूचर में, ऐसा वो चाहते हैं। बोले राइट, बिल्कुल सर। हमने कहा अगर आपको ये चारों चीजें हासिल करनी है, quality money, quality time, recognition and future security, ये चारों चीजें आप कहां से हासिल करेंगे? इन तीनों में आप ऑप्शन दो। तो उन्होंने लास्ट में एक ऑप्शन दिया कि ये चीज तो अगर पॉसिबल है तो बिजनेस में पॉसिबल है। तो मैंने उनको दिखाया कि बिल्कुल सही कहा आपने, बिजनेस में पॉसिबल है। तो मैं उनको एक चीज बताया कि बिजनेस जो राजदूत गाड़ी बाइक बिकती थी, क्या वो बिजनेस नहीं था? बोले था। हम कहे आज है? बोले नहीं है। हम कहे जो फ्यूजी, फ्यूजी फिल्म बनती थी, जो कोडक की फिल्म आती थी, रील वाली फिल्म जब हम लोग फोटोग्राफी कराते थे, फिर वो धुल कर आती थी लैब से, क्या आज वो इंडस्ट्रियां हैं, वो फैक्ट्रियां हैं या वो कारोबार है? बोले नहीं, बंद हो गया। हम कहे क्या वो बिजनेस नहीं था? बोले था। हम कहे फिर वो कहाँ चला गया? तो वो सोच में पड़ गए। हमने कहा जो लमनेटा आई थी क्या आज वो है? बोले नहीं है। हम कहे कहाँ चला गया? बोला वो मार्केट से गायब हो गया। हम कहे क्यों गायब हो गया? वो सोच में पड़ गए। हमने कहा एक जीप टार्च आती थी, जीप बैटरी आती थी, क्या आज मार्केट में है? बोले नहीं है। हम कहे कहाँ चला गया? मार्केट से आउट हो गया। हमने क्यों ना आउट हो गया? तो उन्होंने कहा विनय जी आप कहना क्या चाहते हो? हम कहे देखिए औद्योगिक युग जो चल रहा है, ये औद्योगिक युग जो चल रहा है, यहां पर आपका व्यापार कब फ्लॉप हो जाए कोई नहीं जानता, कब आपका भविष्य अंधकार में चला जाए कोई नहीं जानता, चाहे जितना बड़ा वो ब्रांड ही क्यों ना हो। क्योंकि आप सबके सामने ये किसी ने सोचा भी नहीं था कि एक टाइम ऐसा आएगा कि हम फोटो क्लिक करेंगे और हमारे चिप में आएगा और उसको हम जो चाहेंगे रखेंगे या सिलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। पहले एक फोटो बनवाने के लिए हमें महीनों पंद्रह दिन लगते थे, एक प्रोसेस के साथ वो काम होता था और तब जाके हमारा फोटो आता था, और जो फोटो आ जाए चाहे वो खराब हो या अच्छी, हमें सबका पैसा देना पड़ता था। आज क्या है? आज ऐसा ऑप्शन नहीं है। हर फोटोग्राफर कहता है आइए फोटो सेलेक्ट करिए, जो सेलेक्ट करेंगे वही बनाऊंगा, बाकी डिलीट कर दूंगा, राइट। तो आप सोच के देखिए वो पुरानी ओल्ड चीजें चली गई ना, तो क्या ऐसे बोलते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब औद्योगिक युग का जमाना नहीं है, अब IT sector का जमाना आ चुका है। जो औद्योगिक युग में फंस गए वो जिंदगी में वहीं फंसे रह जाएंगे और जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे। जो IT sector को समझेंगे, इंफॉर्मेशन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को जिनको इंफॉर्मेशन आएगा, वही जिंदगी में इतिहास रच देंगे। सो माय डियर फ्रेंड्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बिजनेस की कैसे शुरुआत करना है, लोगों को कैसे बिजनेस बताना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है भूमिका। जब आप ये चार बातें बताते हैं तो आदमी सीरियस हो जाता है। वो आदमी कुछ भी कर रहा हो, चाहे वो किसी प्रोफेशन में हो, चाहे वो दुकान का काम करता हो, चाहे जॉब का काम करता हो, वो वेरी सीरियस हो जाएगा। और जब वो सीरियस हो जाए तो आपसे उससे पूछिए कि आप मुझे बताइए ये चारों के चारों कहाँ दिखाई देते हैं।
तो कहीं ना कहीं पे उसे दिखाई देगा कि यार यहाँ तो पैसा है, नाम है, लेकिन भविष्य नहीं है। और उससे पूछना, चलो अगर ये व्यापार चल भी गया, तीनों चीज आपको मिल गई, रिलायंस की तरह, टाटा की तरह, तो मुझे एक बात बताओ, इसके लिए नेशनल लेवल पे ब्रांड बनने के लिए पैसा चाहिए? बोले हाँ। कंपटीशन है? हाँ। रिस्क है? हाँ। यदि आपको ऐसा बिजनेस मिले जहां पे ना तो रिस्क हो, कोई भी रिस्क ना हो, और आपके पास नाम भी हो, पैसा भी हो, भविष्य की सुरक्षा भी हो और समय की आजादी भी हो। वो पूछता है यार ऐसे कैसे हो सकता है? और तब आप उसे दिखाते हैं कि आइए हम बात करते हैं दुनिया के महानतम अवसर के बारे में, जिसे आज देश भर में बहुत हजारों लाखों लोगों ने अपना लिया है और उनकी जिंदगी में एक क्रांतिकारी परिणाम आया है। और ये चारों चीजों पर आज इनका विजय हो चुका है, जिसका नाम है मिस्टर मुबीन मोहम्मद, दूसरा नाम है मिस्टर राजेश यादव, तीसरा नाम है मिस्टर दयालन, अगला नाम है मिस्टर सुनील सागवरकर, अगला नाम है मिस्टर बाबू तोमस, अगला नाम है मिस्टर किशोर अहिरे, अगला नाम है मिस्टर अश्विनी शर्मा, अगला नाम है मैडम मृणाल पंसलकर, अगला नाम है मिस्टर हर्षवर्धन, अगला नाम है मिस्टर दीपक बजाज, अगला नाम है, आपने अगले को गिनती गिनाना शुरू कर दिया, डायरी दिखाना शुरू कर दिया, उसकी बायोग्राफी दिखाना शुरू कर दिया, उसको फोल्डर पलट पलट कर आप उसकी सक्सेस के बारे में दिखाना शुरू कर दिया, उसको वीडियो दिखाना शुरू कर दिया कि देखिए आज मैं इनके बारे में चर्चा कर रहा हूं आपसे, लेकिन ये व्यक्ति मुझे नहीं जानता, ये दीपक बजाज जी हैं, ये मुझे नहीं जानते हैं, ये मैडम मृणाल पंसलकर जी हैं, मैं उन्हें जानता हूं, लेकिन ये मुझे नहीं जानती हैं। और आपको पता है इनकी इनकम कितनी है? आप सबको मालूम है कि नहीं मालूम है? आपको मैं सबको बताना चाहूंगा, सवा दो सौ करोड़ का कल मुझे मेरे ही टीम के एक डिस्ट्रीब्यूटर ने मुझे स्क्रीनशॉट दिखाई, सवा दो सौ करोड़, मतलब आप समझ पा रहे हैं, दो सौ करोड़ प्लस पच्चीस लाख का बिजनेस इक्वल हो चुका है। वो भारत की पहली ऐसी लेडी हैं जो आठ सालों से लगातार हर हफ्ता आठ लाख चालीस हजार मिनिमम पाती है। आठ सालों से लगातार हर महीना पाती हैं, सिर्फ इस निर्णय के लिए कि ये बिजनेस मैं कर सकती हूं। जब आप ये लोगों को आप पहले दिखाते हैं, शुरुआत आपको भूमिका से करनी है और यहीं से उसका ट्रस्ट जीता जाता है। और आप उसको कुछ वीडियो दिखाते हैं, कुछ मेगा प्रोग्राम की चीजें दिखाते हैं, फिर वो मानसिक रूप से तैयार होता है कि यार ये बिजनेस तो बड़ा है, लोग इस बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, हम करें ना करें लोग कर रहे हैं, और तब वो इस बिजनेस के बारे में सोचने के लिए तैयार होता है और वो बिजनेस को समझने के लिए भी तैयार होता है। फिर वो इंटरेस्टेड हो बिजनेस को समझने के लिए, इतना सब करने के बाद भी तब आप प्लान प्रेजेंट करें, और अगर वो नहीं इंटरेस्टेड हुआ इतने के बाद भी, तो कृपया आप अपना लैपटॉप बंद करें, अपना लिटरेचर बंद करें, अपना प्लान बुक बंद करें, अपनी डायरी बंद करें और उनसे कहें बहुत बहुत धन्यवाद सर, आ, मैं फिर आपसे मिलूंगा, आपसे मिलकर बेहद खुश हुई। मुझे लगता है कभी आपको इस बिजनेस की जरूरत नहीं है, जब आपको आवश्यकता हो, ये मेरा विजिटिंग कार्ड है, प्लीज आप ये हमारा विजिटिंग कार्ड रख लीजिए और आप प्लीज मुझे कॉल करिएगा। जब आपको आवश्यकता हो मैं आपके साथ खड़ा मिलूंगा और मैं आपको इस बिजनेस के लिए भरपूर मदद करूंगा। बाकी अगर आप बुरा ना माने तो क्या मैं बीच बीच में कभी आपसे कॉल कर सकता हूं, आपसे बातें कर सकता हूं? बंदा बोलेगा यस, तो बीच बीच में आपको कॉलिंग करना है और आपको उनसे बातें करते रहना है। बस इतना छोटा सा काम है। आप जो कहते हो लोग मुझे रिजेक्ट करते हैं, लोग मुझे सुनते नहीं ना, इसके जिम्मेदार हम और आप हैं, तीसरा नहीं है। इसके जिम्मेदार हम और आप हैं। हमने आपने क्या गलती कर दी? सबसे बड़ी गलती एक ही कर दी, वो क्या? हमने उससे कुछ नहीं पूछा, हमने उसे इंटरेस्टेड नहीं किया, मैंने उसे गर्म नहीं किया, मैंने उसको मानसिक रूप से तैयार नहीं किया, और हम प्लान देना शुरू कर देते हैं बिना कुछ समझे, बिना कुछ जाने। सॉरी सर, यही हमारी सबसे बड़ी गलती है। तो मुझे पूरा विश्वास है मोहम्मद वजीर साहब आपको हमारी बात जरूर समझ में आई होगी। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ी बात है सर, बड़ी अच्छी बात कही कि अभी विकास जी ने कहा कि बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कुछ आज के जो जमाने के कुछ लोग हैं उन्हें कैसे ये समझाएं कि इसमें कैरियर है। देखिए मित्रों, मैं आज आपको एक बात बताना चाहूंगा। सबसे बेस्ट तरीका होता है प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। हर पढ़ा लिखा समझदार आदमी रिकॉर्ड मांगता है। आज वो हवा में कोई भी बात सुनना नहीं चाहता है। तो आप किसी को प्रमाण देने के लिए आप हमसे मत पूछिए, आप उस आदमी से पूछिए कि उसे इस बिजनेस पर विश्वास है या नहीं है। अगर वो कहता है विश्वास है तो उसे किसी प्रमाण की जरूरत नहीं। अगर वो कहता है कि मुझे इस पर विश्वास नहीं है तो आपको मुस्कुरा कर ये पूछने की जरूरत है कि आपको किस चीज पर विश्वास है। हम आपको इस बिजनेस से रिलेटेड, लीगल माई लाइफ से रिलेटेड क्या चीज आपके सामने प्रस्तुत करें जिससे आपके अंदर विश्वास पैदा होगा, आपको यकीन आएगा। ये बात उससे पूछो, उससे पूछो। और अगर वो पूछता है या कहता है, समझदार है, जानकार है, तो कहेगा आपसे, पक्का कहेगा हमको आईटीआर चाहिए, या वो कह देगा हमें फार्म सोलह ए चाहिए, या वो आदमी कह देगा हमें छब्बीस ए एस चाहिए। तीन में से कोई भी एक चीज बोलेगा। अगर पढ़ा लिखा बंदा समझदार आदमी है, वो कभी आपसे बैंक अकाउंट स्टेटमेंट नहीं मांगेगा। वो आपसे आईटीआर मांगेगा या फार्म सोलह ए मांगेगा या छब्बीस ए एस मांगेगा। और जो भी मांगे आप अपने टॉप सीनियर लीडर का रिकॉर्ड निकाल के दिखा दें। यहां पे कुछ सावधानियां हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा। जब वो रिकॉर्ड मांगे, अगर सपोज that उसकी वेतन पच्चीस हजार रुपए महीने की है, तो गलती से भी उसको पच्चीस लाख का फार्म सोलह ना पकड़ाएं।
अगर वो पच्चीस हजार महीना कमाता है तो इसका मतलब कितना इनकम हुआ उसका साल का? साढ़े तीन लाख, राइट। तो जब उसने कमाया तीन लाख या साढ़े तीन लाख, अगर आप देखेंगे तो बारह महीना होता है, पच्चीस हजार के हिसाब से देखा जाए तो तीन लाख रुपए महीना होता है। तो उसको मैक्सिमम जो इनकम टैक्स पेपर दिखाना है, फॉर्म सोलह या छब्बीस एस, छह लाख का दिखाना, क्योंकि वो तीन लाख कमा रहा होता है और उसको छह लाख पर विश्वास हो जाता है। आप क्या करते हो, तीन लाख वाले बंदे को आप तीस लाख का आईटीआर दिखाते हो, तीस लाख का फॉर्म सोलह दिखाते हो, छब्बीस एस दिखाते हो, उसे उस पर विश्वास नहीं होता, और विश्वास होता है तो उसको अपने आप पर विश्वास नहीं होता कि मैं इसे कर सकता हूं या मेरा भी ये पोजीशन हो सकता है। लेकिन तीन लाख वाले को छह लाख दिखाते हो तो उसको हजम हो जाता है, लेकिन तीन लाख वाले को तीस लाख का चीज दिखाते हो तो उसको हजम नहीं होता। इसलिए आपकी प्रोस्पेक्टिंग यहाँ पे आपके यहाँ से निकल जाती है, क्योंकि आपको ये पता ही नहीं होता किसको कितना वजन की चीज देनी है। तो आज से ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है कि विश्वास हम नहीं दिला सकते, विश्वास आप नहीं दिला सकते। जब आपको ये पता चला कि उसको इस बिजनेस में कैरियर नहीं दिखता तो उससे पूछो कि कैरियर के लिए आपको क्या रिकॉर्ड चाहिए। जो रिकॉर्ड वो चाहता है वो रिकॉर्ड आप उसको दे दो। जिस कैरियर की बात करता है आप उससे बोलो कैरियर क्या है। अगर आप कैरियर की बात करोगे, फ्यूचर की बात करोगे, तो क्या है कैरियर? कैरियर यही है साहब, कल किसने देखा है कैरियर? आप देखोगे कोविड नाइनटीन में क्या हुआ, आपके बगल का एक बत्तीस साल का लड़का जो जॉब कर रहा था वो चला गया, ये है कैरियर। अब बत्तीस साल का लड़का जो पंद्रह साल से जॉब कर रहा था या दस साल से जॉब कर रहा था और आज वो चला गया कोविड नाइनटीन में, क्या उसके परिवार को वेतन मिलेगा? क्या उसके परिवार को वो कंपनी नौकरी पे रखेगी? उसकी बीबी को रखेगी? उसके बच्चे को रखेगी? उसके माँ बाप को रखेगी? आप कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि उसकी माँ बीटेक थोड़ी है, उसका पिता बीटेक थोड़ी है, उसका बेटा या उसकी वाइफ बीटेक थोड़ी है। बीटेक तो वो किया हुआ था ना, इंजीनियर था वो, लेकिन चला गया, तो करियर उसका कहाँ रहा? इस कोविड नाइनटीन ने विकास जी दुनिया को बहुत सबक दे दिया है, बहुत कुछ सिखा दिया है। लेकिन ये आपके पास, इसे बोलते हैं, हमेशा याद रखना है, इसे क्या बोलते हैं, समझ पा रहे हैं क्या बोलते हैं आप इसे? प्रेजेंट ऑफ माइंड। आप जब किसी से बात करें तो आपका माइंड उस प्रेजेंटेशन जब आप वो बंदा कर रहा है तो उस समय प्रेजेंट ऑफ माइंड आपका कितना स्ट्रांग है, और इसके लिए आपको एजुकेशन लेने की जरूरत है, तैयारी करने की जरूरत है कि उस समय आप उसको सही जवाब दे पाए, सही मार्गदर्शन दे पाए, सही चीज उसे बता पाए। और जब आप उसे चीज बताते हैं तब उसको एक बंदे को समझ में आ जाता है कि ओके ऐसी। आप उनको बताइए। अभी एक डॉक्टर साहब थे, अमेरिका से डॉक्टरी करके आए थे, अभी मात्र इलाहाबाद में उनको तीन साल प्रैक्टिस करते हुआ था।
और उसके लिए उनके पिता ने उन पर कम से कम एजुकेशन में डेढ़ करोड़ रुपया खर्च किया था। कम से कम डेढ़ करोड़, मे भी तीन करोड़। कम से कम डेढ़ करोड़ का एजुकेशन कराने के बाद तीन साल मात्र वो लड़का प्रैक्टिस किया और कोविड पॉजिटिव हो गया और वेंटिलेटर पर चला गया, लौट कर वापस नहीं आया। ये है उस बच्चे का कैरियर, ये है उसका फ्यूचर। आप किस कैरियर की बात कर रहे हो, आप किस फ्यूचर की बात कर रहे हो, किस भविष्य की बात कर रहे हो? लेकिन आप, आप जानना चाहते हो ना मेरे यहाँ करियर क्या है? ये देखिए, ये है मिस्टर सीजन नायर और उनकी वाइफ है यमुना नायर। ये देखिए, ये है बिमल सरीन, इनकी वाइफ फला। ये देखिए, ये पीवी अशोकन, इनकी बेटी ये फला। ये देखिए, आज, आज माई लाइफ में सैकड़ों ऐसे घरों के उदाहरण हैं जब उनके लोग इस बिजनेस में काम कर रहे थे और उनकी आमदनी पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास लाख, दो लाख, दस लाख था। आज उनके परिवार में बीस लाख, पच्चीस लाख, तीस लाख, पैंतीस लाख, चालीस लाख अभी भी जा रहा है जब वो यहाँ नहीं है। और ऐसे भी कुछ लोग हैं जो कोविड में चले गए। अभी हमारे इंडिया शॉपी के फ्रेंचाइजी ओनर ज्ञानेश जी एक्सपायर हो गए, राइट। पूरा बिजनेस, पूरा फ्रेंचाइजी वही संभालते थे, वो चले गए। लेकिन आप देखो ज्ञानेश जी चले गए तो ये फ्रेंचाइजी उनसे खत्म नहीं की गई, उनका परिवार, उनका कैरियर खत्म नहीं हुआ, तबाह नहीं हुआ, रोड पे नहीं आया। वो फ्रेंचाइजी उनकी पत्नी संभाल रही है और उनकी धर्म पत्नी के नाम सब कुछ हो गया। ये है हमारे यहाँ का कैरियर कि आज उनके पति ने पांच साल आठ साल मेहनत किया है तो उन उसी छतरी के नीचे उनकी पत्नी आगे आकर थोड़ी पढ़ी लिखी थी, आके संभाल लिया उन्होंने कारोबार। अगर नहीं संभालती तो वहां कोई कर्मचारी रख के करवाया जाता, लेकिन वो चीजें उनसे छीनी नहीं गई, वो एज it is बरकरार हैं। ये है कैरियर। विकास जी, आपको इससे बड़ा प्रमाण क्या चाहिए, इससे बड़ा रिकॉर्ड क्या चाहिए? और आपको क्या पूरे देश को इससे बड़ा रिकॉर्ड क्या चाहिए? और जाए पता कर ले कोई भी आदमी माई लाइफ परिवार के बारे में कि यहाँ पर एक बार कोई भी आदमी कनेक्टेड हो गया तो उसका भविष्य, उसका कैरियर सुरक्षित है। जब ज्ञानेश जी थे तो फ्रेंचाइजी से उनको डेढ़ लाख, दो लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, एक लाख महीना आता था। और आज भी कोई जाके देख ले उनके घर में एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख महीना आ रहा है। आज भी इस लॉकडाउन पोजीशन में भी आ रहा है भाई। ये है हमारे यहाँ का कैरियर, ये है हमारे यहाँ का भविष्य, ये है हमारे यहाँ का फ्यूचर। ये फ्यूचर आपको दिखाई दे रहने दे, हमें बाखूबी दिखाई देता है। तभी तो मैं सोलह साल से इस मैनेजमेंट का दामन पकड़ा हूं, तभी तो मैं सोलह सालों से इसी मैनेजमेंट के साथ जीने मरने का कसम खा रखा है। क्योंकि ऐसे ईमानदार ऑनेस्ट कंपनी मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखी है कि जो अपनी कथनी और करनी में क्षमता रखती हो। हम सौभाग्यशाली समझते हैं जो इतने बड़े ग्रेट मैनेजमेंट के साथ है, इतनी बड़ी इंडस्ट्री के साथ काम कर रहे हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, बहुत अच्छा सवाल था आपका विकास जी। तो आप इन चीजों को लोगों को एक्सप्लेन करिए और लोगों को बताइए कि इससे बेस्ट फ्यूचर और करियर नहीं हो सकता। अब लोग पूछते हैं कि यहाँ हमारे ना रहने के बाद भविष्य कैसे सुरक्षित है, तो आप उनको बताइए ठीक उस तरह से जैसे हम आम का पेड़ लगा देते हैं और आम का फल जब फलने लगता है और हम दुनिया से चले जाते हैं तो मेरे ना रहने के बाद भी वो आम का फल फलना बंद नहीं होता, वो हमारे बच्चों को देता ही रहता है। उसके छांव तले हमारे बच्चे रहते हैं तो ठंडक मिलती ही मिलती है, वहां का फल फूल उन्हें नसीब होता ही होता है। उसी तरह से हमारा माई लाइफ का एक ऐसा वृक्ष है जिसे आप डेवलप कर देते हो तो आपके नीचे की जो जड़ें क्रिएट होती हैं, जो टीमें क्रिएट होती हैं, वो काम करती रहेंगी और इस फल के नीचे, इस वृक्ष के नीचे आप और आपका परिवार सुरक्षित रहेगा, उनकी हैप्पी जिंदगी रहेगी। ये है हमारे यहाँ का कैरियर। आप जिस कैरियर की तलाश कर रहे हैं, जब तक आप हैं तब तक आपका कैरियर है, जिस दिन आप खत्म हो गए सब कुछ खत्म हो जाएगा। हमारे यहाँ जिस दिन आपने काम कर दिया पांच से आठ साल मन लगाकर, आपने यहाँ का नॉलेज ले लिया और आपने झोंक दिया, तो आप भी सुरक्षित, आपका परिवार भी सुरक्षित हो जाएगा, आपके बच्चे भी सुरक्षित हो जाएंगे और आने वाली पीढ़ियां भी सुरक्षित हो जाएंगी। आप कौन सा वृक्ष लगाना चाहते हैं ये आप डिसीजन लीजिए कि आप गेहूं का पेड़ लगाना चाहते हैं या आप आम का बीज बोना चाहते हैं। गेहूं का भी, भी वो बीज बोएंगे वो चार महीने में ही सब कुछ खत्म कर देगा, लेकिन आप, आप आम का वृक्ष बोएंगे तो जनरेशन टू चलने का, जनरेशन टू जनरेशन चलने का सामर्थ्य रखता है। ये निर्णय आपका है कि गेहूं का बीज बनना है या आम का बीज बनना है, राइट विकास जी? यहाँ पर एक साहब ने और एक क्वेश्चन किया है जो मेरे सामने आया है और कुछ लोगों ने यहाँ पर लिखा है, आ, बहुत अच्छा लग रहा है कि यहाँ पर कुछ लोगों ने एक चीज डाली है और जिस साहब ने डाली है, आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है, कुछ लोग यहाँ पर अपने कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर डालते हैं, मेरा आपसे निवेदन है सर आप लोग कृपया आप इस पे क्वेश्चन लिखें, आप अपना आंसर लिखें और प्लीज़ मेरा निवेदन है कि इस तरह की कोई भी चीज़ किसी के साथ हम आपको हेल्प और कोऑपरेट कर रहे हैं तो काइंडली माय रिक्वेस्ट आप सबको हेल्प और कोऑपरेट ही करें प्लीज़, और कोई भी दुरुपयोग ना करें इस चैनल से, इसके माध्यम से कि कहीं भी कोई गलत मैसेज जाए। मैं चाहता हूँ ये चैनल हमेशा अच्छे लोगों के लिए बनाई गई है, पूरे भारत में हमारे सारे परिवार की मदद के लिए बनाई गई है, मानवता और इंसानियत को रखते हुए बनाई गई है और सिर्फ इस मकसद से बनाई गई है ताकि आपको और आपकी टीम को और आपके ड्रीम को सबको अचीवमेंट कराया जाए, राइट। यहाँ पर एक बहुत अच्छी बात है कि अनिल कुमार जी ने एक टाइप किया कि सर टीम के फास्ट अचीवमेंट का के लिए क्या किया करें। इसका सबसे सरल और आसान काम है अनिल जी कि आप अपनी टीम के लिए फास्ट अचीवमेंट के लिए टीम का पर्पज पहले पता करिए कि आपकी टीम का पर्पज क्या है, वो माई लाइफ क्यों कर रही है। जब तक आप क्यों नहीं जान पाएंगे कि वो माई लाइफ करने के पीछे उसका उद्देश्य क्या है, उसका पर्पज क्या है, आप कितनी भी कोशिश कर लें आपकी टीम में फास्ट फ्लो नहीं आ सकता। जब तक आप अपनी टीम के अंदर वो क्यों आया है माई लाइफ में, उसका पर्पज क्या है, वो क्या पाना चाहता है माई लाइफ से, क्या बनना चाहता है, तब तक आप उसके बिना ड्रीम को जाने आप कोई रणनीति नहीं बना सकते इस इंडस्ट्री में। इसीलिए मैंने हमेशा कहा है कि यदि आप इस इंडस्ट्री में मुकाम चाहते हैं और सफलताएं चाहते हैं और तरक्की चाहते हैं और ऊंचाई चाहते हैं तो ड्रीम का होना बहुत जरूरी है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर आपके पास ड्रीम है तो सौ परसेंट आप बड़ी कामयाबी और उपलब्धि हासिल कर लेंगे। यदि आपके पास कोई ड्रीम नहीं है तो शायद यह प्रोफेशन आपके लिए बिल्कुल नहीं बना और मैं आपसे कहूंगा सर कि आप कुछ और कर लें, राइट। तो लाइफ में अगर आप ग्रोथ चाहते हैं, टीम को फास्ट अचीवमेंट देना चाहते हैं, तो सबसे पहले उन टीमों के अंदर एक ही क्वालिटी क्रिएट करिए, एक ही अचीवमेंट लेके आइए, वो है उनका पर्पज क्या, उनका गोल क्या। जब आप उनका पर्पज, उनका ड्रीम, उनका गोल जान जाएंगे तो उस हिसाब से आप ब्लूप्रिंट तैयार करें, अपने सीनियर के साथ बैठें और अपनी टीम की बात रखें कि सर हमारी टीम ये चाहती है और अपनी टीम को मैं मदद करना चाहता हूँ और अचीव कराना चाहता हूँ। मैं उनके साथ एक अच्छा लीडर्स नहीं बनना चाहता हूँ, मैं उनका नेतृत्वकर्ता बनना चाहता हूँ, ताकि मैं उनको सही दिशा, सही डायरेक्शन देकर उनके लक्ष्य तक उनको पहुंचाऊं, उनको सही कुशल मार्गदर्शन दूं। तो सर ये कैसे होगा? तो आपके मेंटर, आपके कोच जो भी होंगे वो आपको गाइड करेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर एक और आया है अनिल जी के बाद, वो है कि लोग जल्दी पैसे नहीं देते। मैं आपको फिर यही बात कहूंगा, अभी मैंने इस पे टॉपिक पे बात कर लिया है। विकास जी, आपने कहा कि लोग जल्दी पैसे नहीं देते, मुझे जो लगता है कि लोग पैसा बहुत जल्दी दे देते हैं। आपने कहा ना लोग पैसे नहीं देते, लोग पैसा बहुत जल्दी दे देते हैं, लेकिन पैसा कौन नहीं देता और पैसा कौन जल्दी दे देता है, ये आपको समझने की जरूरत है। इसके पहले मैंने एक ही बात कही थी, जब इस दुनिया में किसी को भी कोई समस्या है, कोई भी समस्या है और उस समस्या का सल्यूशन आपके पास है, तो हर पैसा कीमत चुकाने को तैयार है। और अगर आपके पास सल्यूशन नहीं है तो दोस्त माफी चाहूंगा, उसके पास पैसा नहीं है। आपके पास अगर उसका सल्यूशन है तो उसके पास पैसा है। उदाहरण के तौर पे पूरी दुनिया में कोविड नाइन्टीन से लोग मर रहे थे और ये जानते थे कि जो हॉस्पिटल में जाके मर रहा है फिर भी लोग हॉस्पिटल जा रहे हैं, लोग वेंटिलेटर पर मर रहे हैं फिर भी लोग वेंटिलेटर पर जा रहे हैं, और उसके लिए लोग एडवांस में डेढ़ डेढ़ लाख रुपए काउंटर पे जमा कर रहे हैं। चाहे वो चार घंटे बाद मर जाए, चाहे एक घंटे बाद मर जाए, पैसे की कोई बात नहीं, उनको जिंदगी से मतलब था। पैसा नहीं था। हर उस घर में जिनके घरों से लोग दुनिया से चले गए, जाके पूछना, उनके पास पैसा नहीं था, लेकिन उनके पास समस्या थी और समस्या का वो सोल्यूशन ढूंढ रहे थे, समाधान चाहते थे, और समाधान ये था कि उनका जीवन चाहते थे, और जीवन के बदले वो सब कुछ लगाने को दांव पे तैयार थे, और लगाया भी लोगों ने, और लोग लुटे भी, लेकिन जिंदगी में बचे नहीं, वो वापस नहीं आए, पैसा भी गया और वो भी गए। मेरा कहने का तात्पर्य नहीं है कि भाई पैसा इंपॉर्टेंट है, मेरा कहने का तात्पर्य है पैसा सबके पास है, समस्या भी सबके पास है, लेकिन आप उनको दिखाते हो कि प्रॉफिट। मैं आपसे कहता हूं आप प्रॉफिट मत दिखाओ, आप उनको दिखाओ कि उनकी जिंदगी की प्रॉब्लम क्या है, उनकी लाइफ का प्रॉब्लम क्या है, उनकी लाइफ का ग्रोथ ना हो पाने का कारण क्या है, उनके जीवन का उद्देश्य क्या है, वो अपने जीवन में क्या चाहते हैं, उनके जीवन का मकसद क्या है, वो क्या हासिल करना चाहते हैं। जब तक आप ये नहीं जान पाएंगे, आप उसे सही दिशा नहीं दे पाएंगे और आपको पैसा देगा भी नहीं। पैसा तो तब देगा, उदाहरण के तौर पे किसी का हाथ टूटा हुआ है, ठीक है? अगर हाथ टूटा है और डॉक्टर कहता है कि हाथ को सही करने के लिए पचास हज़ार रुपए लगेगा और ये प्लास्टर से नहीं होगा, ऑपरेशन से ही होगा, तो क्या करेगा पेशेंट? पैसा भी नहीं उसके पास, बेचारे के पास सच में पैसा नहीं है, तो वो हाथ को सड़ने देगा, कटने देगा या कुछ भी करके इस हाथ को बचाएगा। और मेरा मानना है वो मजदूर हो चाहे भिखारी, उसका हाथ बचता है और बचा भी ले जाता है। कैसे बचाता है ये उस इंसान से पूछो। जब तक किसी के जीवन में कारण नहीं होगा, आपके जीवन में परिणाम नहीं आएगा। तो ये बात याद रखना है कि पहले आप किसी को कुछ भी मत बेचो न दो, पहले आप उसके लाइफ की प्रॉब्लम को समझो, सॉल्यूशन उसको दिखाओ कि देखो तुम्हारी जिंदगी में जो प्रॉब्लम और ये समस्या है, यदि तुम ये करते हो तो तुम्हारी जिंदगी की प्रॉब्लम दूर हो सकती है। कैसे? जब वो पूछे कैसे, तब प्लान दिखाओ ऐसे, वो निकाल के देगा पैसे। ये मेरा विश्वास है, ये मेरा यकीन है और मैंने अपने पूरे कैरियर में यही महसूस किया और इसी पे मैं काम करता हूँ और मुझे इसी पे विश्वास है। हमने देखा है, बहुत सारे लोगों को देखा है कि लोग कर्ज लेके इस इंडस्ट्री में आए हैं और आज करोड़पति हैं। मैंने देखा है लोगों ने अपने आभूषण बेच दिए हैं और आज इस इंडस्ट्री में आके करोड़पति हैं। मैंने देखा है इस इंडस्ट्री में उनके पास खाने को भोजन नहीं था, लेकिन इस बिजनेस में जब उनको पता चला कैसे और समझाया सीनियर वालों ने ऐसे, तो उस आदमी ने अपना सब कुछ दांव पे लगा के उसको सेल करके इस इंडस्ट्री की शुरुआत की। आज वो मर्सिडीज बीएमडब्ल्यू से घूम रहे हैं। प्यारे साथियों, ये बहाने हैं, रीजन देना बंद करो, सिर्फ आप लोगों की प्रॉब्लम को समझना शुरू करो। हंड्रेड परसेंट लोग पैसा देंगे, क्योंकि इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसको मान नहीं चाहिए, सम्मान नहीं चाहिए, प्रतिष्ठा नहीं चाहिए, फ्यूचर नहीं चाहिए। सिर्फ उसको पहले जानो कि वो चाहता क्या है। जिस दिन आपको ये पता चल गया कि उसकी चाहत क्या है ना, और आपने उस पर उसको प्लान बताया कि देखो तुम्हारी जो चाहत है वो ऐसे पूरी हो सकती है या यहां से पूरी हो सकती है, हंड्रेड परसेंट वो आपको पेमेंट देगा, हंड्रेड परसेंट वो यहां से स्टार्टअप करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं, इसमें कोई शक नहीं है, राइट। अगली चीज यहां पर मैं आप सब लोगों से कहना चाहूंगा कि यहां पर सबसे अच्छी बात है कि कृपा शंकर जी ने कहा प्रैक्टिकल नॉलेज, हाँ, प्रैक्टिकल डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में प्रैक्टिकल नॉलेज ही है। और मैं आपसे जो बातें कर रहा हूँ कृपा शंकर जी, वो प्रैक्टिकल नॉलेज पे ही बात कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास थ्योरिकल है ही नहीं। यही करके हम यहाँ तक पहुंचे हैं। हम नए लोगों से बात क्या करें, जीतू सिंह जी ने बोला कि हम नए लोगों से बात क्या करें। मैंने आपसे भी एक बात फिर कही कि नए लोगों से बात करने के लिए हमारे पास बड़ा ही सिंपल और बड़ा ही बेहतरीन तरीका है कि जब भी हम नए लोगों से बात करें तो पहले हम स्माइल के साथ उनके सामने जाएं। हमारा first impression is last impression, हमारे कपड़े, हमारे पहनावे बहुत अच्छे हों, हमारी जो शब्द, हमारी जो आवाज हो वो बड़ी ही जोशीली, बड़े ही उत्साहित, बड़े ही एक्साइटेड भाव से हो और हम उनके आंखों में आंखें डालकर बात कर सकें। अगर आप ये प्रभावित कर लेते हैं तो बस आपका काम चल पड़ेगा और आपकी दोस्ती बढ़ जाएगी। हालांकि ये लंबा टॉपिक है जीतू भाई, तो ये इतना आप शॉर्ट में समझ लीजिए कि हम लोग नए लोगों से बात करने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप को मानसिक रूप से तैयार करना है, फिजिकली तैयार करना है, और ये एक कला है और ये एक आर्ट है, इसको आपको सीखना है कि हम कैसे उत्साहित होंगे, हम कैसे एक्साइटेड होंगे और हम अपनी बातें कैसे रखेंगे। और आपको एक सलाह जरूर दूंगा, नए लोगों से बात करने के लिए आपके पास एक बुक होनी चाहिए। उस बुक का नाम है सवाल ही जवाब है, राइटर का नाम है एलन पीज। आप ये किताब जरूर खरीदें और आज इस बुक को जरूर पढ़ें। अगर आप पढ़ रहे हैं तो मेरा आपसे गुजारिश है कि इसको आप पढ़िए नहीं, भावनात्मक पढ़िए, अर्थात दिल के साथ पढ़िए, जल्दबाजी में मत पढ़िए और समझते हुए पढ़िए। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो कृपया आप अपने सीनियर को कॉल करें और अपने सीनियर की मदद लें, ताकि आपका सीनियर आपको सही तरीके से आपको मदद और आपको सपोर्ट कर सके, आपको सही दिशा दिखा सके और ये किताब आपके जीवन में बड़ा महत्वपूर्ण बन सके। और मेरा विश्वास है कि अगर आप ये करते हैं तो हंड्रेड परसेंट इस इंडस्ट्री में आप बहुत बड़ा मुकाम हासिल करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। My dear friends, इसके बाद हमारे पास एक सवाल और आया है। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि कुछ ही लोग ऐसे हैं जो सवाल कर रहे हैं, बहुत कम लोग ही हैं जो सवाल कर रहे हैं। चूंकि देखिए, मैं एक बात आपसे जरूर कहूंगा कि सवाल जरूर करिए। सवाल करने से आपको एक बहुत बड़ा फायदा होता है। हाँ, एक बड़ी अच्छा सवाल है। देखिए, एक जीतू सिंह ने कहा कि बुक पढ़ने में मन नहीं लगता है। इसके लिए तो मैं सभी लोगों से कहूंगा कि इनके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए, क्योंकि मुझे गर्व है और मुझे बड़ा फख्र है कि आप जैसे अच्छे लोग हमारे साथ कनेक्टेड है। मेरे लिए मायने नहीं रखता मेरे साथ कितने लोग कनेक्टेड हैं, दो लोग कनेक्टेड हैं, दस लोग कनेक्टेड हैं, पांच लोग कनेक्टेड हैं, लेकिन आज मुझे इतनी खुशी हो रही है कि आप लोग सच्चे मन से अपनी बात रख रहे हैं। आपने कहा कि देखिए बुक पढ़ने में मन नहीं लगता है। देखिए मन क्या है, मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूँ, मन क्या है? मन आपके अंदर है या मन पड़ोसी के अंदर है? मन हमारे अंदर है। अच्छा, मन हमें क्यों नहीं लगता है? इसका बड़ा सरल सवाल है, हमारा इंटरेस्ट नहीं है। हमारा इंटरेस्ट क्यों नहीं है? क्योंकि हमारा कोई पर्पज नहीं है। हमारा पर्पज क्यों नहीं है? क्योंकि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें प्रॉब्लम क्यों नहीं है? क्योंकि हमें उसकी परवाह नहीं है। हमें उसकी परवाह क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों नहीं है? क्या कारण है हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों नहीं है? एकदम सिंपल सा चीज है, क्योंकि मुझे डर लगता है। डर क्यों लगता है? रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से डर क्यों लगता है? क्योंकि एक शक बना हुआ है। शक क्यों बना हुआ है? क्योंकि आज तक मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिसपे मुझे विश्वास हो जाए। तो बड़ा सिंपल सा, बड़ा सिंपल सा तरीका है जीतू भाई आपके लिए कि जब बुक पढ़ने में मन ना लगे, जब भी बुक पढ़ने में मन ना लगे, तो आप बुक को उठाइए और टहलते हुए पढ़िए।
टहलते हुए रूम में चलते हुए पढ़िए, छत पर चले जाइए, वहां पढ़िए, और टीवी शोरगुल से दूर रहिए, वॉकिंग करते हुए पढ़िए। कभी भी बुक को लेट कर नहीं पढ़ना चाहिए। देखिए मैं आपको एक पोजीशन दिखाता हूं कि कभी भी बुक को लेट कर नहीं पढ़ना चाहिए, कभी भी बुक को ऐसे नहीं पढ़ना चाहिए। कुछ लोग होते हैं बुक ले लेते हैं ऐसे करके पढ़ते हैं, कुछ लोग लेट कर पढ़ते हैं, कुछ लोग टांगे फैलाकर पढ़ते हैं। बुक को आप वैसे पढ़िए जैसे आप अपने स्कूल में पढ़ते थे, मास्टर साहब जैसे डेस्क और बेंच लगाते थे, उस स्टाइल में पढ़िए। अर्थात विश्राम सावधान में नहीं, विश्राम में नहीं, सावधान मुद्रा में बुक पढ़िए। जैसे आप कुछ जानना और कुछ लर्निंग करना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, उस तरीके से पढ़िए। हंड्रेड परसेंट आपका बुक पढ़ने में मन लगेगा, हंड्रेड परसेंट आपको बुक पढ़ने में आनंद आएगा। और मैं आपको बता दूं, जब मैंने भी बुक पढ़ना इस तरह की स्टार्टअप किया था, शुरू में मुझे बड़ा बोरियत लग रहा था, मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन आज बुक पढ़ने में मुझे बहुत आनंद आता है। क्योंकि जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मैं एक्साइटेड हो जाता हूं, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मेरा नॉलेज बढ़ जाता है, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मेरे अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मुझे कुछ करने का मेरे अंदर भावना पैदा होती है, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मैं बड़ा उत्साहित हो जाता हूं, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो अपनी टीमों से फोन लगाकर बात करना शुरू कर देता हूं, जब मैं बुक पढ़ता हूं तो मैं बड़े बड़े ड्रीम और बड़े बड़े सपने देखने लगता हूं। तो मेरा कहना है जीतू भाई, बुक पढ़ो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बुक पढ़ना आपके लिए, आपकी सेहत के लिए, आपके ब्रेन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह हम लोग अच्छा अच्छा खाना खाते हैं ना, वैसे हमारे ब्रेन को भी अच्छे अच्छे विचार की जरूरत होती है, अच्छी अच्छी चीजों की जरूरत होती है। और अगर आप ये नहीं कर पाते हैं तो मेरे जो वीडियोस आप देखते हैं, मेरा एक रिक्वेस्ट है कि इसमें हेडफोन लगाइए और बड़े ही एकाग्रता के साथ बिना डिस्टर्बेंस के आप सुनिए। आपको लगेगा कि मैं आपके साथ डायरेक्ट डिस्कशन कर रहा हूं। और जो हमारे वीडियोस हैं, जितने भी वीडियोस मेरे पढ़े हैं, लगभग हंड्रेड वीडियो पढ़े हैं हमारे चैनल पर, अगर आप एक एक वीडियो को गहराई से पढ़ें और अध्ययन करें और उस पर इम्प्लीमेंट करें और आप चलें, तो मेरा विश्वास है कि इस इंडस्ट्री में आप क्रांतिकारी परिणाम लेके आएंगे। ये मेरा आपसे पर्सनल कमिटमेंट है। और आज तक मेरे वीडियोस कभी भी फेक नहीं बनते, मैं फालतू नहीं वीडियो बनाता हूं और ना मैं फालतू वीडियो डालता हूं। आप लोग देख रहे होंगे कि इस बीच में मेरे लगभग मेरा दस महीना एक्टिविटी मेरा चैनल पर नहीं रहा, और इस बीच में भी आप देख रहे हैं कोई लेटेस्ट मैं वीडियो नहीं डाल रहा हूँ, लोड नहीं कर रहा हूँ। जो भी हो रहा है टोटल लाइव चल रहा है, और लाइव वो भी हफ्ते में एक दिन आ रहा हूँ। और उस पर जब मैं आता हूँ, जैसे आज मैं क्यों आया सवाल और जवाब पर, देखिए मैं हमेशा भावनात्मक कनेक्टेड हूँ। मैंने सोचा मैं आपको बहुत कुछ दे रहा हूँ, मैं बहुत कुछ आपको बता रहा हूँ, लेकिन उसको बताकर मेरे को सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था। मुझे लगा कि आपकी जिंदगी में कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, बहुत मैं ज्ञान बांट दूं, लेकिन उस ज्ञान को आप अगर अमल में नहीं ला पा रहे हो तो मेरा ज्ञान देना सब बेकार हो जाएगा। तो मेरे मन में एक सवाल आया कि चलो आज हम सवाल और जवाब की बात करते हैं। आज हम आपसे चैटिंग मांगते हैं, आपसे क्वेश्चन मांगते हैं कि भाई आप कुछ क्वेश्चन बताओ, आपकी रियल प्रॉब्लम क्या है। हम ऐसे कुछ भी मेरे मन में आ रहा है मैं बता रहा हूं बता रहा हूं और आपको पता नहीं उसकी जरूरत ही नहीं है। तो मेरा बोलना और आपका सुनना दोनों का टाइम किल जा रहा है। मतलब मैं आपकी मदद करना चाहता हूं, आप भी अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं, लेकिन मेरा विचार, मेरा नॉलेज आपके जीवन में काम नहीं कर रहा है, तो मेरा टाइम और आपका टाइम दोनों का वेस्ट जा रहा है। तो क्यों वेस्ट जाए, चलो इन्वेस्ट करते हैं। तो आज कुछ नया करने का विचार आया, तो ये नया मैंने एक सब्जेक्ट रखा कि चलो सवाल और जवाब आज करते हैं। और ये जरूरी नहीं सवाल जब हमारा हर बुधवार को होगा, लेकिन आज मेरा सवाल जवाब आपके साथ बहुत जरूरी था।
और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे खुशी हुई कि मेरा ये जो मेरे मन में भावना आई, मेरे अंदर जो विचार ख्याल आए और मैंने उसको सामने रखा और आप लोगों ने आके पार्टिसिपेट किया। बहुत सारे लोग नहीं हैं और कुछ लोग हमारे साथ कनेक्टेड हैं और जो लोग कनेक्टेड हैं वो बहुत ही मेरे जैसी सोच के लोग हैं जो अपनी जिंदगी में वाकई कुछ करना चाहते हैं। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है, थैंक यू सो मच कि आप लोग अपने मन की भावना व्यक्त कर रहे हैं। और मुझे विश्वास है जीतू भाई कि आज मैंने जो आपको सोल्यूशन दिया है, अगर आप ये करते हैं तो सौ परसेंट आपको बहुत मदद मिलेगी। और जीतू एक दिन ऐसा आएगा कि आप बोलोगे लोगों के सामने कि लाइव और यूट्यूब से सीखकर मैं अपनी जिंदगी में ग्रोथ किया हूँ, मैं आगे बढ़ा हूँ, आज मैं स्टेज पे हूँ, कल मेरा भी बुक पढ़ने में मन नहीं लगता था, तो आपकी टीमों को लगेगा अरे बुक तो पढ़ने में मेरा भी मन नहीं लगता था, अब आज अगर जीतू सर के साथ प्रॉब्लम थी तो ये मेरे साथ भी प्रॉब्लम है, अब मैं भी पढ़ूंगा। और कुछ दिनों बाद उनकी भी प्रॉब्लम दूर होगी, कल वो कहेंगे कि जीतू सर मेरी जिंदगी के आइडियल है, वो मेरे गुरु हैं, क्योंकि उन्होंने मुझे बताया, मेरा भी बुक पढ़ने में मन नहीं लगता था और जीतू भाई को भी मन नहीं लगता था, लेकिन एक दिन जब उन्होंने बताया कैसे उनका मन लगा, कैसे उन्होंने लर्निंग ली और उस दिन मैंने भी निर्णय लिया, तो आज मेरे आइडियल मेरे जीतू भाई हैं। उस दिन जीतू भाई को जो खुशी मिलेगी, उस दिन जीतू सिंह के लिए जब तालियां बजेंगी और जब स्टेज पर आपको रिकॉग्नाइज किया जाएगा, लोग आपको अपना आइडियल बताएंगे, माय डियर, उस दिन जिंदगी आपकी सार्थक हो जाएगी। मेरे गुरु ने कहा है कि हम देश की सौ प्रतिशत आबादी नहीं बदल सकते, लेकिन हम देश की एक प्रतिशत आबादी जरूर बदल सकते हैं जो अपने जीवन को लेकर सीरियस है और जो बदलना चाहते हैं। यदि हमारा और आपका फोकस उन पर लग गया तो सौ प्रतिशत उनका अचीवमेंट बड़ा खड़ा कर सकते हैं। सो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज और आपको समझना है, वो समझना है यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है। अतुल जी बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच कि आप हमारी बात से सहमत हैं और इसके लिए मैं आप सबका दिल से आभार प्रकट करता हूँ। अनुभव जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने भी राइट कहा है। आगे बहुत अच्छा लग रहा है माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे साथ कुछ लोग और इन्वॉल्व हैं और उनका कोई क्वेश्चंस दिखाई तो नहीं दे रहा है, लोग सिर्फ तारीफें कर रहे हैं माई लाइफ की, सिस्टम की और जय हो लिख रहे हैं। और जबकि आज मैं आपसे जय नहीं चाहता हूं, मैं आज आपके साथ सक्सेस के बारे में बात करना चाहता हूं। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं आपकी जिंदगी के से जुड़े कुछ प्रॉब्लम्स, आपकी जिंदगी से जुड़े कुछ आ, समस्याएं। और मैं देख रहा हूं कि राफेल स्टार क्रिएटर लगातार आप लोगों को चैटिंग पर कह रहा है कि प्लीज आप लोग क्वेश्चन करें, चूंकि दो घंटा भी बचा हुआ है, आप लोगों के पास कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरीज है तो आप जरूर करें। लेकिन कुछ लोग लीडर हैं, कुछ लोग ऐसे भी लोग हैं जिनको लग रहा है कि यार मुझे क्वेश्चन करूंगा तो कहीं मेरा अपमान ना हो जाए, कहीं पता नहीं ठीक होगा कि नहीं ठीक होगा, ऐसा करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर जो दुविधा में पड़े हुए हैं, कुछ नहीं बोल पा रहे हैं, कुछ नहीं कर पा रहे हैं। बाकी के लोग मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं और आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अजय जी, विवेक जी और महावीर जी, बहुत अच्छा लग रहा है। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर अभी ऐसे कोई लोग नहीं है जो क्वेश्चन को कर सकें, पूछ सकें। तो मुझे लगता है कि अगर क्वेश्चन नहीं होता है तो बहुत अच्छी बात है कि नए लोगों से कैसे बात करें। बड़ा अच्छा एक सब्जेक्ट आया है, जीतू सिंह ने डाला है कि नए लोगों से मैं कैसे बात कर सकता हूँ। मैंने आगे भी बताया है कि आप लोगों से, नए लोगों से कैसे बात कर सकते हैं, किस तरह की बात कर सकते हैं, क्या बोलना है। लेकिन मैं फिर से आपसे कहता हूँ कि नए लोगों से बात करना बहुत आसान और सरल है। जिसके भी पास वक्त हो, जो भी फ्री में बैठा हो, आप उससे बात शुरू कर सकते हैं। मैं आज आपको बताऊं कि मेरा नेचर है, मैं जब गाड़ी लेके गुजरता हूँ या जब मैं बाइक से चलता था, आज मैं कार से चलता हूँ, तो जब मैं बाइक लेके चलता तो मैं लोगों को लिफ्ट बहुत देता था। जब मैं गुजरता था तो मैं रोक के अमूमन पूछ लेता था, भाई साहब किधर जाएंगे? तो बोलते थे क्यों? मैं पूछता नहीं मैं उधर जा रहा हूँ, कहीं आप उधर तो नहीं चल रहे हैं? मैंने सोचा उधर से चल रहा हूँ, अगर आप चलना चाहें तो बैठ सकते हैं। और जब वो गाड़ी बैठते थे तो मैं उनके बारे में बात करने लगता था। फिर मैं उनसे कहता था आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आप लोगों पर बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं, आज मुझे आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई, आप जैसे लोग इस दुनिया में बहुत कम मिलते हैं। तो करीब 10-15 मिनट उनकी मैं प्रशंसा ही करते रहता था। तो थोड़ी देर में वो घुल मिल जाते थे, तो वो अपनी बातें करने लगते थे। मैं उनके बारे में पूछता था तो उनको बताने में खुशी होती थी, आनंद आता था और धीरे धीरे हमारी फ्रेंडशिप हो जाती थी। आज मैं आपको बताऊं, मेरा मैक्सिमम नेटवर्क, मेरा मैक्सिमम टीम ना टोटल ऐसे ही बनाई हुई है, यानी राह चलते हुए हमने नेटवर्क क्रिएट किया है। और आप सबको भी नेटवर्क करना ये सब सिखाऊंगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा। धीरे धीरे हम लोगों के अंदर जागरूकता बढ़ती जाएगी। तो आप जीतू भाई लोगों से खुलकर बात करना शुरू करो, चूंकि नए आदमी हमें गोली नहीं मारेंगे, हमें सिर्फ अपनी पर्सनालिटी को सजाकर लोगों के सामने बात करने की जरूरत है, थोड़ी सी हमें कला सीखने की जरूरत है। और मैं आपको जरूर जीतू सिंह सर, मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चूंकि मैं देख रहा हूँ कि आप बहुत इंटरेस्टेड पर्सन हैं और आप जिस तरीके की चीजें टाइप कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोक व्यवहार किताब जरूर पढ़ें और अगर ये चीज समझ में ना आए तो अपने अपलाइन, अपने सीनियर्स इस पे जरूर डिस्कशन करें, और नहीं अगर समझ में आता है तो आप हमारे साथ भी बने रहिए कंटिन्यू लाइव पे। हर बुधवार को मैं आपसे मिलूंगा सिर्फ 2 घंटे के लिए। आप चैटिंग कर सकते हैं, आप अपनी बातें रख सकते हैं, और मैं आपको ये कमिटमेंट करता हूं कि 100% आपको जो चीज समझ में नहीं आएगी वो मैं आपको बताऊंगा, 100%, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब एक बड़ी अच्छी बात देखिए जीतू सर, मुझे आपने मेरी पुरानी बात याद दिला दी। आपने कहा कि घर के लोग सही से इस बिजनेस में साथ नहीं देते हैं। ये आज एक कॉमन प्रॉब्लम है, सबके साथ ये प्रॉब्लम आई है। और मुझे तो बहुत अच्छी तरह याद है जब आपने आज ये लाइन मुझे पढ़ने के लिए विवश किया और मैंने इसको पढ़ा, और तो आज मैं बताऊं कि मैं उस अतीत में चला गया, अपने बीते हुए दिनों में चला गया जो मेरे जीवन में प्रॉब्लम आई थी। देखिए, आपके घर के लोग आपको सही से इस बिजनेस में सपोर्ट क्यों नहीं देते, क्यों साथ नहीं देते, क्यों मदद नहीं करते, आप बता सकते हैं? क्योंकि आप सिर्फ बातें ही करते रहते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं और आप घर को कुछ नहीं दे पाते हैं। घर वाले आपसे उम्मीद करते हैं कि आप कुछ कर रहे हैं तो कुछ कमा के उनको दीजिए। अगर उनको आप 100 रुपए दीजिए, 200 रुपए दीजिए, रोज जाइए मम्मी 100 रुपए पकड़ो, या वाइफ को 100 रुपए दे दो, 200 रुपए दे दो, आप देखो आपको मदद मिलती है कि नहीं। अगर आपको मजाक लगता है ना तो आप 500 रुपए अपने सीनियर से एक दिन उधार मांगो, और एक कला करो कि उसको खुला करा लो, यानी पाँच सौ सौ का नोट बना लो, और जब जाओ ना वाइफ से बोलो झूठी से ही, ये पकड़ो सौ रुपए, आज अपना सौ का बिजनेस हुआ। कल अगले दिन ले जाना, ये पकड़ो दो सौ रुपए, आज अपना बिजनेस हुआ। अगले दिन लेके जाओ तीन सौ रुपए दे दो। आप देखना जो सूखी रोटी आती थी ना उसमें घी लगा के रो, रोटी आएगी, जो सब्जी जो दाल ऐसे आता था ना बन करके, तो तड़का मार के आएगा। <clears throat> इसका मतलब क्या है, घर वाले आपके शत्रु नहीं है, घर वाले आपकी सफलता को चाहते हैं। उन्हें लगता है कि आप सही दिशा में काम नहीं कर रहे, क्योंकि उन्हें अचीवमेंट नहीं मिलता। मेरे पिता ने जब मुझे इस बिजनेस के लिए कहा था तुम घर से निकल जाओ, तो क्यों कहा था पता है? वो इसलिए नहीं कहा था कि व्यापार बुरा है, इस व्यापार को समाज ने बुरा कहा और मेरे पिता ने भी इसको बुरा मान लिया, मेरे घर वालों ने इसका विरोध किया। लेकिन एक दिन ऐसा आया, मैंने पिछले वीडियो में आप सबको बताया कि मेरी जिंदगी में जब प्रॉब्लम्स आए, चैलेंजेस आए, तो मैंने अपने पिता को कन्विंस किया, अपनी माँ को कन्विंस किया, अपनी वाइफ को कन्विंस किया, अपने पड़ोस के लोगों को कन्विंस किया। ठीक है, उन्होंने हमारे बिजनेस में उस दिन से हमारा विरोध नहीं किया। हमारे पिछले जो लाइव वीडियो आए हैं उसमें मैंने पूरी कहानी बताई है, बार बार मैं उसको रिपीट करूंगा, थोड़ा ठीक नहीं लगेगा, लेकिन हाँ मैं आपको जरूर एक बात जरूर कहना चाहूंगा, चूंकि टाइम बेवजह वेस्ट होगी, तो आप बैक वाली हमारे वीडियोस देख सकते हैं जो लाइव में है, तो उसमें आपको पता चलेगा कि उसमें हमने क्या किया था। क्या किया था हमने, एकदम सिंपल सा स्टेप था। मैंने अपने घर वालों को बैठाया और अपने घर वालों को अपने बिजनेस के बारे में बता के एक बात कही कि मुझे आज आप बता दो, इस बिजनेस के अलावा सत्रह लाख कर्जा उतरने का और कोई विकल्प आपके पास है, और कोई नौकरी है, और कोई जरिया है जहां से गरीबी मिटाई जा सकती है? मैं हर वो काम करने को तैयार हूं और आज मैं बिजनेस को छोड़ने को तैयार हूं। क्या आपके पास कोई रास्ता है? क्या आपके पास कोई विकल्प है? तो मेरी माँ ने एक बात कहा था, अगर तुम परदेश चले जाओगे और पांच हजार भी कमाओगे, ढाई हजार खर्च करोगे और ढाई हजार भी मनी ऑर्डर भेजोगे, तब भी साल का कितना पैसा होगा तुम्हें पता है? तब भी साल का कितना पैसा होगा तुम्हें पता है? अगर बीस से पच्चीस हजार भी तुम बचा कर हमें साल में दे पाए, फिर भी तुम दे पा रहे हो, आज चार साल से कर रहे हो बिजनेस और एक रुपया नहीं दे रहे हो, तो क्या कर रहे हो तुम चार साल से? जाओ तुम नौकरी करो। तो मैंने माँ को, मैंने अपने पिता को बताया मैं कर रहा हूं और मैं कमा रहा हूं। बोले कमा रहे हो लेकिन तुम दे कहाँ रहे हो, कुल पैसा कहाँ जा रहा है? तो मैंने कहा था खर्च कर रहा हूं फील्ड खड़ा करने में। मम्मी सूडान चेरी जानती हो? मम्मी बोलती थी हाँ। हम कहे जब एक बार बो देते तो हम काटते रहते हैं और जानवर को चारा डालते रहते हैं और निकलता रहता है, काटते रहते हैं निकलता रहता है। बोले कि ये बिजनेस है, मैं वो विसार अभी छीट रहा हूँ, वो बीज मैं बो रहा हूँ, जब मैं वो बीज बोलूंगा और जब ये निकलेगा अंकुरित होकर तो मैं इसे काटता रहूंगा और ये निकलता रहेगा, मैं काटता रहूंगा निकलता रहूंगा। मम्मी ने कहा मुंगेरी लाल के सपने दिखाओ। और my dear, मैंने जब उन लोगों को बैठाकर अपना विजन क्लियर किया कि इस बिजनेस के अगेंस्ट में आप कुछ भी मत बोलिए, आपका कोई भी काम रुकता है मैं सारा काम करने को तैयार हूं, लेकिन इस बिजनेस के अगेंस्ट में नहीं।
मेरे घर वालों ने उस दिन भावनात्मक बातें हुई, मेरे घर वाले भी रोए और मैं भी रोया। और नतीजा यह हुआ कि उस दिन से लेके आज तक मेरे जीवन में इतना समय हो गया दोस्तों कि मेरे माँ, मेरे पिता, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, मेरी बीबी, मेरी बहनें, सबने मुझे कोऑपरेट किया, सबने मुझे सहयोग किया। चैलेंजेस तो दोस्त आएंगे, लेकिन चैलेंजेस घर वाले हमारे शत्रु नहीं है, पत्नी मेरी दुश्मन नहीं, मेरे माँ बाप मेरे दुश्मन नहीं, मैं उनका बेटा हूँ, वो मेरे भविष्य की फिक्र करते हैं और क्यों ना करे, करना भी चाहिए। तो आप अगर वाकई इस बिजनेस से आपको लगाव है, आप इस, इस बिजनेस को आप अपना समझते हैं, इससे प्रेम है आपको, तो मैं आपसे आज कहूंगा कि आप अपने काम करने की दुगुना, तगुना, चौगुना, पांच गुना, दस गुना अपनी क्षमता को बढ़ाओ और आप तैयारी करना शुरू करो। और मैं आप सबको कह दूं कि मेरे पास इतने सारे वीडियो मसाले पड़े हैं, अगर आप मेरा एक एक वीडियो गहराई से देखें, फॉर्मेलिटी के तौर पे ना देखें चलते रहें आप वीडियो सुनते रहें, नहीं, एकाग एकाग्र चित्त से बैठिए, एकाग्रचित होकर बैठिए और कान में हेडफोन लगाइए और एकांत में सुनना शुरू करिए। जो बातें मेरी समझ में आ जाए उसको डायरी पर उतारिए और वो जिंदगी का हिस्सा बना लीजिए। देखिए आपकी जिंदगी में कितना क्रांतिकारी परिणाम आता है, देखिए आपके जीवन में कितना बड़ा अचीवमेंट खड़ा होता है। और नहीं होता है तो मुझे आप कॉल करके बताइए, नहीं तो आप चैट करके बताइए कि विनय जी आपका ये फार्मूला काम नहीं किया। हंड्रेड परसेंट चूंकि मेरे जितने वीडियोस पड़े हैं सब प्रैक्टिकल किए हुए हैं, हंड्रेड परसेंट वो सारे वीडियो पड़े हुए हैं जो मैंने अपने जीवन में अमल किया है और आज भी मैं उन्हीं चीजों पर चल रहा हूं और मरते दम तक चलता रहूंगा। और मैं आपको वही चीजें दे सकता हूं जो मेरे पास है। ठीक उसी तरह से जिस तरह बैंक में जब तक डिपॉजिट नहीं होगा कोई भी चीज आप उतना ही निकाल पाओगे जितना आपने डाला हुआ है। जो चीज डाला ही नहीं उसे आप निकाल ही नहीं सकते। तो बहुत सिंपल सी चीज है जीतू सिंह जी, आप लोगों से बातचीत करिए, अपने पेरेंट्स अपने माँ बाप से बात करिए और आप उनको बताइए कि आप जीवन में क्या चाहते हैं, आपकी हसरतें क्या हैं, क्यों आपने माई लाइफ स्टार्टअप किया है, इसके पीछे आपका मकसद क्या है, क्यों करना चाहिए माई लाइफ स्टाइल। और उनसे पूछो कि आप बताओ कि आप क्या चाहते हो इस बेटे से, आप क्या चाहते हो अपने जो भी, आप पता नहीं, मालूम नहीं आपकी शादी हुई कि नहीं हुई, मतलब जो भी आपके साथ सिचुएशन आप उनको सामने रखो कि आप बताइए मुझे क्या करना चाहिए, फिर आपको पता चलेगा। फिर आप उनको अपना फार्मूला समझाइए, यानी उनको भी बिजनेस समझा डालिए कि ये बिजनेस कैसे काम करता है और बिजनेस आपने क्यों चुना है। और जब आप ये चीजें बता लेंगे ना तो आप देखेंगे कि आपके घर वाले जो आपके विरोध में थे वो सब आपके तरीके से आ जाएंगे। आप क्या कर रहे हैं, दुनिया को आप समझा रहे हैं, दुनिया को कन्विंस कर रहे हैं, आप घर को कन्विंस नहीं कर पा रहे हैं, तो कैसा व्यापार कर रहे हैं यार। तो सबसे पहले तो जरूरी है अपनी फैमिली को कन्विंस करना, वरना तो पता चला गया आपके घर वाले, मैं बताऊं, मैं अपनी माँ को लेके जब जाता था अपने फ्रेंड के साथ, कुछ लोगों के साथ, तो मेरी माँ पहले कहती पता नहीं क्या कमा रहे हैं ये, जितना कमाते हैं किसको खर्च करते हैं मालूम नहीं, हम, हमको तो नहीं लगता कुछ कर रहे हैं। तो हमारे साथ जो दो चार लोग जाते थे ना वो भी निगेटिव हो जाते थे। मुझे अपनी मम्मी पे गुस्सा बहुत आता था उसमें कि ये सब बात करने की क्या जरूरत थी इस वक्त, मैं कमा रहा हूँ भाई। लेकिन माँ जब कहती थी कुछ नहीं कमा रहा तो लोगों को लगता था, तो जो लोग स्टार्टअप करने वाले होते थे वो भी नहीं। तब मैंने क्या किया, घर पे लोगों को बुलाना ही बंद कर दिया था, नए प्रोस्पेक्ट को, लीडर को बुलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, डिस्ट्रीब्यूटर को बुलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ इस तरह की चैलेंजेस प्रॉब्लम आएंगी, इसको फेस करने की जरूरत पड़ेगी, राइट। सबसे बड़ी बात है माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक रिक्वेस्ट है कि एक सवाल एक आया है और जीतू भाई मैं आपको ये चीज़ें मैंने आपको बताई है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। हमारे कुछ वीडियोस अभी पिछली बार भी पड़े हैं, उसकी बैक में भी पड़े हैं, तो आप जब देखेंगे तो उसमें आपको आंसर ये सब चीज़ें मिल जाएंगी, किस तरह अपने पेरेंट के सामने अपनी बात रखनी चाहिए, किस तरह उनसे भावनात्मक कनेक्टेड होना चाहिए और अपने मन की भावना रखनी चाहिए। और आप करोगे, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि अगले बुधवार को आप लिख के भेजोगे कि विनय सर मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। आप लिख के भेजोगे कि मेरे घर वाले मुझे कोऑपरेट और सपोर्ट करने लगे। लेकिन आपकी समस्या बस इतनी है कि आप दुनिया को कन्विंस कर रहे हो, अपने घर को कन्विंस नहीं कर रहे हो। तो घर वालों को कन्विंस करो, हंड्रेड परसेंट लोग आपके साथ सपोर्ट करेंगे। ये बहुत नेक और बहुत अच्छा काम है, सौ परसेंट। और अगला आपने डाला है साहब कि जीतू सिंह ने डाला है और विवेक सिंह ने डाला है कि सामने वाला स्टार्टअप करने के लिए बोलता है सर, फिर फोन उठाना बंद कर देता है। ये तो चैलेंजेस आएंगे विकास बाबू, विवेक सर। विवेक सिंह ने लिखा कि लोग फोन करने के लिए तैयार होते हैं और फोन उठाना बंद करते हैं। मैं आपको बताऊं कि आपका तो फोन उठाना बंद कर देते हैं। जब मैंने इस बिजनेस की शुरुआत की तो बट नेचुरल आदमी अपने फ्रेंड में इन्वॉल्व होता है, तो मैंने अपने दोस्त यार फ्रेंड को इन्वॉल्व किया। तो उस समय मैं नीली कलर की गाड़ी से चलता था, टाटा इंडिका से। तो सब लोग चौराहे पर खड़े होते थे और जैसे उनको मेरी नीली गाड़ी दिखती थी ना, तो जैसे गधे के सर से सींग गायब होती थी, वैसे हमारे वो सारे फ्रेंड, कोई लेफ्ट भागता था, कोई राइट, कोई गली में घुस जाता था कि कहीं VINAY MISHRA देख न ले और मुझे फिर से कन्विंस न करने लगे इस बिजनेस के लिए। तो एक दिन मेरे मन में ख्याल आया कि यार ये मेरे दोस्त जितने थे ये मुझे देख के भाग क्यों रहे हैं, राइट? हम उनको जान से तो मारेंगे नहीं, और यार तो बिजनेस तो स्वतंत्रतापूर्ण है, करेंगे नहीं करेंगे। तो उन्होंने मेरा फोन भी उठाना बंद कर दिया और वो मुझे छोड़कर भागने भी लगे और मुझे देखते थे तो भागते थे। एक दिन ऐसे ही हुआ कि मैं बाईपास पे रुका और बगल में, चूंकि बाथरूम जाने के लिए उसमें वो सब चीजें नहीं रहा करती, तो खुले में हम लोग जाते थे बाथरूम के लिए। तो समोसा खाने का मन भी था और गाड़ी देखा तो जब मैं उधर गया तो एक बंदा ऐसे दुबका हुआ था। तो हमने कहा अरे धीरेन्द्र तुम इधर? बोले अरे सर नमस्कार। हम कहे हाँ नमस्कार, इधर कैसे? बोले नहीं ऐसे कुछ, तो मैंने देखा कुछ कर भी नहीं रहा बंदा, वहां दुबका हुआ था। तो मुझे समझने में देर नहीं लगी। तो हमने कहा अच्छा अच्छा मेरे से डर गए क्या? बोला नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। फिर मैं उसको ले आया, समोसे वगैरह खिलाया। फिर उसने बताया अभी हम सात लोग बैठे थे और सातों लोगों ने सर आपको जब वहां से देखा गाड़ी आ रही तो सबने भाग लिया और हम फंस गए आपसे मिले। तो हमने कहा क्या फंस गए, समोसा खिला रहा हूँ तुम्हें, चाय पिला रहा हूँ, फंस क्या गए? तो उसने कहा नहीं नहीं सर बस ऐसे बोल रहा हूँ। तो मैंने देखा कि इस बिजनेस में जब लोगों के साथ आप बात करते हो और लोगों को आप इस बिजनेस में इन्वॉल्व करने की बात करते हो, तो मैं फिर अपनी बात को आपको याद दिलाना चाहता हूं। अगर आप हमें स्टार्टिंग में लाइव सुन रहे हैं तो आपको ये पता चल गया होगा कि आखिर लोग फोन उठाना बंद क्यों करते हैं। क्योंकि आप उनका ना तो पर्पज पूछते हैं, ना उनकी जिंदगी की कोई प्रॉब्लम पूछते हैं।
देखिए, मैं आपको बताता हूँ, मेरे बगल में मेरे पड़ोसी थे, जस्ट मेरे पड़ोसी, एक दीवार पड़ी है, तो मैंने उनको जब भी फ़ोन किया वो मेरा फ़ोन उठाए, या तो अगर नहीं उठा तो कहीं बिजी रहे, बाद में कॉल बैक आया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब भी मैं बात करता था ना, आपकी तबीयत कैसी है सिर्फ ये जानने के लिए फ़ोन करता था, आपको क्या प्रॉब्लम है ये जानने के लिए फ़ोन करता था। क्योंकि उनको कोविड हो गया था, उनका हार्ट बीट बढ़ गया था, राइट, उनको फीवर था, उनको बेचैनी घबराहट थी, उनके हार्ट में पेन था, उनकी साँसें फूल रही थी। सिर्फ मैं उनकी खैरियत के लिए फ़ोन किया करता था और उसके लिए मैं कुछ मेडिसिन भी दिया करता था उनको। इससे क्या हुआ, वो रिकवर होना शुरू हो गए। तो उनके जीवन में प्रॉब्लम थी और मैं उनको फ़ोन कर रहा था तो फ़ोन उठाए। आपके सवाल का जवाब मैं पहले ही दे चुका हूं कि जब भी आप कभी भी किसी भी इंसान को, अभी आप कह दो कि मैं आपको नौकरी दिलाऊंगा और आप उसको फ़ोन करो, तो क्या वो फ़ोन नहीं करेगा? करेगा। इस बिजनेस में भी ऐसे ही है, जब आप उसे इस बिजनेस में विश्वास दिलाते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जब तुम पचास हजार हफ्ता कमाओगे, एक लाख रुपए हफ्ता कमाओगे, तुम आओ हमारे साथ बिजनेस पार्टनर बनो। लेकिन बिजनेस पार्टनर उसको कब बनाओ? जब उसकी कोई नीड हो और जब उसके अंदर विश्वास हो और जब उसके अंदर सुनने की, जानने की जिज्ञासा हो। हम दावे से कहते हैं कि निन्यानवे परसेंट लीडर या डिस्ट्रीब्यूटर या नेटवर्कर वो उसमें इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी माई लाइफ का प्लान प्रेजेंट करते रहते हैं। वो चाहे सुने चाहे ना सुने, चाहे देखे चाहे ना देखे, शुरू रहते हैं। कदापि ऐसा ना करें। और कभी कभी ऐसा होता है कि हम ऐसे करते हैं और सामने वाला पैसा दे भी देता है, लेकिन वो काम नहीं करता है। तो पैसा आपको दिया, बिजनेस को देख के नहीं दिया, प्रोडक्ट को देख के दे नहीं दिया, सिस्टम को दो, सिर्फ चाहता है कि आप रोज ऐसे आओगे, रोज उसको आधा घंटा उसका दिमाग खाओगे, तो दिमाग मत खाओ यार उसका, तो इसलिए दे देता है, आपसे जान छुड़ाता है, इसलिए पैसा भी दे देता है। ऐसे सारे लोग बिजनेस छोड़ के चले जाएंगे। विवेक बाबू, एक बात याद रखना, को फोन आपका नहीं उठा रहा है सिर्फ इसलिए को बिजनेस आपके साथ नहीं करना चाहता, आपकी बात उसको समझ में नहीं आई, आपकी चीजें से कन्विंस नहीं है वो आपके, आपने जो प्लान दिया, जो भी प्रेजेंटेशन दिया, जो भी बिजनेस समझाया, वो हंड्रेड परसेंट कन्विंस आपसे नहीं है, इसलिए वो बिजनेस को लाइक नहीं करता। इसलिए वो बिजनेस में आपको डायरेक्ट आपका अदब करता है, आपका संकोच करता है, या डायरेक्ट मुंह पे आपसे नहीं बोल सकता कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा या मुझसे नहीं होगा या मैं नहीं करूंगा, इसलिए फोन उठाना वो बंद कर देता है। बहुत सिंपल बात है। दूसरा एक प्रॉब्लम और हो सकती है। दूसरा प्रॉब्लम क्या हो सकती है वो समझो। वो प्रॉब्लम ये हो सकती है कि उसने अपने किसी दोस्त से बात की, दोस्त ने उसको नेगेटिव कर दिया, जैसे मैंने अपने सीनियर का फोन उठाना बंद कर दिया था। डिस्ट्रीब्यूटर बनने के बाद ये तो भी डिस्ट्रीब्यूटर नहीं बने, वो तो मेरा, मैं तो डिस्ट्रीब्यूटर बना, मैंने अपने सीनियर का फोन उठाना बंद कर दिया क्योंकि लोगों ने मुझे नेगेटिव कर दिया कि यार तुम्हारा तो पैसा डूब गया, जबकि मुझे पैसे के बदले सामान मिला, मेरा पैसा डूबा नहीं था। और उन्होंने कहा अब फंस गए, फंसाना मत किसी को, और उन्होंने सौ एग्जाम्पल दे दिया, तो मैंने उनकी बात सच लगने लगी थी।
राइट। और लास्ट में मेरे जब सीनियर मिले तो मुझे सीनियर की बात सचने लगी थी। तो मैंने ये देखा यार अभी तक जिंदगी का पंचानवे परसेंट जो लाइफ जिया ना, लाइफ का अभी तक का पूरी बात मैंने मानी दुनिया की कि तुम ये मत करो, तुम वो मत करो, तुम ये नहीं कर सकते, तुम ये नहीं कर सकते। यार एक बार एक ऐसे इंसान से मिलता हूँ जहां सब मुझे कहते हैं कि तुम नहीं कर सकते, एक आदमी ऐसा कह रहा है जो आप कर सकते हो विनय जी, वो बंदा कह रहा है विनय जी आप कर सकते हो, आप कर सकते हो, आप कर सकते हो। तो यार एक आदमी को जिसको विश्वास मुझ पर है, यार इसकी बात एक बार मान लेते हैं। और मैंने मान लिया और मैं उसके चला, और जिसका नतीजा आज मेरे सामने है। तो मित्रों आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किसकी सुनते हैं। आप उन असफल लोगों की बात सुनते हैं या उन कामयाब और सफल लोगों की बात सुनते हैं। देखो अगर आप ईगल के साथ रहोगे ना तो आप ईगल जैसी ही उड़ान भरोगे, आप मुर्गों के साथ मुर्गियों के साथ रहोगे ना तो मुर्गियों जैसी ही उड़ान भरोगे। ये डिसीजन आपका है कि आपको किसके साथ जीना है। और ये सब चीजें सही हैं, रियल हैं, ये होता है, सबके साथ होता है, आपके साथ भी हो रहा है, कोई बड़ा ताज्जुब की बात नहीं है। लेकिन एक बात समझ लेना कि फोन ना उठने का कारण है कि हंड्रेड परसेंट वो आपके बिजनेस से इंटरेस्टेड नहीं है। आप कह रहे हो फोन नहीं उठता, मैं आज आपको बताऊं, आप मेरे पास कॉल डिटेल आके देखिए, मैं आपको बता सकता हूं, बंदे का नंबर नाम दे सकता हूं, वो मेरे साथ बिजनेस करने के लिए छह महीने से मेरे पीछे पड़ा था, छह महीने से। मैं आपको सारे कॉल दिखा सकता हूं, वो बार बार मुझे फोन करता है, बार बार मुझे कॉल करता है। और आपको मैं ऐसे दसों नाम बता सकता हूं जिनसे मेरी कोई जान नहीं, कोई पहचान नहीं है। उन्होंने यूट्यूब से या मुझे गूगल से सर्च करके मुझे कॉल करके मेरे साथ बिजनेस स्टार्टअप किया, जिनको मैं जानता नहीं था, और बिना कुछ परिचय के, बिना बातचीत, बिना मोबाइल के बंदे ने मेरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर दिए हैं। और आज वो मेरे साथ बिजनेस एसोसिएट हैं, मेरे बिजनेस पार्टनर हैं और हमारे साथ बिजनेस एसोसिएट बन के व्यापार कर रहे हैं। तो ये समझने वाली बात है साथियों, ये समझना आपको जरूरी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप इस बिजनेस को कैसे ग्रोथ कर रहे हो, इस पर आपको विश्वास करना होगा। और आज एक चमत्कार मैं बता दूं, जो मेरे फ्रेंड मुझे फोन करते थे या मैं जब उन्हें करता था वो मेरा फोन नहीं उठाते थे और वो भाग जाते थे मुझे देखकर। आज आपको चमत्कार बताऊं, अगर आज वो मेरी गाड़ी देख ले, मुझे कहीं खड़ा देख ले, तो सारे फ्रेंड मुझे आगे घेर लेते हैं। आज भागते नहीं हैं, आज वो घेर लेते हैं। पहले जब वो फोन मैं करता था तो उठाते नहीं थे, आज कंडीशन ये को मुझे फोन करते हैं और मुझसे बात करना चाहते हैं। अफसोस मैं उनका फोन नहीं उठाता। क्यों नहीं उठाता हूं? बदला नहीं ले रहा हूं, माफी चाहूंगा, बदला नहीं ले रहा हूं। अभी इस समय मैं आपके साथ मीटिंग में हूं, अभी दो कॉल मेरे फ्रेंड के आ चुके हैं, ये वो लोग हैं जो मेरे साथ बिजनेस में नहीं है और उसमें फोन मेरा उठाना बंद कर दिए थे, कभी थे और मुझे मेरे साथ बिजनेस नहीं किए, बिजनेस छोड़कर बैठ गए, राइट। सिस्टम ने तोड़ के उनको बाहर कर दिया क्योंकि सिस्टम फॉलो नहीं कर रहे थे तो आउट हो गए। लेकिन आज वो मेरे साथ रिलेशन बनाना चाहते हैं, मुझे कॉल करते हैं, लेकिन मैं फोन उनका सौ बार करते हैं तो कभी एक आध बार उठता है, क्योंकि कंटिन्यू बिजी हूँ।
कहीं बुक से स्टडी में हूँ, अगर मैं एजुकेशन में होता हूँ तो मैं ज़्यादा फ़ोन नहीं बात करता, लोगों से बात नहीं करता, मिलता जुलता नहीं हूँ, कमरे में एकांत होकर पढ़ाई करता हूँ, तो मेरा बिजी अपना स्टूडेंट लाइफ है, तो मैं स्टडी कर रहा हूँ, तो उसमें मैं कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहता हूँ। कभी मैं कोई वीडियोस बना रहा हूँ तो मैं उस पर कोई नहीं चाहता हूँ। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इस इंडस्ट्री में क्या करते हैं और कैसे करते हैं, ये समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगला चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, वो आपके लाइफ के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ये समझना बड़ा जरूरी है। तो ये समझना आपके लिए बड़ा जरूरी है। तो अब चलिए जरा बात करते हैं इस टॉपिक पे कि वो क्या है अगला टॉपिक। अगला टॉपिक जो मैं आपसे बात करने वाला हूँ, विवेक जी, मेरे ख्याल से मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। और अतुल रॉयल जी ने कुछ लिखा है कि अगर आपको जीतना है तो हार से भी सीखना पड़ेगा। राइट, बिल्कुल सही बात है अतुल जी, मैं आपकी बात से सौ प्रतिशत सहमत हूँ। क्योंकि लाइफ में देखिए तीन तरह के लोग होते हैं। लाइफ में तीन तरह के लोग होते हैं। तीन तरह के कौन कौन लोग होते हैं? अतुल जी की ये लाइन पढ़ने के बाद मुझे बहुत अच्छा लगा। अतुल जी, पहले वो लोग होते हैं जो मूर्ख होते हैं, उन्हें मूर्ख कहा जाता है। मूर्ख कौन होते हैं? जो एक बार गलती करते हैं ना, दोबारा से फिर से वही गलती करते हैं, तिबारा वो फिर से वही गलती करते हैं, चौथी बार वो फिर से वही गलती करते हैं। अर्थात वो गलतियों पर गलतियां करते हैं, वो कभी जीवन में सीखते नहीं और इसलिए वो असफलता का ही मुंह देखते हैं। इन्हें मूर्ख कहा जाता है। दूसरे वो लोग होते हैं जो इनसे थोड़ा सा अच्छे होते हैं, उन्हें कहा जाता है समझदार, जो गलतियां तो करते हैं लेकिन उससे सीख ले लेते हैं। तो जो गलतियों से सीख ले लेते हैं वो समझदार कहलाते हैं। लेकिन थोड़ा सा इससे एक कदम आगे अतुल जी मैं आपको बताना चाहूंगा, एक तीसरी कैटेगरी होती है जिसे कहते हैं बुद्धिमान, इंटेलिजेंट, जो दूसरों की गलतियों से सीखते हैं। क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा, हमारी लाइफ का उम्र इतना बड़ा नहीं है कि हम गलतियां करके बार बार सीखें, हम दूसरों की गलतियों से भी सीखें और आगे बढ़ें। ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए इस इंडस्ट्री में कहा गया कि नो एक्सपीरियंस, अगर आपके पास कोई अनुभव नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो भी आप इस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा इतिहास रच सकते हैं, आप बहुत बड़ा कुछ खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि आपके सीनियर का एक्सपीरियंस, आपके सीनियर का अनुभव आपके जीवन में बहुत ही कारगर साबित होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगला आपने कहा कि सुरेंद्र शर्मा सर ने कहा कि हार की जीत का प्रतीक है अगर आपके पास धैर्य है। बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छी लाइन आप लोगों ने लिखा है। No no doubt sir, patience तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अनुभव जी ने लिखा है कि सर मैं समय देना चाहता हूं लेकिन सर समय निकाल नहीं पा रहा हूं, क्या करूं? बहुत बढ़िया अनुभव जी। आ, मैं आपको बता दूं कि समय हम अगर निकालना चाहते हैं और समय हम नहीं निकाल पाते हैं तो हमें कहीं ना कहीं पे समय को मैनेज करना पड़ेगा। इसे कहते हैं टाइम ऑफ मैनेजमेंट। अब आपको यह देखना है कि सबसे पहले अनुभव जी, अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि आप डायरी और पेन लेके बैठें और डायरी और पेन पर पहले आप नोट करें कि आप कितने घंटे सोते हैं।
एक दिन एक साहब ने मुझसे ऐसे कहा कि विनय जी मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बिजनेस करना तो चाहता हूँ लेकिन मेरे पास वक्त नहीं है विनय जी, इसलिए मैं डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को कैसे कर सकता हूँ। हमने कहा साहब क्या करते हैं? बोले मैं टीचर हूँ और मैं सुबह उठता हूँ और सुबह उठते ही नहा धो करके स्कूल चला जाता हूँ, फिर शाम को मैं आता हूँ सात बजे तक और फिर बच्चों में इन्वॉल्व हो जाता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं रहता है, मैं कब मैं आपके बिजनेस करूँ। हमने उनसे एक बात कही थी, मास्टर साहब अगर आप बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। तो मास्टर साहब ने कहा था नहीं बेटा कोई बात बुरा नहीं मानूंगा, आप बोलो। हमने कहा सर सबसे पहले आप मुझे बता दें आप कितना घंटा सोते हैं। तो मास्टर साहब ने कहा सात घंटे सोता हूँ। तो मैंने लिख दिया सात घंटे मास्टर साहब सोते हैं। तो मैंने मुस्कुरा कर कहा सर आप क्या मुझे बता सकते हैं कि सात घंटे सोने के बाद आप नौकरी कितने घंटे करते हैं? बोले आठ घंटा करता हूँ। मैंने लिख दिया आठ घंटे नौकरी करते हैं। हमने कहा गुरुजी जब आप अपने घर से कॉलेज जाते हैं तो कुछ टाइम लगता होगा जाने और आने में। बोले आधा घंटा जाना आधे घंटा आना। तो हमने कहा एक घंटा मान लें। बोले हाँ एक घंटा। तो हमने कहा एक घंटा हो गया आपका आने और जाने का, सात घंटा हो गया सोने का और आठ घंटा हो गया आपका काम करने का, नौकरी करने का। बोले हाँ। तो हमने कहा गुरुजी दोनों जोड़िए कितना हुआ? तो बोले सोलह घंटा हुआ। हम कहे गुरुजी होता कितना है? बोले यार चौबीस घंटा होता है। हम कहे गुरुजी आठ घंटा बाकी का समय कहाँ जाता है? आप तो सोलह घंटे का टाइम हमें बता दिया, अब बाकी का आठ घंटा कहाँ जाता है वो बताइए। गुरुजी सर पकड़ के ऐसे ऐसे करने लगे, यार कहाँ जाता है समझ में नहीं यार, लेकिन बिना विश्वास करो समय नहीं बचता है, मैं बहुत बिजी रहता हूँ। हम कहे सर सारी बात मानता हूँ, आप मुझे जरा बताइए ना। तो सर कुछ बता ही ना पाए। बोले मुझे समझ में आया था लेकिन मेरे पास समय नहीं है। हमने कहा गुरुजी आपके पास मैं पूरा पूरा दिखा रहा हूँ, आठ घंटे समय है, और आपको एक बात बताऊं, यदि उस समय को मैनेज कर लो ना तो आपके पास फिर भी ये देने के बाद चार घंटा बचेगा। उन्होंने कहा कैसे? हम कहे जब आप स्कूल से छूटते हैं तो सबसे पहले आप कहाँ जाते हैं, घर की तरफ या चाय की दुकान की तरफ? तो मास्टर साहब ने कहा नहीं चाय की दुकान पे जाता हूँ, चाय पीता हूँ, दो चार मास्टर साथ में होते हैं, पेपर पढ़ता हूँ और वहां पे थोड़ा हंसी फड़क ही होती है, फिर हम साइकिल उठाकर अपने घर चले आते हैं। हमने कहा इसका मतलब अगर आप चाय ना पीने जाएं तो कोई आपका नुकसान? बोले कोई नुकसान नहीं। हम कहे चाय पीने में आपका फायदा होता है नुकसान? बोले नहीं, कभी दस रुपए मैं देता हूँ तो कभी एक पला मास्टर दे देते हैं, नहीं कोई ना कोई देता है। यानी अगर आप जाते हैं तो वहां नुकसान ही होता है, एक तो समय का नुकसान, दूसरा पैसे का नुकसान, और तीसरा अननेसेसरी आप चाय पीते हैं और टाइम वेस्ट करते हैं। बोले हाँ। हम कहे वो टाइम आप मुझे दे दीजिए। वहां कै बजे से उठते हैं? बोले वहां कम से कम छह बजे उठता हूँ, इसका मतलब पांच बजे स्कूल से छूटते हैं तो एक घंटा चाय की दुकान पे देते थे। तो मैंने लिखा एक घंटा ये मुझे दे दीजिए। हमने कहा जब आप वहां से निकलते हैं घर के लिए तब क्या करते हैं? बोले जब गांव में आता हूँ कुछ लोग मिल जाते हैं तो साइकिल रोक के वहां पे खड़े हो जाता हूँ और उनसे मैं बातें करता हूँ, गांव देश का समाचार पूछता हूँ। हमने कहा बातों में कितना टाइम निकल जाता है? बोले कभी एक घंटा, कभी डेढ़ घंटा, कभी दो दो घंटा चला जाता है।
हमने कहा चलिए एक घंटा यहाँ का आप दे दीजिए, हल्का फुल्का जो आप एक घंटा बात करते हैं, हाल समाचार थोड़ा आधे घंटे बात करिए, पंद्रह मिनट बात करिए। बोले हाँ ये भी हो सकता है। हम कहे चलिए ये टाइम मुझे दे दीजिए। हम कहे मास्टर साहब आप, आप मुझे एक बात और बता दीजिए कि जब आप सुबह उठते हैं तो कै बजे उठते हैं? बोले मैं छह बजे उठ जाता हूँ। हम कहे जब आप छह बजे उठते हैं तो छह बजे के बाद उठने के बाद क्या करते हैं? बोले दिनचर्या करता हूँ, जाता हूँ फ्रेश होता हूँ, पूजा पाठ करता हूँ। हम कहे ये करने में कितना जाता है? बोले एक घंटा जाता है। हम कहे एक घंटा ये भी दे दीजिए, पूजा पाठ फ्रेश होना, तो एक घंटा आपने ये भी दे दिया। हम कहे गुरु जी सात बजे तक आप रेडी हो गए, तो सात बजे के बाद क्या करते हैं? बोले बस टीवी देखता हूँ, पेपर पढ़ता हूँ, नाती को खिलाता हूँ। हम कहे गुरु जी आप नाती को खिला लीजिए, टीवी देखते हैं, पेपर पढ़ते हैं, इसको मत देखिए, ये टाइम मुझे दे दीजिए। बोले हाँ ये दो घंटा दे सकते हैं। हमने कहा दो दूना चार घंटा मेरे पास गुरु जी आपने दे दिया, बाकी का जो भी आप करते हैं करते रहिए, ये चार घंटा हमें दे दीजिए, इसी चार घंटे से हम बहुत बड़ा काम कर डालेंगे। तो अनुभव जी आपके पास टाइम ऑफ मैनेजमेंट की कमी है, तो आप ये देखिए पेपर पे लिख करके मैं कितने घंटे सोता हूँ, मैं कितने घंटे नौकरी करता हूँ, और बाकी का समय मेरी जिंदगी का दिनचर्या क्या है। जब आप ये देखेंगे तो मैं लिख कर देता हूँ चूंकि आपके पास कोई टाइम टेबल नहीं है इसलिए आपके पास समय नहीं है। जिनकी इनको कहते हैं रेट रेस में शामिल हैं ये लोग। तो आप अभी से आज से अपना टाइम टेबल बनाएं और अपना टाइम टेबल बनाने के बाद मुझे कृपया आप मुझे इन्फॉर्म करें कि आपका टाइम टेबल क्या है, और मैं आपको दावे से कहता हूं फिर आपके पास समय ही समय होगा। तो टाइम ऑफ मैनेजमेंट ये है कि आप जरा उसको लिखिए अपनी डायरी पर अपना दिनचर्या, और आप ये देखिए कि फालतू का टाइम कहाँ पे वेस्ट हो रहा है, तब जाके आप उसको सही तरीके से डेवलप कर पाएंगे, राइट। अगला है आपको समझना है, अनुभव जी बहुत अच्छा लग रहा है। अगला है कशिश हबीब जी ने लिखा है, सर अगर कोई प्लान सिखा दे कि बाद वो हमें हमसे पूछ ले कि आपकी कितनी इनकम है, क्या जवाब दें? देखिए कशिश जी, मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि जब मैंने इस बिजनेस की शुरुआत की थी, कशिश जी का एक्चुअली कहना है कि जब मैं इस बिजनेस को प्लान दे दूं और लोग मुझसे जब पूछें कि आपकी कितनी इनकम है तो मैं उन्हें क्या जवाब दूं। मैं पहले आपसे कहना चाहूंगा कि इस बिजनेस में कभी झूठ ना बोले। पॉइंट नंबर वन, कभी झूठ ना बोले। पॉइंट नंबर टू, कि वो जो पूछ रहा है ये जवाब देने के पहले आप उनसे जरूर पूछें कि आप ये क्यों जानना चाहते हैं। लेकिन मैं आपसे क्यों वाला बात नहीं करूंगा, बल्कि मैं मुस्कुरा के आपसे कहूंगा कि अगर आपको तकलीफ ना हो तो क्या मैं आपसे ये जवाब देने के पहले आपसे एक सवाल पूछ सकती हूँ? तो सामने वाला बोलेगा हाँ हाँ बिल्कुल आप सवाल करिए। तो कशिश जी आपको एक छोटा सा सवाल करना है कि भाई साहब आपको क्या लगता है?
ध्यान रखना, यही मुस्कुरा के सवाल कर लगना है कि वो पूछते हैं कि आप कितना कमा रही हैं, तो आपको मुस्कुरा कर पूछना है कि आपको क्या लगता है। अगर भाई साहब आपके बारे में पांच हजार बताते हैं तो समझ जाना कि आपका पोशाक, आपकी पर्सनालिटी पांच हजार वाली है। वो पंद्रह हजार बता देते हैं तो समझ जाना कि पंद्रह हजार वाली है। और वो जो बता देते हैं आपको मुस्कुरा कर एक बात रिपीट दूसरा करना है कि अगर आपके घर में एक्स्ट्रा पैसा पांच हजार रुपए आने लगे, अगर वो पांच ही बताते हैं तो नो प्रॉब्लम, बुरा नहीं मानना है, दस बताते हैं तो भी नो प्रॉब्लम, आपको मुस्कुरा के करना है कि महोदय अगर आपके पास एक्स्ट्रा आपके घर में पांच हजार रुपए आने लगे तो क्या आप नहीं चाहते कि आपके घर में एक एक्स्ट्रा आमदनी आए और ये पांच हजार से आपके बच्चे की पढ़ाई हो, आपके इस पांच हजार से आपके घर में आपको और अच्छी जिंदगी जीने में आपको मदद मिले, आपको और अच्छी लाइफ आप जहां एडजस्ट कर रहे हो वो आपको हेल्प हो सके। मेरा मानना है कि आज तक आपने फार्मूला नहीं इस्तेमाल किया है कशिश जी। आज मैं आपसे कहता हूं, कभी किसी ने आपसे कहा कि आप कितना कमाते हैं, चूंकि मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि ये प्रॉब्लम मुझे बहुत आई थी, तो मैंने अपने सीनियर को ये प्रॉब्लम बताई थी, तो मेरे सीनियर ने कहा था विनय तब तुमने क्या कहा, तो मैंने कहा कि मैं उसको गोल गोल घुमाना शुरू कर दिया था। मैंने ना तो सच बताया, मैं गोल गोल उसको घुमाने लगा, तो मेरे सीनियर ने मुझसे डांटा और उन्होंने कहा बिल्कुल रॉन्ग है, गोल गोल घुमाने पे सामने वाला समझता है कि उसको मूर्ख बनाया जा रहा है, और कदापि आप इस तरह की बातें ना किया करिए। विनय जी आप एक अच्छे व्यक्ति हैं और मैं चाहता हूं आप एक अच्छे लीडर के रूप में उभरें और आपका व्यक्तित्व भी एक अच्छा इंसान के रूप में जाना जाए। तो मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई और मुझे उनसे बहुत इंस्पायर मैं हुआ उनके शब्दों से। तो मैंने कहा सर फिर मुझे क्या करना चाहिए? उन्होंने कहा कि आपको आज के बाद जाके यही कहना है कि आपको क्या लगता है, आप कोई सवाल करेगा तो आपको यही पूछना है। तो कमाल की बात है कि मैं गया था छिबैया, मेरे बगल में पड़ता है, तो उन्होंने कहा कि विनय जी आप कितना कमाते हैं? तो मैं यहाँ पर अपना एक मोबाइल लगाया हुआ था कमर के पास और मैं लॉन्ग बूट पहना था और एक ब्लैक कलर का पैंट और व्हाइट शर्ट पहना हुआ था और मतलब हेडफोन भी लगा हुआ था और बढ़िया से एक लेदर बैग था जो कंधे पे मेरे था। और जब मैं बाइक से गया उतरा तो उन्होंने मुझसे जब प्लान व्लान देखा, सब कुछ होने के बाद उन्होंने मुझसे यही कहा कि विनय जी आप कितना कमाते हैं? तो मैंने उनके आंखों में आंखें डालकर, आंखों में आंखें डालकर मैंने मुस्कुरा कर पूछा कि दीपक जी आपको क्या लगता है? बस इतना, दीपक जी आपको क्या लगता है? तो दीपक जी ने कहा पंद्रह बीस हजार तो कमाते ही होंगे। क्योंकि उन्होंने मेरी मोबाइल देखी, मेरी चमचमाती बाइक देखी, फिर मुझे देखा, मेरी लाइफ स्टाइल देखी, तो पंद्रह बीस हजार कमाते हैं। हम कहे दीपक जी अगर पंद्रह हजार बीस हजार महीना आपके घर में आने लगे तो कोई बुरा है क्या? इसे लेने से मना करना चाहिए या इसे लेने के प्लान बनाना चाहिए? बोले लेने का प्लान बनाना चाहिए। तो मैंने फॉर्म निकाला, हमने कहा नाम बताइए, एड्रेस बताइए, पता बताइए, पेमेंट निकालिए और स्टार्टअप हो गया, क्लोजिंग हो गई। तो आपको ये इससे घबराने की जरूरत नहीं है। लोग ये सवाल इसलिए करते हैं क्योंकि वो आपको जज करना चाहते हैं, आपके चेहरे को पढ़ना चाहते हैं कि आप कितने सही और कितने गलत है। आप क्या, अगर आप घबरा गए, आप बेचैन हो गए, तो जान गया कि आप कुछ नहीं कर रही इस इंडस्ट्री में, आप हमको फंसाने चली आई हैं।
अगर आपने बिजनेस को बिजनेस की तरह एक्सप्लेन किया, अब दूसरी बात, अब वो कहना चाहता है कि मैं सिर्फ इस सवाल इसलिए करता हूं हबीब जी आपसे कि आप इसमें कुछ कर पा रही हैं कि नहीं, या इसमें कुछ वाकई होता है या नहीं, तो आप तुरंत कहिए मुझे बहुत खुशी हुई सर कि आप हमारे इंडस्ट्री के बारे में और आपके अपने मन के डाउट्स को रखा है कि यहाँ लोग पैसा कमाते हैं कि नहीं, ये बिजनेस काम करता है कि नहीं, यहाँ पे इनकम आती है कि नहीं। तो सर ये इनकम है। देखिए ये हमारे यहाँ विकास जी हैं, इनकी महीने की इनकम तीन लाख है, इनकी महीने की इनकम दो लाख है, इनकी महीने की इनकम दो हजार है। ये देखिए दीपांकर सर हैं, इनका सालाना इनकम पांच लाख है। ये देखिए हमारे जीत सर हैं, इनकी सालाना इनकम बारह लाख है। ये देखिए सीताराम सर हैं, इनकी सालाना इनकम नौ लाख रुपए है। ये देखिए हमारी टीम के फलाने लीडर हैं जिनकी इनकम तीन लाख है। ये देखिए ढाई लाख है, ये देखिए पचास हजार है। सर जो जैसे काम करता है सिस्टम उसको वैसे पैसा देता है। और सर जितना रिकॉर्ड प्रमाण आपको चाहिए मैं आपको देने को तैयार हूं। बंदा इमीडिएट कन्विंस हो जाएगा। तो वो जानना क्या चाहता है, उसका मकसद क्या है, वो समझने की कोशिश करो। वो आप पे सीधे अटैक तो करता है, लेकिन उसके पीछे मकसद ये होता है कि जो आपने बताया क्या यहाँ वाकई से होता है, क्या कोई तुम्हारे पास प्रमाण है, क्या कोई रिकॉर्ड है, लेकिन वो स्पष्टवादिता से बात नहीं कर रहा है, वो घुमा के बात कर रहा है। तो आप उसको सही ट्रैक पे लेके आइए, यही आपकी रियल लीडरशिप है। और मुझे विश्वास है कि कशिश जी आप इसको जरूर करेंगी, और आप करेंगी तो सौ परसेंट आपको रिजल्ट आने वाला है। और हमारे साथ में बहुत ही डायनेमिक पर्सनालिटी है जिन्होंने अभी रिसेंटली टाइप किया, मिस्टर बसंत कुंद्रा जी हैं, जिन्होंने लिखा है कि हाँ वेस्टेज होता है ये कंफर्म है, उसको कैसे हैंडल करें, राइट। और सारी मेहनत जब वेस्ट होने लगे उसको कैसे पॉजिटिव में लें। देखिए वेस्टेज होना, एक बात मैं आज आपको बता दूं, प्लीज इसको माइंड मत करना, प्रकृति का एक नियम है, वेस्टेज को कभी रोका नहीं जा सकता, वेस्टेज होगा। लेकिन अगर हम किसी भी चीज को सही दिशा, सही डायरेक्शन, सही ज्ञान, सही परवरिश, सही संस्कार में रखें, यानी एक माहौल में रखें, तो हमारा वेस्टेज की क्षमता या हमारी दर कम हो जाएगी। वेस्टेज कभी नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि प्रकृति का नियम है। क्या है, पत्ते लगे, तने लगे, टहनियां लगी, पत्ते झड़ते हैं, फिर नए पत्ते उगते हैं, ये प्रकृति का नियम है। फल लगता है, बहुत सारे फल गिर जाते हैं, फूल लगते ही बहुत सारे गिर जाते हैं, कभी छोटे छोटे होते तभी गिर जाते हैं, हवा से झोंका आया, तूफान आया, उसी मुरझा जाते हैं, उसी में निकल जाते हैं। पौधे निकलते हैं, पेड़ निकलते हैं, टहनियां निकलती हैं, पेड़ निकलते हैं, कुछ होते हैं झुक जाते हैं, कुछ होते हैं खड़े रहते हैं। तो ये कभी आप रोक नहीं पाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप इनको ध्यान दें, जैसे बारिश हुई, हवा भी चला, तो जो एक आम का पेड़ उग रहा था और वो थोड़ा सा वृक्ष नहीं बना, थोड़ा सा पौधा अंकुरित होकर बड़ा बना, मोटा सा तना बना और तीन फीट ऊपर आया। जब वो तीन फुट ऊपर आया, वो ऐसे खड़ा था। अचानक बारिश हुई दो दिन, ज़मीन नमी हो गई, फिर हवा चला। जब हवा चला तो आम का जो पौधा था वो बारिश और हवा के झोंकों और पत्तों की बोझ से वो क्या हुआ, नीचे की ओर झुक गया, यानी वो लटक गया ज़मीन की तरफ़। तो आपने क्या किया, आपने ध्यान दिया, आपने अटेंशन में लिया। आपने क्या किया, एक कोई डंडा लाए, कोई बाँस, कोई बम्बू लाए, बम्बू लाकर क्या किया, उस पेड़ को आपने सपोर्ट किया। सपोर्ट करके क्या किया, आपने उसको किसी तार से या किसी डोर से उस बम्बू के साथ उसके अंदर ज़मीन में गाड़ा और उस पेड़ को बाँध दिया, अर्थात उसको एक माहौल में रखा और उसको एक सपोर्ट सिस्टम दिया। और सपोर्ट सिस्टम देने से क्या हुआ, आंधी और तूफ़ान और बारिश के बावजूद वो पेड़ बिल्कुल सीधा खड़ा रहा और एक दिन वो विशाल वृक्ष बना। ये तब हुआ जब आपने उस पर ध्यान दिया। जब आपने उस पर ध्यान दिया कि बारिश हो रही, तूफ़ान आ रहा है और ये पौधे को खत्म कर देगा, और उस कंडीशन में आपने उस पौधे पर रख रखाव करके उसको सही समय पर सही चीज़ दी, वो पौधा हंड्रेड परसेंट आपके साथ होगा, वो बिल्कुल वेस्टेज नहीं होगा। ये मेरा आपसे कमिटमेंट है। सही टाइम सही ट्रैक पर ध्यान देने की बहुत जरूरत होती है। ये और एक बात कि आपने वेस्टेज होना रुक जाए, इम्पॉसिबल है। दुनिया का कोई भी लीडर, दुनिया का कोई भी ट्रेनर, दुनिया का कोई भी मोटिवेटर, दुनिया की कोई किताब वेस्टेज को नहीं रोक सकती। एक माँ एक पिता अपने बच्चे को पालते हैं, 18 साल का जवान बेटा बनाते हैं। 18 साल का जवान बेटा बनाने के बाद उसको ग्रेजुएशन कराकर उसकी 23-24 साल की उम्र करते हैं। उसके बाद बेटा कहता है मैं अमेरिका पढ़ने जाऊँगा, वो अमेरिका भेज देते हैं, अमेरिका पढ़ते हैं। और लड़का जब अमेरिका पढ़ता है और उसको किसी लड़की से लव होता है और वहीं कोर्ट मैरिज करके शादी कर लेता है और माँ बाप को भी इन्फॉर्म नहीं करता, शादी में भी, भी नहीं बुलाता है, तो इसका ये मतलब नहीं हो कि पिता का माता का मेहनत बेस्ट हो गया। वो टैलेंट, वो मेहनत, वो समय उसने दिया और वो बेटा अमेरिका में सेटल हो गया, इन्फॉर्म नहीं किया, ये उसका अपना एजुकेशन, उसका अपना करेक्टर है। लेकिन माँ बाप की नजर में वो लड़का क्या हुआ, निकम्मा निकल गया, अर्थात वो वेस्ट हो गया। उस पर जो एफर्ट हुआ, जो पैसा गया, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, जो लाइबिलिटी ली, सब वेस्ट हो गया। My dear, हर आदमी ना अपने बच्चों को भी पालने के बाद उससे पाने का बेनिफिट पाने का लाइफ में ना आज की डेट में श्योरिटी नहीं है, दौर ये जमाना चल पड़ा है। आज रोज आप फेसबुक यूट्यूब पे न्यूज सुन रहे हैं, आज रोज आप एक रोज नया ट्वीट सुन रहे हैं, तो आजकल रोज आप मैगजीन पढ़ रहे हैं, देखिए उसमें लिखा हुआ आजकल वृद्धाश्रम बहुत तेजी से खुल रहा है। आज बड़े बड़े I S P C जैसे लोग, अच्छे अच्छी पोस्ट के लोग या मिडिल फैमिली, बिलो फैमिली तो अपने माँ बाप के साथ जी रहे हैं। मैं देख रहा हूँ जो ग्लैमरस जिंदगी वाले लोग हैं वो अपने पेरेंट्स को वृद्धाश्रम छोड़ रहे हैं।
शौक से नहीं छोड़ रहे हैं, किसी न किसी वजह से छोड़ रहे हैं। अभी मैंने एक रिसेंटली एक स्टोरी पढ़ी थी, एक आईपीएस ने लिखा था अपने कमिश्नर के माँ के बारे में। वो इतनी दर्द भरी कहानी थी कि मेरे आंखों से उसको स्टोरी को पढ़ने के बाद मैं खुद को रोक नहीं सका, मैं इतना भावनात्मक हो गया कि मेरे आंसू गिरने लगे थे। वो फेसबुक पर खूब वायरल हुआ और वो रियल स्टोरी थी, लेकिन उन्होंने उस जज का नाम सिर्फ इसलिए नहीं डाला क्योंकि उनकी बदनामी होती, उन्होंने बस वो रियल कहानी लिख के दे दी थी। माय डियर फ्रेंड, एक बात को समझना बहुत जरूरी है, जब एक जज की माँ के साथ ये सब हो सकता है तो एक मिडिल फैमिली या नॉर्मल पर्सन के साथ क्यों नहीं हो सकता है। तो एक बात याद रखना कि कुंद्रा जी की वेस्टेज को रोका नहीं जा सकता, लेकिन इसकी दर कम की जा सकती है। और दर को कम करने के लिए आपको अटेंशन में रहना बहुत जरूरी है, अर्थात आपकी टीम में कंटिन्यू आपकी इन्वॉल्वमेंट होना, टीमों का, आप एक एक डिस्ट्रीब्यूटर का आपका इन्वॉल्वमेंट होना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए ऐसा क्यों होता है मैं बताता हूँ। टीमें वेस्टेज तब होती हैं जब पार्टिकुलर आप किसी भी एक व्यक्ति को एस्टेब्लिश करके उसको भूल जाते हो, या एस्टेब्लिश करके आप उसको उसकी उसी के हाल पे सब कुछ छोड़ देते हो और पूरी टीम वो अपने हिसाब से चलाता है। तो हो सकता है वो राइट चला रहा हो, हो सकता है गलत चला रहा हो, रॉन्ग भी चला रहा हो। अगर वो रॉन्ग डायरेक्शन में चला गया तो पूरी टीम डिस्ट्रॉय वैसे भी हो जाएगी और एक दिन वो लड़का टूट जाएगा, हताश हो जाएगा, निराश हो जाएगा, क्योंकि सही खाद सही टाइम पे सही चीजें नहीं दी, चूंकि अभी वो नया नया बंदा था, राइट। और अगर आपने उसको सही परवरिश, सही ध्यान देकर सही डायरेक्शन में दिया, तो आप अगर उसके नीचे तक इन्वॉल्व हैं तो वो बंदा कभी बेस्ट नहीं होगा, क्योंकि उसकी कड़ियां आपसे कनेक्टेड है। जब आप उसको फ्री करके छोड़ दोगे तो सौ प्रतिशत वो जैसे चाहेगा वैसे करेगा। और ज्यादातर लीडर इससे घबराते इसलिए हैं क्योंकि इसमें मेहनत लगता है, इसमें एफर्ट लगता है, इसमें बहुत पेन लेना पड़ता है, बहुत दर्द लेना पड़ता है, बहुत सारी कीमतें चुकानी पड़ती हैं। इससे बहुत सारे लोग घबराते हैं और सोचते हैं इसको एस्टेब्लिश कर दिए पूरी टीम संभाल ले, और ऐसा कभी होगा नहीं। जब भी आप कभी भी किसी बच्चे को, आप अपने सगे बेटे को ऐसे छोड़ दो ना फील्ड में, अगर वो किसी गलत आदमी की संगत में चला गया तो कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि आपके बेटे के अंदर बुरी आदतें लग जाएंगी। अच्छी संगत, अच्छी परवरिश करने के बाद भी जो तेईस साल पच्चीस साल आपने मेहनत किया था, क्योंकि जानते हैं मनुष्य जो होता है विषयों के अधीन होता है। इसका जवाब मैं आपको बता रहा हूं कुंद्रा जी, बहुत गहराई से समझना। मनुष्य का जो मन है ना वो विषयों के अधीन होता है। जब कोई भी चीज उसको अट्रैक्ट करती है या उसे लाभान्वित दिखती है, जब सरल आसान दिखती है ना, वो उसकी ओर बहुत तेजी से भागता है और वो ये नहीं समझता कि मेरे जीवन के लिए इतना नुकसानदायक होगा, इतना घातक होगा। तो लोग ऐसा करते हैं, इसको, इस रेशियो को, वेस्टेज को खत्म तो नहीं किया जा सकता, कम किया जा सकता है। और कम करने के लिए आपको अटेंशन में रहने की जरूरत है, आपको लगातार ध्यान देने की जरूरत है। और मेरा विश्वास है कि अगर आप ये करते हैं तो सौ प्रतिशत आपका वेस्टेज बहुत कम हो जाएगा। ये रेशियो मतलब ये कहिए कि वो आ, मतलब अपवाद में आएंगे, परसेंटेज में नहीं आएंगे, एक परसेंट दो परसेंट कोई माने नहीं रखता है। ये बात को आपको ध्यान रखने की बहुत जरूरत है। सो माय डियर फ्रेंड्स, अगला आपके मेरे ख्याल से आपका जवाब मैंने आपको दे दिया है। और अगला एक क्वेश्चन है यहाँ पर, वो क्वेश्चन है।
हम्म, अच्छा, आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं हमारे विकास जी, ठीक है। बाकी तो सारे लोगों के लगभग मेरे ख्याल से क्वेश्चंस मैक्सिमम। हम्म, हाँ, एक बहुत अच्छा है, अभिनव द्विवेदी सर ने एक बात कही है कि प्राइवेट नौकरी करते हुए समय नहीं मिल पा रहा है। देखिए सर, एक बात मैं आपसे बात कहूंगा कि प्राइवेट नौकरी बहुत लोग कर रहे हैं। आज अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग को सर्वे करेंगे या डायरेक्ट सेलिंग को बहुत गहराई से सर्वे करेंगे तो आपको मिलेगा कि सत्तर परसेंट लोग प्राइवेट जॉब वाले लोग डायरेक्ट सेलिंग को पार्ट टाइम कर रहे हैं। गवर्नमेंट जॉब वाले लोग अपनी पत्नी के नाम से पार्ट टाइम कर रहे हैं, फिर भी वो बिजनेस कर रहे हैं जबकि वो जॉब में हैं और वो कामयाब और सफल भी हैं। देखिए, आप प्राइवेट जॉब में हैं तो आपका एक टाइम लिमिट है, आप जॉब करते हैं ऐसा थोड़ी चौबीस घंटे आप इन्वॉल्व, और अगर आप इन्वॉल्व हैं सोलह घंटे या अठारह घंटे बीस घंटे तो बट नेचुरल है कि आप एडिशनल इनकम के लिए, एडिशनल प्रॉफिट के लिए आप ज्यादा इन्वॉल्व हैं, ज्यादा पैसे कमाने के लिए इन्वॉल्व हैं, तो बट नेचुरल है कि फिर आप इस इंडस्ट्री में टाइम दे ही नहीं रहे। तो इन्वॉल्व तो आप जबरदस्ती हैं अगर हम ओवर टाइम कर रहे हैं तो। ओवर टाइम क्यों कर रहे हैं? चूंकि हमको ज्यादा फास्ट पैसा चाहिए, बहुत प्रॉफिट चाहिए। तो ये क्या हुआ, ये बात वही हो गई, एक्टिव इनकम, काम करोगे तो पैसा आएगा, काम बंद तो पैसा बंद। हम डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री क्यों करते हैं, हम नेटवर्क मार्केटिंग क्यों करते हैं? क्योंकि पैसिव इनकम है कि हम दो साल पांच साल मेहनत कर दे तो हमारे परिवार को, हमारे बच्चों को या हमें हमारे ही काम करने का मन ना हो, हम घर पे बैठे रहें तो हमें पैसा आए। अभी उदाहरण के तौर पे लॉकडाउन हुए, लॉकडाउन पिछले बाईस मार्च से और आज तक लॉकडाउन लगभग चल ही रहा है, कंटिन्यू, बंद नहीं हो रहा है। ऐसी कंडीशन में हम घर से बाहर कभी नहीं गए, तो बाईस मार्च से लेके आज तक कोई भी ऐसा हफ्ता आप नहीं दिखा पाओगे जिस हफ्ते में हमारे पेमेंट और हमारे घर में एक अच्छी इनकम महीने में न गिर रही हो और वीकली न गिर रही हो। सर आप मुझे बताओ, आज मैं घर में चौदह पंद्रह महीना से बैठा हूं और पंद्रह महीना से घर में बैठकर हर हफ्ता लगातार पैसा लेना, हर महीना लगातार पैसा लेना और वो भी लाखों में लेना, क्या ये छोटी बात है? और इसमें मेहनत कितना किया, सिर्फ सात साल। तो अगर हमें सोचते कि मेरा ट्रैक्टर है, मेरी नौकरी है, मेरा दुकान है, मेरा अगरबत्ती का कारोबार है, तो मैं इस बिजनेस में कभी चल नहीं पाता। कुछ पाना है, कुछ खोना पड़ेगा। तो अनुभव जी, ये आपको मैनेज करना है कि कैसे करना है, क्या करना है, कब करना है। तो समय तो आपको देना पड़ेगा, चाहे प्राइवेट में हो आप, चाहे गवर्नमेंट जॉब में हो। ये कोई माने नहीं रखता कि आप गवर्नमेंट में है प्राइवेट में है। बिजी हर कोई है, काम हर आदमी करता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगली चीज है, कभी-कभी स्ट्रेंजर तुरंत सवाल करते हैं कि आप क्या करते हैं। बहुत बढ़िया। देखिए, स्ट्रेंजर का मतलब होता है अजनबी। हमारे एक लीडर है, हमारे एक एसपी साहब ने कहा कि शिव प्रसाद कुशवाहा जी ने कहा कि कभी-कभी लोग पूछते हैं कि आप क्या करते हैं। अरे लोग हमसे भी पूछते हैं आप क्या करते हैं। अभी मैं बताऊं, आज मैं कल अपने चचेरे मौसे को, मौसा का लड़का है, उनको मैंने फोन किया करीब मैंने बीस साल बाद। उनका नाम है मिस्टर सुरेंद्र पांडे।
और कल मैं उनके घर गया तो जब मैं घर गया तो घर पे वो मिले नहीं। जब घर पे नहीं मिले तो मैं चला आया। और लेकिन वहाँ मुझे नंबर मिल गया। नंबर मिल गया तो मैंने उन्हें कॉल किया। तो मैंने उनको अपना परिचय दिया तो उन्होंने कहा हाँ हाँ मैं पहचान गया, जान गया, समझ गया। आप क्या करते हो? मैंने बहुत ही क्लियर कहा कि मैं डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में भैया इन्वॉल्व हूँ। एक बड़ी अच्छी कंपनी मिल गई है। ईश्वर का बड़ा कृपा है हमारे ऊपर। सोलह वर्ष हो गए मुझे काम करते हुए इस मैनेजमेंट के साथ, जिस कंपनी का नाम है my lifestyle marketing global private limited. बोले, ये इंडस्ट्री किसमें काम करती है? हमने कहा, आयुर्वेदिक सेक्टर में काम करती है, जिसका नाम है एलिमेंट्स वेलनेस। बोले कब मेरे घर आ रहे हो? हमने कहा, मैं आप आऊँगा तो मैं फ़ोन करके आऊँगा। बोले, कल दस बजे आ जाओ, मैं नहीं जा पाया। तो मेरी कोशिश है कि मैं गुरुवार को जाऊँगा उनके पास। आज मैं कहीं इन्वॉल्व था इसलिए मैं नहीं जा पाया। तो कल मेरा प्लान बन रहा है कि मैं उनके पास जाऊँगा और मैं उनसे मिलूँगा और कुछ बातें करूँगा। तो मेरा कहना यह है कि आज की डेट में कोई भी स्ट्रेंजर आपसे पूछता है तो आप उसे बताने में क्यों हिचकिचा रहे हैं? क्या हम कोई गलत काम करते हैं? क्या हमारा कोई ठग का व्यापार है? और अगर आप उसको सही सही जवाब नहीं देते हैं, यानी आप ठीक ठीक बात नहीं करते, आप सीधे बोलिए कि मैं मार्केटिंग बिज़नेस में हूँ, आप सीधे बोलिए कि मेरा अपना खुद का व्यापार है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री का, उसका इंटरेस्ट जगता जाएगा। आपको ऐसे सेंटेंस बोलने हैं, नेटवर्क मार्केटिंग नहीं बोलना है, जुड़ने वाला काम नहीं बोलना है, राइट? बात समझ रहे हैं? माई लाइफ स्टाइल नहीं बोलना है, आपको बोलना है कि मेरा अपना बिज़नेस है, या आप उसको बोल सकते हो मैं एक स्वतंत्रतापूर्ण व्यापार करता हूँ, स्वतंत्रतापूर्ण तरीके से बिज़नेस स्टार्टअप किया हूँ, जिसमें कोई बॉस नहीं है, कोई लॉस नहीं है, और मैं इस बिज़नेस को लेकर के बहुत सीरियस हूँ। और आज मैं, मुझे इस इंडस्ट्री में बहुत सारे बिज़नेस पार्टनर की जरूरत है जो अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो अपने माँ के लिए, अपने पिता के लिए, अपने फैमिली के लिए कुछ बड़ा करना चाहते हैं, अलग पहचान बनाना चाहते हैं। मैं ऐसे लोगों की तलाश में हूँ। आप जैसे बोलेंगे वो आदमी कहेगा यार इस आदमी से कुछ बात करूं, यार मैं भी तो इसी तरह का हूँ, मैं भी तो चाहता हूँ। वो आपसे अट्रैक्ट होगा, आप देखोगे उसके चेहरे की चमक बढ़ जाएगी, उसकी शाइनिंग बढ़ जाएगी। तो सावधान रहें, उस समय जब वो इंटरेस्टेड आकर्षित हो तो उससे नंबर का आदान प्रदान करें। लेकिन आप कहें कि दोस्त मैं आपको बताना जरूर चाहता हूँ, अभी फिलहाल मेरे पास वक्त नहीं है, आप दोबारा मुझे कॉल करिएगा, ये मेरा नंबर है, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, फिर मैं आपसे बात करूंगा। स्ट्रेंजर के साथ ये बात सस्पेंस में छोड़कर जरूर वहां से हटना है, और आप देखेंगे वो दोबारा आपको कॉल करेगा। जब वो कॉल करेगा तब आप उससे मिलना और आप कहना मुझे आपसे बात करके बेहद खुशी हुई और आज मुझे बहुत अच्छा लगा कि नो डाउट आप अपने घर के लिए, अपनी फैमिली, अपने माँ बाप के लिए एक जिम्मेदार व्यक्ति हैं। मैं ये देखना चाहता था कि आप क्या सच में जो उस दिन बोल रहे थे उसमें कितनी सच्चाई है, और मुझे आप जैसे ईमानदार व्यक्ति की वाकई तलाश है। मुझे बेहद खुशी होगी आपके साथ बैठकर और आपसे अपने बिजनेस की चर्चा करके। तो बताइए, हम दोनों लोगों का टाइम फाइनल करते हैं, कल मिलना है, कल मिलना है या परसों मिलना है, यानी मंडे मिलना है, ट्यूसडे मिलना है, दो में से एक चुनेगा, ना सुनने का मौका नहीं देना। वो ट्यूसडे बोलता है तो सुबह मिलना है या शाम मिलना है, वो एक चुनेगा, या सुबह चुनेगा या शाम चुनेगा, उसको डिसाइड करो और डन करो और उसी टाइम पर जगह फाइनल करो कहाँ मिलना है और वहां पे राइट टाइम पहुंचो। कोई भी रीजन देने की फिर जरूरत नहीं है। गाड़ी पंचर हो गई, घर में रिश्तेदार आ गए, फला प्रॉब्लम हो गई, अचानक मेरा बहनोई आ गया, अचानक मेरा दामाद आ गया, कुछ भी नहीं चलेगा उस टाइम आप वहां पे, चूंकि first impression is last impression, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसमें फर्स्ट प्रायोरिटी अपनी करियर, अपनी लाइफ, अपने बिजनेस को देना है, तब लाइफ में कुछ बड़ा चेंजिंग आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद शिव कुमार जी। अगला हमारे शिव प्रसाद सर, अगले हमारे सवाल है, इनवाइट कैसे करें, ऐसा क्या बोलें जो वह जीटीएस में कैसे आए, क्या कहें कि जीटीएस में कैसे आ जाए, क्या बोलें कैसे आए। देखिए एक बात आपको याद करना है कि इनवाइट करने का जो एक तरीका है वो एक बड़ा ही जबरदस्त तरीका है, जबरदस्त फार्मूला है। लेकिन ये सब चीजें मैं आपको बताना तो चाहता हूं, लेकिन क्या करूं कि समय ज्यादा हो रहा है साथियों। लेकिन चूंकि चर्चा हो गई, साढ़े नौ बज गया मेरे ख्याल से, तो मैं आप लोगों को एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि लाइफ में इनवाइट करने का बड़ा ही सिंपल तरीका है। और सिंपल तरीका यही है कि जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे सीनियर ने क्या किया, इस वीडियो को फिर से बैक में जाओ और आप सुनोगे तो आपको पता चलेगा। मेरे सीनियर ने पहले मेरी नीड को, मेरी प्रॉब्लम को जाना और उसने मुझे विश्वास दिलाया कि मेरी लाइफ की जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। लेकिन उस प्रॉब्लम को अगर मैं सॉर्ट आउट करना चाहता हूं तो मुझे फला जगह आना पड़ेगा और इस प्रॉब्लम का आंसर वहीं मिलेगा जिससे तुम्हारे जीवन की प्रॉब्लम चली जाएगी सौ प्रतिशत। यह विश्वास और यकीन उन्होंने दिलाया और उन्होंने कहा अगर नहीं गया दोस्त तो जो खर्चा आपका आए रहेगा वो मैं पैसा भर दूंगा। और मित्र मैं वहां गया, 800 किलोमीटर दूर गया, मेरा कम से कम पाँच छह हजार रुपए कलकत्ता आने जाने में खर्च हुआ, क्योंकि होटल में भी ठहरा, और मेरी वाकई प्रॉब्लम वहां पे सॉल्व हो गई, जबकि पैसा नहीं आया कि सत्रह लाख का कर्जा खटाक से आ गया। उन्होंने एक फार्मूला, एक प्लान बताया कि देखो अगर इस पे चले तो ये हो सकता है, और जीवन में अगर आप ये करते रहे तो आपको ये हो सकता है। बस मुझे यकीन आया और मैं चल पड़ा। तो आपके सवाल का जवाब बेस्ट यही है, राइट, कि आप ये समझिए कि इस बिजनेस में किसी को तभी इनवाइट करिए जब उसे वाकई ही किसी चीज की तलाश हो। ऐसे समझो, अगर उसे कोई तलाश नहीं है, अगर किसी भी इंसान को प्यास नहीं है, कितना भी गिलास में पानी भर के रख दो वो पानी नहीं पीने वाला, चूंकि उसको प्यास नहीं लगी है भाई, आप जबरदस्ती उसे नहीं पिला सकते हो। तो आपको जो किसी को इनवाइट करते हो तो आप क्यों इनवाइट करते हो, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो आप कहते हो सर उसको अमीर बनाना चाहता हूं, उसको पैसा कम, अरे आप क्यों कमाना चाहते हो? वो कमाना चाहता है कि नहीं कमाना चाहता? उसको तलाश है कि नहीं तलाश है? अगर उसे जरूरत है, उसे तलाश है, तो आप उसे जहां बुलाओगे ना दुनिया के हर कोने में पहुंचेगा, क्योंकि जरूरत उसको है, आपको नहीं। लेकिन अभी आप इस मेंटल से बुलाते हो, इस एटीट्यूड से बुलाते हो कि जरूरत आपको है, उसको हो चाहे ना हो।
जरूरत आपको है, लेकिन ये टैलेंट आपका ठीक नहीं है। आपके अंदर दूसरी टैलेंट जिसे बोलते हैं कैपेबिलिटी, आपके अंदर ये कैपेबिलिटी लेके आने की जरूरत है कि उसको मैं ऐसा क्या बोलूं जिसकी वजह से वो हमारे पीछे पीछे चला है। तो उसका एक ही तरीका है, पहले उसकी नीड को पकड़ो कि वो क्या चाहता है जीवन में, किस चीज की तलाश कर रहा है, वो कैसे और कब तक हासिल कर पाएगा, और फिर आप उसको कैसे मदद कर पाओगे। यदि आप ये कर लेते हो तो सौ प्रतिशत आएगा। और अगर आपको फिर भी नहीं सेटिस्फेक्शन मिलता है तो आपका ये सवाल, मतलब मैं महीना में एक दिन सवाल और जवाब बात रखूंगा, महीना में सिर्फ एक दिन। तो एक दिन का मतलब एक वेडनेसडे, वन वेडनेसडे। तो एक वेडनेसडे एक दिन हम सवाल जवाब पे ही बात करेंगे। तो उस दिन आप मेरे साथ बैठिए, उस दिन फिर से आप चैट करिए और स्टार्टअप से आइए, ताकि अगर आपका टॉपिक बड़ा भी हो तो मैं उस पर पूरा टॉपिक पे प्रॉपर आपको बता सकूं और आपको एक्सप्लेन कर सकूं, ताकि मैं आपकी सच्चे मन से आपकी मदद कर सकूं। हालांकि मुझे विश्वास है कि अगर आप मेरा वीडियो फिर से सुनेंगे बैक जा करके तो आपके सवाल का जवाब दोस्त आपको मिल जाएगा। अगला यहाँ पर एक लोगों ने और जवाब दिया है, नए लोगों से कैसे बात करें, ये तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। यहाँ पे पंडित संदीप मिश्रा जी ने एक बात कही है, सर लोग अपने लोकल के बारे में पूछते हैं, सर लोग अपने लोकल के बारे में पूछते हैं। शायद मैं आपका सवाल का समझ नहीं पा रहा हूँ कि क्या पूछते हैं, क्या क्या लोकल में जानना चाहते हैं, क्या पूछना चाहते हैं, मालूम नहीं। लेकिन मैं कहता हूं अगर लोग आपके लोकल के बारे में पूछना चाहते हैं तो मैं आपको एक बात बताऊं, जब मैं डायरी खोलता था, मैं अपने उस टाइम की बात बता रहा हूँ, जब मैं डायरी खोलता था तो मैं सबको दिखाता था साउथ इंडिया, क्योंकि जब मैंने बिजनेस शुरू किया ना तो नॉर्थ इंडिया में लोग थे, थे बहुत, लेकिन लीडर नहीं दिखते थे, मतलब संघर्ष वाले सब जिंदगी चलाने वाले लोग थे, लेकिन बहुत कुछ कर नहीं पा रहे थे। तो मेरे सामने एक बड़ी प्रॉब्लम आई, तो एक साहब लोकल ने कहा कि मुझे विनय जी सबको छोड़ो, ये सब बता रहे हो इतने करोड़पति इतने करोड़पति, उसमें सिक्सटी थ्री करोड़पति थे, उस इंडस्ट्री में तिरसठ तिरसठ करोड़पति थे। तो एक साहब ने कहा सबको छोड़ो विनय जी, यूपी में कितने करोड़पति हैं ये बताओ। तो ये मेरे को बड़ा टेंशन हुआ, चूंकि यूपी में कोई था ही नहीं। तो मैंने तुरंत इमीडिएट अपने मेंटर गॉडफादर को फोन किया। हमने कहा सर एक साहब मुझसे मिले और उन्होंने कहा कि यूपी में कौन करोड़पति है, तो उन्होंने कहा कि यूपी में करोड़पति है ना। हमने कहा अरे सर नेट पर तो कहीं शो ही नहीं कर रहा है सर। बोले नेट पे नहीं शो कर रहा है तो आपने देखा नहीं होगा, हम तो कब से जानते हैं करोड़पति है। तो हमने कहा सर प्लीज बताइए। तो उन्होंने कहा उसका नाम नंबर नोट करो। हम कहे सर प्लीज बताइए। तो उन्होंने नंबर बताया कि नोट करो नाइन फोर वन फाइव टू। तो मैंने लिखा नाइन फोर वन फाइव टू, बोले थ्री फाइव नाइन फोर थ्री, मैंने लिखा थ्री फाइव नाइन फोर थ्री। तो उन्होंने कहा कि नंबर नोट कर लिया, नाम भी लिख लो। हमने कहा बताइए सर। तो उन्होंने बोला V I N A Y, मैंने लिखा V I N A Y है। फिर उन्होंने लिखा एम I S H R है, तो हमने लिखा M I S H R. फिर देखा हमने कहा ये तो मेरा नाम है। फिर मैंने नंबर पे फोकस किया, मेरा नाम। हम कहा सर ये तो मेरा नंबर नाम है। बोले तुम आज जाओ उसके पास, चाहे नौ बजे रात, चाहे दस बजे रात, चाहे ग्यारह बजे रात, और जाके तुम कहना कि सर आप यूपी में पूछ रहे थे ना कौन करोड़पति है।
और उनसे कहना, डायरी लेके जाना, उनसे कहना सर मैं करोड़पति हूँ यूपी का, सर ये डायरी है, ये नोट कर लीजिए, डेट डाल दीजिए सर, जब मैं करोड़पति बन जाऊंगा तब हमारे साथ व्यापार करोगे ना आप? उन्होंने कहा सौ परसेंट आप करोड़पति बनो, मैं आपके साथ करता हूँ। आज भी मेरे पास वो डायरी है, नोट किया, सिग्नेचर मारा, मरवाया, और my dear signature करने के बाद जब मैं करोड़पति बना और मैंने अचीवमेंट खड़ा करके बहुत कुछ किया, उनके पास गया, तब उन्होंने एक ही बात कही, अगर आना होता यार तो मैं पहले आ जाता, ये तो मैंने बहाना बनाया था जान छुड़ाने का आपसे, राइट। अब तो आप इतने आगे चले गए हो, अब आके क्या करेंगे, अब क्या मतलब है। तो जिनको करना है ना वो करते हैं, जिनको नहीं करना है वो नहीं करते हैं। तो एक बात आपको समझना है कि आपके लोकल में एक बाहर है। मैं कहता हूं पंडित संदीप मिश्रा जी, आप हमारे इंडस्ट्री के भविष्य के डायमंड हैं, ये मैं आपको लिख कर दे सकता हूं, लेकिन क्या आपको यकीन है कि आप डायमंड बन सकते हो? क्या आपको विश्वास है कि मैं वाकई डायमंड बन सकता हूं, मेरे अंदर वो एबिलिटी है? और अगर आप ये बिलीव करते हो तो दुनिया में कोई ताकत नहीं जो रोक दे। क्योंकि मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि हमारे हेनरी फोर्ड जी ने एक बात कही है, बड़ी अच्छी बात कही है कि अगर आप ये सोचते हो कि आपसे नहीं होगा तो निश्चित है कि नहीं होगा, आप बिल्कुल सही सोच रहे हो। और अगर आप सोचते हो कि दुनिया में मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं इसे कर सकता हूं, तो उन्होंने कहा था सौ प्रतिशत आप सही सोच रहे हो, आप इसे कर सकते हो, क्योंकि हम जैसा सोचते हैं हम वैसा बन जाते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि साथियों मैं आपको बता दूं, कल मेरी पोजीशन नहीं थी, मैं ऐसा नहीं कर सकता था, लेकिन आज मैं कर पा रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं ऐसा सोचता था कि मुझे ये बनना है, मुझे ये करना है, और आज वो सब कुछ हो रहा है, वो सब कुछ कर रहा हूं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि बड़ी इंपॉर्टेंट है कि तैयारी, प्रिपरेशन। में ओवरऑल बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन अब मैं चाहूंगा कि समय बहुत ओवर हो गया है, इसलिए मैं चाहूंगा कि प्यारे साथियों की मैं आपको टाइम नहीं दे पाऊंगा क्योंकि ओवर ज्यादा हो रहा है। इस वीडियो को फिर से देखिए और बाकी महीने में फिर से जो भी आपके कुछ सवाल बचे हैं, जो भी आपके क्वेश्चन बचे हैं, ये क्वेश्चंस हम लोग महीना में हर बार एक दिन आएंगे। और चाहे दुनिया भर की कितनी भी बड़ी क्वेश्चन लेके आ जाओ, पर्सनल लाइफ से, बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम लेके आ जाना, हर प्रॉब्लम का जवाब आपको मिलेगा। बट महीने में एक ही दिन, एक वेडनेसडे, दो घंटे सात से नौ, ये सात सौ नौ हमारा आपके लाइफ का लाइफ टाइम जब तक मैं इस दुनिया में हूँ चलता ही रहेगा। ये लाइफ टाइम चलता ही रहेगा और ये लाइव प्रोग्राम होता ही रहेगा, महीने में नहीं, हफ्ते में एक बार, महीने में चार बार हम मिलते रहेंगे, बातें करते रहेंगे। आज बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने अपने मन की बहुत सारी बातें कही हैं और मैं कोशिश करूंगा कि जो आप लोगों ने क्वेश्चंस यहाँ पे डाले हैं हम आप लोगों को कुछ आपको चैटिंग के द्वारा आपको आंसर दे पाएं। और अगर नहीं तो अगर हमारी टीम से रिलेटेड कुछ लोग यहाँ पर हैं या अदर टीम से रिलेटेड कुछ लोग हैं तो आप अपने सीनियर से भी हेल्प ले सकते हैं। और अगर आपको नहीं हेल्प मिलती है तो आप लोग मुझे कॉलिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं आज आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हंड्रेड परसेंट इस इंडस्ट्री में बहुत तरह के लोग मिलेंगे, बहुत तरह की बातें करेंगे।
प्रमाणिक बातें जब आप कर दोगे, ट्रू चीजें बात कर दोगे, रिटर्न पर आप चीजें दे दोगे, तो तब भी लोग नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें इस बिजनेस में करना नहीं है, उन्हें ये बिजनेस करना नहीं, वो माइंड मेकअप कर चुके हैं कि मुझे नहीं करना है। क्योंकि देखिए इस समाज में दो तरह के लोग मिलेंगे, एक वो जो इस बिजनेस को करना चाहते हैं, राइट, लेकिन वो कर नहीं पा रहे हैं। अगर वो करना चाहते हैं और वो कर ही नहीं पा रहे हैं, तब तो उनको ट्रेनिंग की जरूरत है। उनको हम एजुकेट कर सकते हैं, उनको हम नॉलेज दे सकते हैं, उसको हम ट्रेन कर सकते हैं और उन्हें इस बिजनेस में बहुत बड़ी ऊंचाई पर लेके जा सकते हैं। और कुछ लोग हैं जो बिजनेस को करना तो चाहते हैं लेकिन करेंगे नहीं, तो ये उनके नजरिए का मुद्दा है, उसे नहीं बदला जा सकता, उसे नहीं किया जा सकता। सो माय डियर फ्रेंड्स, हम सब लोग मिलते रहेंगे, बातें करते रहेंगे और आपको एक बात बताना चाहूंगा कि लाइफ सफलता के लिए हमारे पास बहुत सारे रास्ते लेके आई है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हमारे पास लेके आई है। सिर्फ उसको हमको और आपको देखना है, क्योंकि जब अवसर बड़ा होगा तो बाधाएं आएंगी, बाधा जितनी बड़ी होगी अवसर उससे हजार गुना बड़ा होगा और ये चलता ही रहेगा, अनवरत चलता रहेगा। बाकी मिलते हैं ब्रेक के बाद नए वीक के साथ, नए वेडनेसडे के वेडनेसडे को seven P M to nine P M, right. माफी चाहूंगा आज टाइम थोड़ा ज्यादा हो गया क्योंकि क्वेश्चन आंसर चल रहा था, और अगले वेडनेसडे को हंड्रेड परसेंट जो क्वेश्चन पेंडिंग होंगे हम लोग उस पर भी बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको सात से नौ के बीच में आपके कुछ सवाल यहाँ पे बचे हैं जिनको मैं शॉर्ट आउट कर लूंगा कि किनके किनके क्वेश्चंस कुछ बचे हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि लंबा आपको ना खींच करके मैं अगले ही बुधवार को आपके सारे सवाल का जवाब देने के पूरा प्रयास और कोशिश करूंगा। लेकिन ध्यान रहे आप सात बजे टाइम से जरूर आइएगा। Wish you all the best. जय हिंद, जय माय लाइफस्टाइल, जय जय माय लाइफस्टाइल। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। Thank you so much, have a nice day.